आज याहरूली सुन्न उने छ गंगा प्रसाद भेटवाल द्वारा लिखीत पर्दा भित्र उपनेश सम्पुण स्रोतारुमा नमस्कार मा गंगा प्रसाद भेटवाल पर्दा भित्र उपनेश लेर यारू सम्पुण स्रोतारुमा नमस्कार मक्षी उपस्तिद भैको छू यो माफाईले स्रीजनागरेको नेपाली भासा को उपनेश हो उपनेश को सिर्षक पर्दा भित्र रहेको छू पर्दा भित्र उपनेश 2018 साल मा प्रकाशन मा आईको नेपाली उपनेश हो एसको सर्जक माफाई गंगा प्रसाद भेटवाल रहे को चुबनी तिरुबन विश्विद्याले नेपाली केंद्रे विवाक का विवागी और प्रमोग प्राध्यपक डाक्टर होगेंद्र परसाद लोईटेल सरली सुब कामना मन्तब्बे बेक्त गर्नु वैको छ भनी उपन्यास्मा भूमिका साहित्यकार्मित्र बत्री परसाद डाकाल जिवले लेखनु वैको छ अब आमी सिधै परदा भित्र उपन्यास्मा प्रवेश गर्नी छाऊं। पल्लोगाउं का सबे तिरका युबाहरू आपनो भविश्य बनावन बनेर सार तिरा अनी विदेश तिरा गएका छन। कथा कथा मन्मा बसंते लाई पनी परदेश जाने बिचार नवजे को है न। बसंते आपनो अरी परिको बात अपर नियाल छा ती डाडा हरूले उसलाई माया गरे जस्ते लाग्छा। तल खलामा छंग भगे को पानी ले उसके अंतरमन को गीत गाये जस्तो लाग्छा। रूख विर्वा का पात रो हल लियेर ए बसंते तकताई नजा यह हामरो नजीक वसीराक बने जस्तो लाग्छा। प्रकिर्ती बसंते ले शोचे जस्तो तके भर्ना सक्तियो। ती कुरारूता वसंते को भुजाईमा मात्रत्यस्तो भयको थिऊ। वसंते गरी परिवार को केटो हो उस सान उछनदा उसकी आमा विते की थिन। उसको बुबाले दुई चोरा का लागी भने रने और किया मा लियाये का थेनन। बसंते को घर मा केई बर्ष सम्मत हजुरबा हजुरामा काका का की हरुपनी थी तरह अईले हजुरबा हजुरामा बीती सके काका का की अरु अलग्वे बस्न थाले ये तिहरा बसंते को घर मा बसंते का बा बसंते अनि बसंते के उटा भाई गरी तिन जना मात्रसन बसंतेले घर को दुखराम्र रिभुजेको छ बुबाको अवस्ता उसले मसुस गरेको हुनाले सके सम्म उ बुबाको काम्मा स्वयोग गर्छ बाईला पने उसले उत्तिके माय गर्ण जानेको छ चानू परिवार एक की सिमलेत ठीके हुँ तर गाउं को परिवेश्म पनी आर् बसंतेले परिवार को जिम्मा अब मेरो काद माहों दैचे भन्ने कुरा भुजन थालेको छ उ केई जिम्मेवारी लिना चान छ एक दिन साज खाना खाई शकेर बसंते को परिवार शुत्न लागेको हुन छ प्राई हरेक साज बसंते का बाले केई न केई नया ज्यानकुन का कुरा चोरा हटलाई सुनाओने आदधत उन्तियो तो साज बने बसंतेले शुरू देखिनी भुबार भाईलाई आमिको सरी प्रगति गर्न सक्चों बनेर आपना कुरा राखन थाल्चा बसंते का कुरा सुनेर उसको भुबा पने खूशी बन्छन अब छोरो ठूलो मात्र ह ज्यानीर परिपक का भाईचा बनेर बसंते का भुबा को मन अतीने हर्शित बन्छा उनपनी हू बसंतेले गाउंके उच्च माविवाट बारक अक्षा पास गरेको छा उ संगई का धेरे साथी पासबोर्ट बनायर रोजगारी गरी पईशा कमोन बैदेशिक रोजगारी मा पनी गई का चन तर बसंते को भेत्री मन मा उच्चा शिक्चा आर्जन करनी चान आउंच गाउं मा बारक अक्षा बन्द मा अथी पढ़ना का लागी सईचिक स्ता नहोदा बसंते को मन उकुस मुकुस हुन थाल च उसको मन मा कुरा खेलन थाल चन रन एक संभावन अपनी आ अब वसंते को मन मा काटमां डों जाने कव सरी सुरु मा कसको शयग लीए शकी चा आधि प्रबास्ण खेलना थाल चन वसंते कुरां मन मा प्रबास्णि आउंथे ते शाहिगरी हराईर जान थी उसले काटमां का लागी भरत भर्दो आढ़ फिला पार न शकी रहे कोंद एन चोरा को अंतर्मन को वास्तविक चाना इचानी काठमन्डो जाने द्रीडे योजना उसको भुबाले अनुमान गर्चन रहे एक दिन बसंतेला बन्चन चोरा म साने होदा मैं ले तल गईरिकाउं का पंडित बाजे का चोरा संगा मित लगाय को थी उमेर पनी आमर उस्ते उस्ते थियो आमी जय ले पनी भेटन दा असात दे मिल थियों पंडित बाजे ले पनी मलाई खूब माय गर्न होंतियो कईले गाई लत्ता कपड़ा पनी किनी दिन होंतियो पंडित बाले मिज्योलाई उबेलाई नहीं बनारस पढ़न पठाउनु भैको थियो। अले पहची पंडित बाजे एरुपनी पूरा परिवार का साथ तरही तीर बसाई सर्नु भैव। बसाई सरी को के बर्स बची मेरा मिद बाब पंडित बाजे बितनु भैचर। मेरो मिद को नाम हरी नारन हो उनी अईले काश्मंडो मा ठुला जोती सी वायका छन्रे। काश्मंडो को गवरी घाट मा जोती सी हरी नारन भने पची सबैले चीन्छन्रे। छरा तो अईले उआको नाम मन मा याद राखनो है। तदाई काठमंडुमा तनलाई समस्या परे बनी उनलाई पुरानु कुरा सम्जना तिलाउनु। उनलाई तीन दसक अगाडी को कुरा हो, सम्जना की कौसो वलाउनलाई। आपनो भुबा को कुरा सुनी सके पची बसंती विश्वस्त भयो। किनकी एश अगाडी उसलाई मिद्वाचन बननी पनी था थे नर भुबा को मुख बाट एश अगाडी उनका बारे माँ पहिले सुनी को पनी थे न। बसंते का लागी मनमा दरीलो आड़ पलाय। उसमा काठमंडु जानी सपना ये थार्च रूप में परिणत हुने आभास भय। जाए चा किया उपाय बने जनी बसंते का लागी काठमंडु गयर किय गरनी कहा बसनी बनने प्रशनली मनमा सताओन छोटच। उपांस्तर बाट अब काठमंडु जानी तरखर मा लागच। बुबाली बाखरा का पाठा बेची के इखर्च पर्च जोग गर्चन अनी समझाओ दै भन्चन। छरा। काठमंडु जानन याँ बाट जापा हो दै जानू पर छोट। जापा को विर्था मोड मन सुन्दर लाउती बननी मेरो बाल्यकाल को साती छोट। बेड भाय बनी तोलाई 100 गोन शक्ष बुबाको आसिरबादला मनमा राख दै बसंते अब जापा हो दै काटमंडू सम्मको यात्रामा नीश्कियो पांस्थर को गाउबाट काटमंडू तर पर हिडे को बसंते बिर्तामोड आय पची बाले भने को कुरा समधेर सुन्दर लावती को खोजी करना थालिवू ते ती फरा किलो बिर्तामोड मा सुन्दर लावती नामगरे को मान्चे उसले भेट न सके नम तिहां उसले शुन्दर लावती नामगरे को मान्चे चार पाज जान चन बनने था तक पायो तर कुने शुन्दर लावती लाई पनी भेट न सके न सुन्दर लावती संको भेडगाट मुख्य हई न बनने ठानी बिर्तामोड बाट रात्री बस को टिकट काटी उ काटमंडू का लागी रमाना भयो आउनोस काटमंडू बस छुट ने आटियो सा चालकली धुका बाटे कराय पची बसंते बस मा चड़ियो रा आपनों बी चड़ नमबर को सीट मा भशियो संगई को सीट खाली नाई थियो बस एकदम भिर्वाड जैलाख्ष उजस्ते सबै मांचे गाउं छोडी सर पस्ते चन गाडी कुद्न थाले पची बसंते ले कंड़क्टर ला बन्च ये दाई न्याकु मांचे खोई त्या तो दमग भाड़ चाड़ने भनेगोचा बसंते पून सोच्छा दमग कहा पर्चे दाई कंड़क्टर फिस्चा हास्चा संगई का यात्रूपनी हास्चन एक सिंत बसंते अक्कन भक्क पर्चा अनि आफ़ाई चूप लाग्चा गाड़ी हुई की दई अगाड़ी बढच्छा रात्री बस्ती ब्रगती मां हुई केरा शुरंगा हो दई दमग पुक्षा दमग बाटक यात्रूपनी हास्चन बसंते को शेट छेव मां पनी एक अध्माई से मांचे आयर बस्तन ये शो मुंट उठाएर तो मांचे को तरफ बसंते हैर न पुक्षा कता कता तो मांचे को उमेर पनी आपनो बुबा को जस्ते उसले अनुमान गर चा अनि मन माने शोच यो मांचे पांस तरके भई कत्ती जाती होने थियो गाड़ी निरंतरा गाड़ी बढ़ना थाल चा केच इनको सन्नाटा पस्चा वसंतेली तो मांचे लाइशोच अंकल हजुर काठमंडुमान नहीं बस्नों चा हो अनि हजुर को नाम किये वला तो अधमैसे मांचे पनी बोलना फरासीलो रहे चा योटे शीट मां बसे रापनी दुमदुम तिपो भईये चता बाभु भंदै उपनी कुरावा गाड़ी बढ़ावन थाल चा उँ बसंतेला परिचे दिदे भंचा बाभु मेर नाम सुन्दर लावती हो मेर घर दमग ढकुरपानी मा परचा ढकुरपानी ढमग को मुखे चोगबाटके माती परचा म काठमंडों हेडे को एक हपता जती को काठमंडों को बसाई होंच अहला एक आएक बसंते फेरी सन्नाटा मा पुखच उसको मन तरंगीत हुँँच ढूंगा खजदा देवता मिल्यों वसंते मन मा नहीं अनेक कुरा खेलाऊंच बेरता मोड मा सुन्दर लावती खोजी हैने आखेर मत तिस्चै गुम्दै फिर्दे मा वयको ठाउं मा उनी आई पुगी एक छिन को सन्नाटालाई तोड़दे वसंते भन्च अंकल हजुर पांस्तर वाटा वहले आउन वहको अनि अगिनाई भने को थी वहिनरा बसंती फेरी एकपटक सुच्च पुरानो पाढ़ गर वनिको नी अंकल शुन्दर ए आमरो बाववाजे को पाढ़ गर शोदे को रहे चाओ तोटा तिर थुमो बसंती अनि पांस्तर तिर अजुर का दाजुबाई अनोंच अलानी शुन्दर आमरो बाववाजे खलक कोई पां इपो चाई नह उपांस्तर तिर थुमो बसंती को निराश बन चाओ केई भेर अगाडी को जीग्याशु बसंते को कुरा गरने शैली मा सिथलता आयको देखेरा सुन्दर लावते आप में कुरा अगाडी बढ़ाओ दे गौफ काफ गरना थाल चा जहापा काफंडो को रात्री बसको यात्रा रात भरीने चलने यात्रा हुँँच पुरा अनेक हुँचन यात्रा के क्रम्मा दुवैका बानी बेवरा पूर्खेवली धात्थलो सबई शोत को जुँच लाल गर्ड बनने बजार मा राती को खाना खाना गाडी रोकिन च बसंते बने गाडी में डालमट चिवरा र पानी खायर बस्च खाना खायर आय पस्चाद केवेर सुन्दर र बसंते बेच कुराकानी चल्च तेत्ती खेर सम्ममा गाडी का सबई यात्रु निदाई शके का हुँचन औरु यात्री हरुलाई निदाए को देखेर उनी हरुम पनी निद्रा आऊँचर गाडी हल्ली को तालमा निदाऊचन बाटो मा शाना ठुला इस्टेशन आऊचन जान्चन गाडी प्राय कोई कोई मात्र रोकिन्च यात्रु हरुपनी चाल्चुल बंद गरेर पशेका हुँचन बियानी पख मोगलेन मा चिया नास्ता लिनुवल बंदै गाडी मा उर्दी ने जारी होंचा के बेर गाडी पनी रोकिन्च त्यां सबै यात्रु एक इसिमली फ्रेश बंचन मोगलेन बाटा काठमांडु तरपको यात्रा होदा बसंतेला पनी काठमांडु पुगिना आटेगो भान होंचा अब बसंतेला इस सुन्दर संग भेरे कुरा स्वत्न भ्याई न भ्याई होंचा अनि अंकल काठमांडु कती चोटी जानु भयों बसंतेला इस सुन्दर अंकल काठमांडु कुण्ठां बसन होंचा शुन्दर बाबु मा काठमांडु वंदा पनी ललित्पुर को नकिपट वन्ने ठाउं मा बस्चु अला क थी विर्था मोडत रात्री बसको टिकट काटने बाहना में केवेर घुम्न भ्याईं तर दमक्त जती गाडी में बसेर देखने हो तेत्ती मात्र देखेगो हूं राठमंडू तो कस्तो छ अब पूगे पची देखियला सुन्दर मन मक्कुरा खेलाऊंच कता योकेटो मेरे पिछा लागनेत हो ही ना साब दानी अपनाऊच उँ पसंते लाग फेरी शोच्छ काटमंडू कहा बस्चो कहा जान्चो कसको मा बस्चो अनी कसरी आगामी दिन मा पढ़्चो बसंते बन्च, अंकल निस्टे पने मलाई सजीलो छाई न, मैले चीने को कोई पनी छाई न, तरा काठमांडुट ठूलो सोर होरे, बिस्तारे एड़्जस बहिंचा, बन्चन समयले, शुरुमा चाई गारो हला, अब हेरों जे वला हला, उनत मेरो पुबाको मेज्जीवपन य होरे, बरो हजोरली, चिन्नों च, मुह आको नाम, जोतिशी, हरिनारेन हो, उना गोरी घाट माँ पश्नों च रि, बाभु मा, जोतिशी, हरिनारेन, चिन्दिन, गोरी घाट बन्ने ठाउंचाई, गोउसला को छेव मा पर्ष, मा तीमीलाई सानोतिनो स्वयक चाई गर्णन स बागी काम तिमीले नहीं गर्णू परचा। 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 बसंते बसपाग बटा औरको लोकल गाड़ी चड़ेरा गौसाला उरलींचा। अल्मलिदै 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 पस्पतिको दर्चन गर्चा। मिद्भुवा को बारेमा धेरे लाइस्वोच्छा। कतिले उसको कुरै सुन्दैनन। सुन्नेले पनी चिन्दीना भन्चन। देरे शंगा प्रयत्न गर्चा। क्ये उपाय चल्दैना। उस सुन्दरले बताये जें। गौसालामा पुगेरा धर्मसालामा बाज बसन पुख्छा। अंक दुए वली पल्टेको भियानिले वसंतेलाई सबेरे श्वागत कर्चा। उनाता इजो रात्री गाडीमा जस्तो निदाउन सकेको हुदैना। तई पनी चित्ते उठेको छ। रात्री गाडीको वंदा आनंदको विस्तारा धर्मसालामा भैपनिव। निदाउन नसक्नुको कारण बर्तमान को अबस्तार भविष्टेको अन्यलता नहीं हो मान्ना सकेंच। जे होस पसंतेले हिम्मा धारदीना। आफुसंग फोन्सेट मोबाइल पनी नवैको उसलाई काट्मंडुमा दीनरुसंग जुद्न सोजिलो पक्कै छेईन। उँ धर्मसाला को गेट खुलने बित्ति कै पस्वति नात मंदीर को दर्शन गर्ना जान्छ। निजो आउदाउदय गरेको पस्वति नात को दर्शन बंदा आज उसले गरेको पस्वति नात को दर्शन अनुब फरक्र ब्रियत्तर लाग्छ। उँ आनंदले पस्पति नात को छेत्र वित्र संकर भगवान को दर्शन मात्र हैन ब्रियत्तर अनुभुत्ति पनि गर्छा पस्पति छेत्र को भ्रमन गर्दा उसमा आनंदा अनुभुत्ति प्राप्त उन्चा जन प्रकार को आनन्द एस बंदा घाड़ी उसलाई प्रार्तभय को मुदैना उपसुबदी छेत्र वित्र गुमदा गुमदै ब्यानी डल की सक्चा कता कती पेट गुडगुडाय को महसुस कर्चा पेट को गुडगुडाटली वियानी को खाना खानी समय को संकेत गर्चा उसंग सात्मा घड़ी समित्थे न एई भेट्येगा भद्र मानिस लाई उसली डाई कती बजय भनेर शोच्छा तो भद्र मानिस बसंते लाई एक सिन गऊर गरेर हैर चानी भनच बार बजने आचो भाई भशंते दाई यहां कम से कम पईशा मां सफा शुद्ध सादा खाना खानी ओटल कता पाउँछ बद्र मानिस उन गऊर गरेर हैर दाई भनच भाई ओटल कीना चाहिएओ उ त्यां बजन खोनी काम भई राखे को छा त्यां ही जाओ फ्री मा पेड़ वरी खीर सब जिखाओ अउला रेशो ठाओ देखाए रह तो भध्रमांची अगाडित पिर लाख्षा पसंते एक चिन फेरी अल्मल्मा पर्छा अरो अरो बाटा सुन्दा काटमंडो एत्ती सजीलो लागी को थिये न उसलाई पस्पतिको यात्रा सिद्रा को व्यापार यो खान उसले गाउमा धेरे सुने को थियो आजे एकाएक यो उखान उसको इस्प्रितिमा ताजा भईव जे उस चुपचा बजन इस्तलतरफ गाड़ी बढ़छा केई मांचे अरो खीर सब्जी खाने लाइन मा हुंचल उपनी लाइन मा बश्चा मत जाले ताहातो खीर सब्जी थपी थपी खान्चा खीर थपदये गर्दा पची पईशा माक्षन की जस्तो सचाई उसमा नवईको हुईन तर अगी भेट्येको तो भट्र मांचे को भनाईमा विश्वस्त छऊ तेसेले उँ निस्फिक्री छ खीर खाई सके पची सब्जी खीर खानी हरु एता हुता लाख्षन पसेले तीनी हरुको वास्ता गर्देनन तबाउ डुक्का हुँच भोजन फ्रीमाई रहेच उसको मन मा कि एशरी नई सब्दय याँ फ्रीमाई भोजन होंच अलात बन्ने प्रश्न उभजन च अगी भोजन गरेको ठाउंको इसारा गरेर तो भध्र मांचे लाई उप्रश्न राख्ष भध्र मांचे दाई यही मात्र है न उता एता अनी उता उता सब्दय फ्रीमाई निउसोद भोजन भई आल चनी तेई भध्र मांचे आपनो गंत्र भितिर लाख्ष अब बसंते को मनमा काफ्मंडुमा भोकली मरिन्न वन्नि प्रत्या भुति उन्छ तोर धर्मसालंमा फो सब्दै वरिवसन पाइन चाकी पाइन न अला उउँ सोद्न चान्च उँँ धुक्क हुन तेई टन्न भई पशित क्ये चिन्ता बसंते यता आउता को इस्तिते अवलुकन गर्ष त्याहा किरिया पुत्र भवन कताई नुआउने दारा कताई पंडीत को गुन गुन कताई मांचे को बाकलो आवाद जावत्र भवन पसाडी बाट पनी केई ध्वाँको मुश्लोपनी देख्छाऊ। आजाका लागी तो उसको मुल समस्या समदान भय। तर बोली आउने दीन अरुका लागी उशोस्न लाग्छा। मिद्भुवा हरी नारनला चिन्ने मांचे ये दी चिने को छाईना भने पनी कसे गरी पत्त लगाऊना सक्षन। उसुन्दर लावति ले टिपाय को मुबाईल नंबर हेर्च तर फोन करना लाई मुबाईल छाईन। उपाय जुटाएर एक जना संग मुबाईल मांगी नंबर थिक्छा। उतावाट आवाचाऊ। त मुबाईल ले डायल गर्णुबाईको मुबाईल को स्विच आफ गरियेको छा। येसे गरी बोली पल्टको तीन पनी बशंते को उपस्पत्रिनात को दर्शन गरेरा प्रारंब होन्चा। उ क्याई अनुबावी बंदय गईको होन्चा। क्याई मांचे सांको चिन्जान बाईजस्तो अवस्तामा उपगेको होन्चा। येस्ते द्योशको बारा जती बजे को होन्द हो। त्यां अगिल्लो दिन भोजन ख्वाउनी मांचे ले उसलाई बोलायरा सोच्चा। भाई भोजन गर्नी होनी। होनी बशंते ले उत्तरमां संचित रुपां साहमती तो मांचे ले फेरी सोच्चा कती जाना चाओ। बशंते ले तुरून्त जवाब फरकाऊंचा। एक लाई चुँ। तो मांचे ले बँचा बोजन तयार होदै छा। पुर्षत भाई आउ मसंग अएक्षेन। बंदै तो मांचे अगाडी बढचा। खाना को तो मांचे अगी अगी पशंते पची नदी किनारा तर्फ पुछा त्या योटा साधु जश्ता देखिने मांचे वेटिंचा। तो मांचे लाई बशंते को भुचंदाता मांचे बिंति गर्चा। बाबाजी भुचन ग्रण गरिदिनु पर्यों। तो भाबाजी ले खान खाना शक्दिना वधन ख़े औरक बाबा जङते हो फेर गो बहेता वाकें जे सुपित। बोजन गर्णा नमाननों को कारण की हो बनी तु भोजन दाता ले बाबा जिलाश्वोच्छा भोजन गर्णा तो मिलचा तरा बोज को अनुमती चाहिंच बनी योटा अलिक इस्मार्ट बाबा तरफ़े इसारा करचा किया बेटिये को बाबा ले संकेत गरेको बोष बाबा को मा गवेरा बसंते को भजन दाता ले बिंति गर्छा बाबा भजन गर दिनू परियो बोष बाबा परती जाना ले भजन गरनू परियो बोश बाबा को प्रशन सुन्ने वित्ति के बसंते को भोजन दाता बन्च विस जना जातिला पुग ने भोजन तयार सा खानू परिव बोश बाबा खाना चाई खान चन के डारले तोर खाय को प्रति भेगती 100 रुपे लिंच न उन्चा बने खाने उदैना बने नहाने तो भोष बाबा को उतर सुने र बसंतेत अचमित हुन्च नहीं तर भोषन दाता का लागी समित तो कुरा अपतेयरी लो लागछ तर भाबा जी नजिस्किनुन बने र फेरी बिन्ति गरच तर तो सरकल मा पईशा नली गना भोषन गरणी परमपरा रहे नच अंतिम मा भोषन दाताली बोष बाबा संग बिन्ति गरच बाबा जी प्रति पेक्ती रूप पचास का दरली 20 जनाली भोषन गरदीनु परिव बोष बाबा तिस्वची एउटा सर्त राखच पचास रूपे आमा नहीं भोषन गरणी परनी ओ बनी फपेर खाइन ननी रूप पचास सम्मा मा भोषन गरदीनी 100 मती बन्च 20 जना बाबा जस्ता देखिनी पेक्ती लेरा बश्चंते र भोषन दाता मांची भोषन बनी कु ठाउमा फर्किन्चन भोषन तयार हन्च सबहे फटा आपट भोषन गरेरा पईशाल निदे आपनु गंतब्बे तिर लाक्षन तर भोषनते का लागी यो अचम्मको घटना लाक्ष उँ येरी रहन्च बश्चंते तयाई छ तो भोषन दाता को आफंत को किरिया को आज अंतिम दिन्च बेडगर्ना आउने जाने मांची को क्रम चली रहन्च आफंत अरुलाई पनी भोषन गर्ना अनुरोद गरे पनी एशो येवटा फल्परूल मात्रा खांचन के के बाहना बनाउचन पस्पतिका कावा भोकाले मर्देनन यो उखान बसंतेली गाउम में शुने को थियो यो उखानली उसको दिमाग आज रन काई दियो येसाई गरित तो दिन पनी बसंतेली बिताऊँच साज मा दर्मसालामा गयरे शुच्च अगिलो दिनको निद्रा भयेकोली मस्त निदाऊच्च निद्रामा परेको बेला सपना देख्च्च उसले सपनामा दमका खनालाय देख्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् अंक तीन जब खनाल को फोन मा घंटी जान्च ताव बसंति को मन चंगा हुँच वसंति एलाव खनाल अंकल नमस्ते खनाल नमस्ते कोगल नुभाको बसंति मा बसंति पांस्तर बाट आयको अंकल मैले हजुर लाई जस्चरी भाई नी भेट गर नुछ भगोई शाला धर्मसालामा बसे कोच अंकल खनाल धर्मसालामा कीना नी भसंति पाईड़ पटा काश्मंड आयको अंकल मलाई दमक को सुन्दर लाउति ले हजुर को फोन नमर दियेको हो खनाल अनि तो सुन्दर ए खोईता भसंति उनिता आउदा आउदे खलंकी बाट आउता ललित पूर्तिर नहीं लागे के के काम चबन थे खनाल अनि मेरो नमर कीना दियेको आरेता भसंति अजोरली मेरो मित भुवाला चिन न उन्चारे तेई भेर खनाल बाबु तिमरो मित भुवा़ाको नम कीओ ந कि काम घर्चन जोतिसी अरिनारन अंकल खनाल गवरी गाटमा बशने जोती शी अरिनारंद आयता होई नं पसंते हो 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 गवरी गाटमा नहीं बशना होँचा खनाल एक एता तो एशोगर अब धर्मसाला छोड़ दे पोका पुंतु राक्ये के चन लेरा बहर मल आई जा पहला पस चाड़े राऊनो बवरगल चोकमा आई पाची ओर लेरा बायर जे भिवाग पसाड़े आऊनो दमक को खनाल बने पाची सब पसले ले चिंचन अलेक छिटे आई जा रूपया पईशा किये कस चा मिलायर आई जा मा विचार गरमला बशन्ते हस अंकल खनाल शांको संबात पस्चा बशन्ते को सबय अन्यलता समाप्त हुन्च किना उसमा तेस्तो तरंग आयो उस्वयम अनभिज्या छ पांस दिनको धर्मसाला को बशाई समाप्त कर दे बशन्ते बश चाड़ी बवरमल तीरा लाग्छ बश मा बसेगा बेला खनाल अंकल कस्ता होलन बवरमल मा गार बेल्डिंग पक्के होला अने व्यपार ब्यवसाय राम्र होला एसते अनुमान गर्छ बश हरेक इस्टेशन मा ग्याचा ग्याचा रोकिंदै एक गंटा मा बवरमल पुक्छ पुका पुंतुरा स्वाइद बसंते बस बाट वरलंच बवरमल बाट देब्रेतीर छिरे पची एक होट लगाड़ी लामु मेचमा के मांचे बसेरा गपकाप गर्धाई होंचन बसंते छेवमा गयर शोच्च याँ खनाल अंकल का बसन होंच तो लामु मेचमा बसेगो मांचे मद्दे यह उटाले उल्टो प्रति प्रस्ण गर्धा दमक को खनालो बसंते मुन्टो अल्ला आयरा हो बन्ने संकेत गर्धा तेस बची तिया बसेगो मांचे मद्दे यह उटाले उठेरा अले बाटो तिरे आयरा बसंते लाई बाटो देखाय दिन्छ याँ बाटो सीधा अगाडी जानू अनि हलुलका देवरे मोडेनू अनि दाइने पट्टिको बाटो समाते रा अगाडी जानू जानाती में जुकिन्छो याँ सोद्नू तमक्का खनाल वने बची हरेक पसले हरुले ठ्याक कई पुक्छो शोद्दै जाओ सोद्नू परदा बट्वालाई न सोद्नू न चिन्न सक्षन पसले लाई नहीं सोद्नू बसंते दंग पर्छो खनाल अउंकल को लोग प्रियता राम्रो राइचा केई समय एड़े पची होटा पसलमा सोच्च अलि अगाडी बन्चन अनि फेरी अलिक अगाडी सोच्च त्यां बाट पनी अलिक अगाडी बन्चनू अगाडी बरदै शोद्दै जान्चा खनाल अंकल तो पल्लो छेव मा बस्ता राइचनू पसले रुगा बीज मा खनाल अंकल लोग प्रिया उनुको बनी विशेस कारण होना सक्लानू चाय ज खनाल अंकल को मा पुक्छा खनाल अंकल कोठामा बस्ता राइचनू येवटा किचन कोठा अनि अरको बेडरूम बेडरूम मा दुई खाट लगायका अनि किचन कोठामा पन येवटा खाट लगायको राइचनू दुई छोरा स्वय चार जनाको परिवार खनाल अंकल को रा बसंते लाई स्वागत सत्कार राम्रोरी करे। बसंते लाई स्वागत सत्कार राम्रोरी करे। बसंते लाई स्वागत स्वागत सत्कार राम्रोरी करे। आपने नजिक को नाता संबंद को परिवार जस्ते महस्तोस गर्चा वरिपल्ट उज्यालो हुँचा खनाल निवासमा ब्याने पत्रकार होडले फुत फुत पत्रिका फाल्चन खनाल ती सबय पत्रिका ब्यान चिया नास्ता खादे पड़ी सक्षन ब्यान खनाल ला भेटना आउने अर्गो वेड़ बाट पनी राम्रई होदो रहेचा खनाल को चिंजान राजा देखी रहती सम्मा नेपाल देखी अमेरिका सम्मा नहीं चोज़स्तो अनुमान गर्चा पसंती चिया नास्ता पचे खनाल ले अब गुमन जानु परचे गाठमंडु बंदे बसंती लाई त्यार बनाऊचन बाईक टालोले पुछ पास पारेरा लाप्त ले दुचोटी फटाक फटाक पारे पचे बाईक इस्टार उन्चर बस केटा बाईक मान काना हाने बेलामा काठमंडु गोमी शकेर आउनु परचा बंदे बाईक अगाडी ले रा खनाल जान्चन सिद्धे बाईक ले रा खनाल रत्न पार्क पुक्छन दोई मिनेट मा रत्न पार्क को बड़न गरी बाईक अगाडी पढ़ाऊँचन तेस्पचे अन्वांडोका प्रणी कारी ले गुमाऊँचन अने सुन्दारा जेल देखाऊँचन तेस्पचे सिंग दर्बार गुमाऊँचन अंतिम्मा पसवदी लेर जान्चनर गाटे बईदेको छेवुमा तोलर रएको ब्रह्मनाल औरी परी गुमाई बाइक मा सररर बार मल फिरता हाऊँचन कुठा माँ खाना त्यार बैको उन्चन खाना हांचन खाना खाई सके बची बसंते खनाल अंकल लाशोच्च अंकल कार्षंडू एत्ती ओत गुमनी खनाल एत्ती ओ बाब कार्षंडू बुझनेला श्री खन्ड न बुझनेला खुर्पाग मेड बसंते बुझने गारो बता अंकल खनाल केठा बुच्चस मिश्था रही के कोचिंता बसंते और बनाल बोली मिरेवडा जरूरी मीटिंग छ पर्षी बियान्ते रो मिद्बुआ को मा लगे दिन्चू तयार होनू आज येशो अरी परी आफे गुम उचाले को कुकुर्ले मिर्ग मारते न बिचार गरनू बसंते लाई खनाल अंकल का कुरारू पुझन पनी कठीन होन्चा बुझे पनी न बुझे पनी मान्चे भलोन वन्ने महस्तुस राम्राई संगा गर्छा तो दिन बेलुकार भोली पल्टको पूरा दिन एकले बवर्मल गोरी परिगुम्चा बसंते लाई अब छिट्टाई मिद्बुआ संग भेटुने अनी आपनो बविशे सुन्दर होने कुराको कल्पना होँचा उसले आजा फुर्षत हुन्दा इवडा चिठी लेखेरा बुबालाई पठाउं देचा उलाक अपिसको साखा कारेले बवर्मल महुँचा उसलाई चिठी पोस्ट गर्णा पनी सजील होँचा पर्षे पल्टको भियान खनाले आफनो बाइक मा राखेरा बसंते लाई जोतिसी हरिनारयन को मा लियर जान्चन खनाले अरिनारयन को घर देखी राखेको ले उन्यहरु तुरंत पोक्षन बाटो मा बसंते को मनमा तिब्र घचिमाने कुरा खेल्चन ये बीच मा उन्यरू जोतिसी अरिनारेन को घार मपुखचन। जोतिसी अरिनारेन को घार बसंतेले सोचे बंदा बनी ठूलो कमपाउंड भयको आटजा सोडा गाडी राखना मिलने चार तले हुँच। जोतिसी अरिनारेन चर्णी गाडी बनी मंगो खालको हुँच। तौला भुनितला मा जोतीसी अरिनारन को ड्राइबर बसने कोठा होंच, समग्रमा जोतीसी अरिनारन को मा शिवा लिनावनी नेपाल को उच्चा सामाजीक आर्थेगर राजनतिक पोच वैका देखती हरू अनी भारतिय मोलका भरानिया मानीश अरू अनी वेपारी हरू होदा आये चन्, जो तीछी अरीनारेन को जीवन शॉयली कुली न प्रकार को होंचे। खनाल लाइ देखने वित्तिके जोतीछी अरीनारेन अंकमाल गर्चनुन्य रुको आक्मियता एकदम प्रकार किसिम्को देखिन्च। कनाल र वसंते लाई तिस रो तलामा रहेकु बईठक कोठामा भब्बे स्वागत गरिन्च चिया नास्ता त्याई बईठक कोठामा आऊँच सबय खुले र चिंजान गर्चन अरि नारेन के श्रीमतिपनी बईठक कोठामा आऊचिन कनाल को परिचे जोतिसी परिवार्शंग पुरान होंच जोतिस कर्मकांड का कुरामा शिपालू होंचन मने खनाल द्यावारी कुरामा शिपालू होंचन जोतिसी अरिनारेन र वसंते को सम्मंद बारे नया तत्या आज खनाल ले तिया बेक्त गर्चन पनाल शुन्यो शारिदाई तपाई विद्वान हुनुँँच म मांचु तर जीवन को योटा रहस्य चुन रहस्य आजा सम्मा तपाईले था नहीं पाउनु भाईको छाई की छाई ना जोती सी किये कुरा खनल भाई खनल जीवन को मत पुन घटना आजा महिया शुनाऊचु आजा को यो सम्मयो घटना खुलाउनु परनी खालको पनी छो किना के याँ आजा बसंते छा भाउजो उनुँँच तपाई अनिम्म तपाई शुन्न चानुँँच वने मात्र सुनाऊन नत्र सुनाऊन अरिदाई जोतिसी आजा सुनाऊने पर्चा खनल भाई खनल पथा योटा रोचक छो मत पुन पनी छो आजा सुनाऊन उपयुक्त छो जोतिसी लाब डिला नगारी कुरा सुनम खनल तेस वैला सुन्नस अरिनारं दाईर वसंते का भुवाले सानुमा मीत अरिदाई जन्मने भित्तिके देखी अतिने बिरामे हनों थे अरि पाड मा जती आउसदी मुलोग अरे पनी ठीक भाई नरे तेस पचे ठोल भुवाले अरिदाई को चीना देखाऊना एक जना जोतिसी कोमा जानुबाय चा धनकुटा जोतिसी ले चीना हेरी चके पेची य अरिदाई का भुवाले के घर्दा हुँच एकदम चिन्तीद भाईर उपाय सोदेचन जोतिसी ले बनेचन एसके उमेर को एवटा केटा सिदे इसको मित लगाई दिनों छोरा को ग्रदाई चा पंचिन्च के भाई आले व बने तेई मित केटाला हुँच मरीने आले बने प बेटीए चन रद मीत लगाय दिनों भाई चा पंचिन्च लगाय को दिन देखी हरिदाई चटक के भीरामी होना छोर नों भाई चा ठुलो भुवा चाहिं चिंतीद होनों थेओरी ठुला भुवा आर्थाथ हरिदाई को भुवाली मित चोरो कस्तो अवस्तामा चा बने रा भुजन जादा केई कपड़ा सामन पनी लगी दिनों होदो राई चा बसंते को भुवा बनी बेला बेलामा बिरामी भाई राखने आरे उबेला अनी फेरी हरिदाई 5 बर्षको भाई पचि हरिदाई को भुवा उई जोतिसी लाई भेटना धनकुट जानु भाई चा चोरो पड़ने बेला को भायो मलाईता छोरा लाई जोतिस विशे पड़ाउनी मन्च उन्चकी उन्ना बने रा शोद्नु भाई चा कुरा एकदम रामर बंदई जोतिसी बाले हरिदाई को भुवालाई उचित सल्ला दिये चन। तिने जोतिसी बाले बनारस को एक गुरु आश्रम को ठेगा ना दिये रा पढ़न पठावु बने चन। ते आश्रम मा ठोलबुवाले हरिदालाई पढ़न लगनु भाये चन। पससेलाई नवन्नु भन्नु भायकोतियो। तरा आज बसंते उच्च शिक्षे आपचन गरने नहीं हो भनेर हिम्मत का साथ पांस्तर देखी काठमंडो आये चा। बाटो गाटो नहीं मेरा मिदबुवा हरिनारण जोतिसी चिन्नों चा बंदई शोदे रहेंड़ा एसको दिन बलियो रहेचा महका आई पुगियो। महीले यानले आई देएं। अब अरिनारण दाई बसंते तपाई को जिम्मा भू। येसले पड़न इच्चा गरे जती तपाईले पड़ाउनोस। पची येसले शेवा अवस्चे गरने छ। खनाले योबीशा यें टुंग्या अब बसंते जोती सी अरिनारण पनी आपनु काममा लाख्चन। अब बसंते जोती सी अरिनारण को जिम्मा भू। गर को एक सदसे जस्तो बन्न पूएको छा। बागे को लेखांत अपनी अचम्मक हुन्चा। ये जो सम्मा नचीने को मैंचे आजा साख्खए आपने जस्तो। अंक चार। मौ इमांदारी चाले मित बुवा मित आमा को सेवा गर्च। लगायको काम गर्च। आपनो शुरच्चित गन्तप्वे मां पुगे को माउँ फेरी एक पटक भुवार भायलाई सम्जांचा। भुवाले बाखरा का पाठा बेचेर जम्मा गरेर देको पैशा सम्जांचा। । दünde बेलामा भनेको कुरा सम्जांचा।। शुन्दर लाउतिको गुण सम्जांचा। औनि पस्वधिगोव शालामा दर्म सालाको बसाईको कुरा सम्जांचixí। अनि आपुलाई भगवानले अउला समाते र ल्यायर मित बुवा को मा छोडएको सम्जांच। उसले खनाल अंकल लाई याँ सम्मा एशरी लियाईपुर्याउन स्वयक गरिको माँ धन्य सम्जन्छ उनलाई महान बेक्ती रहेको ठांचरा मनमहने धन्यवाद पनि दिन्छ अब बसंतेले त्या मित भुवालाई बाबा मात्र भनच अनि मित आमालाई आमा बनन थालच बसंतेले एशरी संबोधन गर्ने हुनुमा जोतीशी हरिनारेन को स्रिमतिको मुख्य सल्लारा भूमिकार अन्छ जो तिसी हरिनारेन बनारस पडे राय का बेक्ती भायकाली बारती हरुमा पनी उनको प्रवाब रहे कुछ तेसे गरी नेपाल का आर्तीक सामाजिक्र राजनतिक पहुच वाला हरु उनका स्यवा ग्राय बने का चन पईशा मनक्य कमाउने गरे काचन हरी नाराइनले उनका दुई छोरा अस्ट्रेलियामा पड़ दैचन खास्टाई नेपाला आई रन भ्याउदे न घर मा बांशा को काम गर्नी र गर को काम सर्शपाई गर्नी योटी 50 कटे की मैला राखे काचन नेजी सवारी चालग छो जो परिवार्शाई भुई तला को कोठामा बस्च त्यां गेट मा उबिनियोटा सेकुरिटी गार छो जोन ग्रूप फोरबाटा हायर गरियेको छो बांशा कोठा गर को मातिल्लो तलामा छो बांशे दिदिलाई भसंतेले आंटी भंच उनको कोठा मार्थी नहीं रहे चा औनी अनेक थरीका पुजा का सामान भांचा कोठा को संगय को कोठामा उन्चन गर को तेश्रो तलामा बैठक कक्षे चा तेश्रो तलामा अरु कोठारु पनी चन तेसरो तला का कोठामा जोतिसी हरी नारेंडर उनके श्रिमती को स्वयन कक्षा छो त्याहां मनग्य कोठा छो उन्हेरों जुन कोठामा मन लागयों तेसमें शुत्नि गर्चो गवार को दोसरो तलामा वसंते का लागी एक कोठा छोट्याईंच शंगय योटा ठूलो हल पनी तेसलाई पुस्तका लईको रूपमा प्रयोग गरिये कोठा दुयोटा कोठा पावनाहरू आओधा बसन को लागी प्रयोग गरियेकोठ अओ налाग कोठा जोतिसी हरी नारेंली आपुले पायगा सम्मांत अधा प्रमान पत्रय हरू रहुसे का चान गर को इस्तितिका बारें बसंते ले सबई जानकारी लेंच पाउनालाई छुट्ट्याएको कोठा मर्देवटा निक्के लामु औरकवाली सानु होंच तो लामु कोठामा बसेर जोतिसी हरी नारणले सेवा ग्राईलाई सेवा दिने गरेका होंच बाईरेको कोठा प्रतिक्षा लाई जशरी प्रयक ग दोस बजे देखी बसंते को जागिर जोतिसी हरी नारण के घर मां तोये छाईली बसंते ले जोतिसी हरी नारण को नीजी सचिप को रूप मां जागिर शुरुगरी को छो जोतिसी हरी नारण को कारे तालिका मिलाउनी सेवा ग्राई आउनी तालिका मिलाउनी रप्वारी आ अवन्य काम्पनी गर्नी जिम्मेवारी उसको हुंच, बसंती आये संगी जोतिशी की श्रिमती लाये कामको बोज एक दमे घटेको छ, उनी अभकास प्राप्तक कर्मचार जसरी हलका भय की छीन फूर्षा दिलीर घूषी देखें छीन। जो तिसी आरी नारेन व्यान उठे रा नित्य कर्म पची समचार अपडेट स्वाध्यन गर्चन, 9 देखी 10 बजी सम्ममा खाना खायर श्यवा ग्राई को श्यवामा जुट्छन, तो चिता मपुर्यां उचु भने जस्तू, शुखत परिश्तिती बसंते को सामुआउदा अर् बसंते ले जागेर प्रारंब गरे बची जो तिसी हरी नारेन ले पनी आउने मान्चे अरुका कुरा तोहीले पनी सुन्नु पर्चा, ज्यानगुन मिल्चा बने रा उसलाई पनी भीत्रई बसी सेवा ग्राई बसने छेवमा गोप्य रुपले बसने सानु क्याबिन को व्य सेवा ग्राई ले थान पाउने गरीतु गरियक होंच ये स्मार्ट प्रस्ट होंच बसंते ले हर एक सेवा ग्राई का कुरा तथा समस्या सुन्न सक्छ उता सबाई का माजमा जो तिसी हरी नारेन को केंद्र गोप्य विश्वशनिया भाई को ले इस्तापित पनी छ एक दिन मौंगो गाड़ी मा एक सेवा ग्राई आऊंच उनि एक दमे खाय लाग्दा देखिने चिटिक का परेका उमेरली 65 बर्स जती भाईका अगला गोरा बिद्वान चस्ता देखिने सबाई प्रकिर्या पुरा गरिया आपना समस्या सुनाउनर एसको समदान खोजना जो तिसी ह अरिनारन गड़ी वेवस्ता गवरियेको आसनमा बस्चन ती भेक्ती पेशाले बरिष्ट ओकिल हन्चन जो तिसी नमस्कार बशों यो केंद्रमा आए पची जिबन का सारा समस्या निर्मूल गरेरा मानिसलाई शांती हुन्च तेश पसाद मानिसरु बांकी जिबन आनंदल जिवन सक्चन बायको बनी तेश्ताई छ बन्नुस हजुर का कुरा केचन बरिष्ट ओकिल मैले पनी तेशाई बनेरा आएको गुरू मेरो मन बनी ज्यादे असान्त च साय जीबन को कर्म को फल ले होला जो तिसी स्वय बन्नुबयो मानिसले जानेरा और न जानेरा गलत कार् सक्चन जस्वाट असान्ति को ब्यू रोपिन चा तो ऐले काई असल कार्य गर्दा पनी परिष्टिति का कारण मन मा असान्ति पईदा होंच बरिष्ट ओकिल ओ गुरू जो तिसी जसरी डाक्टर को में जादा सबय रोग का बारेमा बताऊनु पर्ष देखाऊनु पर्ष अप्ठार अंग गोप्य अंग का रोग का बारेमा पनी बताऊनु पर्ष तेस से गरी तपाई का जीबन समस्या पनी अब मलाय बताऊनु पर्ष तपाई ले शुरू दे जीवन को कानी मेरो अगारी भन्नुष परिष्ट अकिल, गुरु मापाउं वन्दै जीवन कानी प्रारंब गर्शन, गुरु, बाल्यकालमा मद्यम बर्ग को अरिवार को संतान भयको उनाली सामन्ने धंग बाट मेरो शिक्षा आरंब भयो, वर्दै गई पची अकिल सम्म बन कानुन व्यवसाई छेत्र, बल्यूर निक्काई आमदानी उन्च होला जस्तो लागे को थियू, तर कानुन व्यवसाई को छेत्र माँ शूरु माँ ओकिल हरुला चिया खानी पईशा पन्य होने रहे छो, कलाइंड हरुले नपत्याई दिनी, सबही प्रकार का मुद्द बार एसोशेशन लिपनी खासे महत्तो न दिनी, अध्डा हरुमा पनी कसेले वास्ता न गरनी गार हो दो रहे चा, फुक्का फाल जस्तो अवस्ताम को गियो, तेस पची बास्न ने गार होला जस्तो भयो, अब क्ये गरनी, बनी दिमाग मा कुरा खेलाउन थाली, एक दिन य जोटा आइडिया आयो, आपनी ल ओपम खोलने रा मयला हरु का समच्या, measuring दो अध्डा हरुमा फ्री मश्ते वाद दिनियुना हला फिजाउनी, तेस बस्था फात्ता फुट्ट मायो हरु आपना समच्या सनाएन, निवेतन अरु लेखना रा के फिराद लेख़ाउन पन ना थाली मेरो लौपम अली-अली चौले को जस्तों देखिना थाले अब अब इस्तारे के अरू ठाप मांचे पनी आउना थाले विस्तारे आमदनी का काम पनी होना थाले तेस दीन देखी मलाई आपो ओकिल हुँ बनने कुरा को महसुस बयो अनि महीले पईशा का लागी पचाडी फरकेर हेर नूपनी परेना ओकिल को इसाब मा मेरो चूरी फ्री बढ़ देगए गयो रामरा केटी क्लाइंट आउदा जिसका उना मन लाग न थालेओ तेस बेला मो विवाईद भाईपनी अपिसमा आउने रामरा केटी क्लाइंट हर लाई जिसका उने छुने गर न थालेँ विस्तारे आदत बिग्र देगए गयो तेस पचे का दीन मा सेवा सुलक तिरन नसकनी मयला हरु लाई सारीरिक सम्मंद बनायरा शेवा दीन थालें उता ओकिल हरु को सरकल मा जादा कमाउने ओकिल भनेरा डाह गर ने साथी भाईपन निसकन थाले दीन हरु अगाडी बढ़ देगए समय मेरो लागी उपएक तो देखियो आर्थे गुन्नती दीन प्रति दिन हो देगए गयो श्री मतीले बेला बेला मा संका गरे पनी कमाउने श्रीमान भनेरा खोशी नहीं थीन आयमा भूबा शासु शासुरा सबे खोशी थी बाईक महिन्ने मा कार महिन्न थालें समाज ले मलाई हेर ने नजर पनी बदलियो मह समाज को प्रतिष्टित मांचे को रूप मा इस्ताफित हो देगए देश मा राजनेतिक पाठी हरू छादेए थी विविन्न पाठी हरू ले मलाई आपू तरफ आकरशित पनी गरी रहन थी मह पनी अनुकुलता हेरी पाठी परिवर्तन गरी रहन थी विवसाई ग्रूप मा मेरो लफम पनी निके इस्तापित भयो पचलो दीन मा मह पनी सामन्य ओकिल बाट बरिष्ट ओकिल मा रुपांतरित भयी बरिष्ट ओकिल कसरी भयंचे बनने अनुभप नी भयो मेरो लफम माव नव प्रवेशी कानुन वेवसाई हरू शिक्ना आऊन था चान्ती केटा सिकारू कानुन वेवसाई लाई बन्दा केटी कानुन वेवसाई लाई प्रात्मिक्त दिन थी उनियरू पनी मा संग जुमीन थी नव प्रावेशी केटि ओकील हरू विस्तारे मेरा पंजाम परती। विस्तारे विस्तारे उन्हेहरला लेरा बाइभी इडिला अधाल। महानी मीटिं हरूमा पन जान। उमेर मा मίαςदा कशम उमेरभएका केटियरू धेरे मेरा प्रेमिका बन थी दो कुलत्मा येदी सम्मा लीप्त थे की शिकारों कानून वेवसायरू गर्वों परेगे थी उनियोर लाई एमा बन्न बाटा रोकना सक दिन थी, मिरो सामाजीक इज्जित को फाइदा उठाए रा उनियोर को विवाग गरी दिन थी, क्याई खर्चपनी दिन थी, देरे केटी अर्जदा रामरे ठाममा परेका चन, इज्जत को साथ घर बेवार औनी व्यवसाय पनी चला अईले मेरो यो बुडेशकाल मा धेरे मैला हरुबाट्र धमकी खेपनु परेको च, ब्लैक मेलिंग मा पनी पर्नु परेको च, म सारे असांत चु मैले आर्थिक स्वयक धेरे लाई गर्ण सकनु पनी मेरो कमाई भायर नही हो, कमाई होननलाई पनी सिक्वेंच मिलनु पर्च, मेरो कानुन व्यवसाय यात्रा मा धेरे सिक्वेंच मिले काचन, एक पटक मलाई उद्योग मंत्री ले बोलाई, मा गवाई, उनले भने, तिमी मेलाई सबय ठाउबाटर दोस करणाऊ चा, तर 40 प्रतिशत मात्रे तिम्रो, 60 प्रतिशत मेरो, आयकर देखी अक्तियार सम्मके फरक नपर्ने गरी फायल बनायर पेश गरनू, उना तो मोपनी दिन भरी नितारु को औरी परी गुमनी, बेलुकाती र उद्योगी व्यवसाय आपनो नामलाई ब्रांड बनाई सके पचिव अधालत मा बास गरी को फी बन्दा, शयों गुना बडी फी अधालत बाहर को बास बाठ लिन थी, शरकारीत अबर बाट आयका जमेल अरुमा समेच जोडियर विविन्ना काम हरू पनी गरियू, आजकाल मेरे लोफम मा काम शिक मेरो दिमाग एक दमई तना आप ग्रष्ट चा, गुरु मलाई शांती को उपाय मता है दिनु परियू, जो तिसी, सबाई फेर इस्त बताऊनु भयो, ठेक शा, आग तिनु पर दैन, तेसको दो साटेर जाने चा, औरको सोंबार ग्रष्षांती मंत्र अभिशेक गरनु पर पुजा सामगरे लेखी दिन्चु किने रल्याऊनु बरिष्टो ओकिल पर चिल निदई होस गुरु बरिष्टो ओकिल बाईरी ये पची, जो तिसी हरी नारन पनी बाईर निसकंचन, बसंते तियां पसाड़ पट्टी बनाएको क्याबिन बाट निसकंचन, तो दिन को मु अंक पांस दुबई खूशी होते जान्चन, बसंते आये देखी जोतिस केंद्र को समख जन उजे लिएको हुँँच, बियान क्यामपस मा पढ़न गईको बेला, बसंते का अनुभवी कुरा हरु बाट, साथी हरुमात्रे हैन गुरु हरु पनी प्रभावित बन्दे जान्चन, बसंते नौ बजे तिरे क्यामपस बाट आउँदे गरेको बेला, जोतिसी ले बसंते लाई शोत्चन, कीना क्यामपस बाट समदाई छीटो आउँचसता, बसंते अईन बाबा, मा क्यामपस को पढ़ाईता एसे कबर गरी हाल चुनी, एताको कामपो बिग्रन तिनु भाईन जोतिसी, बाबु तो आए पची मलाईता क्ये खचसकाना आखो जस्ते पो भाईको छता, अनि या शुनता, बली एक जाना ब्याई पीले समय ले एकाचन, अस्तिको जस्ते मिलाई राशुन आई, बसंते हुन चनी, तो दिन को काम सकेरा बेलुगा शुतने वेलामा बसंते कल्पना गर्चा, अस्तिका जस्ते ओकिलाउने हुन की कुआ आउलाम, अन तिम्मा सोच आ, किना टाउ को दुखाउनू, बली था बहयाल चनी, बसंते बली पल्टे क्यांपस बाटा, चित्ते आउँ छानी, जोतिसी बाबाले अगिले दिन सम्जाय को कुरा, राम्र संह या साइड लायर राखन सोग गर्चा, तेस गाड़ी को डाईवर तौलकोटामा रहे का पत्री का हेरेर बश्चा बनी तेस मा आये का वियाईपी शेवा ग्राई, जोतिसी अरिनारेन को शेवा केंद्रमा पुक्छन, ती वियाईपी लाई नियम अनुसार आशन मा पुराइन आजा का ती भियाईपी पनी उमेर लेतियस्ते 64-65 जात्ती के देखिने गोरा-गोरा खाल का देखिन चन। जोतिसी संग को प्रारंबिक संबात मा बसंतेला धावन चति ब्रेक्ती हाल साले अवकास लिएका नियाय दिस रहे चन। बसंतेले जोतिसी बाबाको मा आहुदा स सम्हर आमरोरी ओकिल पनी देखिको बेटेको थिये ला. नियाय दिस को तकी एकुरा अस्ती उसले ओकिल सम्हर साक्षातकार गर्नी मौटा पाये को थियो आज़ नियाय दिस संग। जो तिसरा स्यवा ग्राय का बीच का संबाद ले गतिली न नपाउदै नियाय दिस बारेक शंतुले चित्र उसको मन माँचन जान्चन पनी तेती बेलाई संभाथ सुरू उन्च पुर्वनियादिश गुरु दर्शन आई जोतिशी दर्शन पुर्वनियादिश मान्चे को मन कहां सांत उदोर आचर गुरु जागिर नपाउनेले जागिर कासरी खाऊ वनियुँँच तेश पची बड़वा को टेंचन अनी फेरी घर परिवारको उननती को टेंचन जागिर को पनी अनेक फ़नी ठरी टेंचन आज काल त अवकाश पची पनी उत्तिके टेंचन भाचा गुरु मन सारे असांती भो मेरो मन लाई सांत गराई दिनू परियो अब साब ठेगों जा धन्दा नमान्नोस पुर्वनियाई दिश तेईता आसाच गुरू समस्या को समधान खोजना अभीगत को जानकारी आवसेकता पर्दश यो जीबन को उत्तरार्थ काल बने को जीबन ला असांत राखना का लागी है न तपाई को जीबन मा शेवा अवद्दी मा कशरी कारिये गरियो तो खुलास्त राखनू भयो बनी ग्राश आंती गरना स्वयव पुगने चा पुर्वनियाई दिश भीगत का कुरा नकोट्याए हुन्नर गुरू जोतिशी ते भीघलेता ओएले असांतィ करे को छत ते भीघलेता कारिये को उपजु यो बुड़ेश कालको मन को असांती पुर्वनियाई दिश अब जे-जे है गरिरो उच्छ मन्मा शांती गरुद्डिनू परे गुरू डाक्टर काहां तो कती गए गए डाक्टर ले तो उल्टे शक्दी नपो बनचन मेरा धेरे साथी ले यहां आये पची मनमा सांती मिले को कुरा गर्चन जो दिशी अवस्य तपाई लाई पनी सांती मिलने चो अब तपाई को जन्म देखी को पढ़ाई जागिरों दे अबका सम्म को वटना क्रम संचिप्त मा राकिती नोश मेरा जन्म काब्रे जिल्ला को योटा सामन्ने परिवार मा भईको हो आमरो परिवार किसानी परिवार थी हो खेती को जग्गा जमीन भई पनी काम गरदा खाना पुगने काम न गरदा खाना न पुगने अबस्ता थी हो मेले मार्दमीक तअगो पढ़ाई गाउं बाटा पुरा गरें तेस पची गाउं का दाई दिदी अरुले जसरी ने काठमडों आयरा पढ़ना थालें कॉलेज पढ़दा आमी कोठामा आमी चार-पांज जना मिले रबस्तियों मा यले कानुन विशाय पढ़ें पोकील को लाइसेंस पनी लिएं तेई बेला नियाय चेत्र मा जागीर खुलियो मा जागीर मा प्रवेश करीं पचे जिल्ला नियाय दिश बनी र जागीर को उतराद चरण मा सर्वत्च अधालत को नियाय दिश बाटा अबकास पाएं यही हो मेरो संचिफ्त जीवन गुरु जोतिसी यही हो जागीर को चक्रा पूरात भयो तर नियाय दिने सवाल मा कार्य संपादन को सरी भयो केई कुराने तपाई को आजगो मन को असांति को जोड़ो नियाय संपादन गर्दा भय का प्रकिरिया एवं गड़बडी समेथ खुलस्त राखे दिनो होस अर्था तपाई नियाय संपादन गर्दा केई उदेश्यर आखेर गर्नो होंतियो तु निखुलस्त पारी दिनो होस पुर्वा नियाय दिश गुरु मा सबई तब बताऊचू तर योकेवल गुरुरा महमा मात्र सिमेथ होनू परच तेस बारे मा चिन्ता लिनू परदैना भाई आलच नि पुर्वा नियाय दिश गुरु जीबन मा गरेका कती राम्रा कामता बिर्चिने अवस्तामा पनीचू तर मिरो आफने जीबनला एर्दा पस्ताता पनी लाख्ष केई ग्रिना पनी लाख्ष देरे काम हरू गलत गरिये चा जस्तोपनी लाख्ष आफुले गरेको काम बाटा आज ज्यादेनी असांती महसुस भाईको छ जोतिसी बंदे जानुष पुर्वनियाय दिश मा शुरु मा जागिर्मा छिरिं जागिर्मा छिर्नो अगाडी ममा देश प्रेम को ठूलो भक्ति भाव थियो नियाय संपादन को कामगार्दा शुरु मा पहिशा लिनुपर्चा पहिशा आउंचा जस्तोपनी लाख देना थियो तरा नेपाल को जागिर्मा तो तेस्तो होंदो रहे नचा कुनाई ने कुनाई तरिकाले पहिशा आउंदो रहे चा कईले फाटवाला को ब्यवस्तापन मा पहिशा आउंदी कईले ओकिल को ब्यवस्तापन मा तो कईले बीचवलिया को ब्यवस्तापन मा ये शरी प्राय हरे कार्य संपातन मा धेर्थोर पोईशा आऊ न थालियो जो तीसी अने अरू पुर्वा नियाय दिश। बंदय ता चुनी गुरु सुरु सुरु मा तो त्यती वास्ता हुदाई नतियो तर पची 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 पोईशा को लत लाग दाई गयो। कती पई फाउशदारी केशरु मा सरकारी ओकिल ले तयार गरेके नियाय मा पनी सामती गरियो। प्रारी देखे सरकारी ओकिल हुदै नियाय ले सम्ममा सेटिंग हुन्ति जिल्लामा नियाय दिश भयके अवस्तामा साथ पुस्तालाई पुगनी संपत्धी चोडिये चा। मिद साली सम्मका नाममा गर घडेरी किन्न भ्याईयो। आमदानिता राम्रुप बायशताय अनि अरु बंदे जानु पुर्वनियाय दिश। जिल्ला अदलत हुन्दा पहिशा मज्जाले कमाई भयकाली मेरो सोक्पनी फरक ढंगबाट प्रस्तु थुन खोश देए थिय। ते बेला युटा मुद्दा को फईशला होने बेलामा श्रिमान यसले फईशाता खर्च गर्ण सक दिन तर श्रिमान ले चाहादा बनेक ठाउमा आयरा राद बिताउन सक्चे भनेरे युटा बिचवल्याले प्रस्ताब गरियो। मुद्दा ते महिला को पख्षमा फईशला गरियो। तेस पची विदा को समय मा ती महिला संग गुम्फिर गर्न थाली। तर युटा पदम बशे को मान्चे लाई। मनरंजन गर्नपनी का सवजिलो रहे चरा जता तते चीने को मान्चे बेटी नी। फेरी पत्रकार ओक इल्षंग जोंगिदा, जोंगिदे हैरान हुनु पर्नी। रमाईलो गर्नपनी आप्षु कारण जिल्ला वाट औरके औरके जिल्ला मा पुम्नु पर्नी। शामन्नी मान्चला जस्तो सजीलो जीवन हमिलाई खाँ उदराय चरा गुरु जोतिशी पंदय जानुष पुर्वने आजिस्ट शुरु शुरु मा मन मैलातिरा जादाई नतियो तर भिस्टारे तो इच्छा पलायो तेस पचिता अली-अली गर्दै आध्दते भयो पईली मैलासंग मेर एक वर्ष गुप्ति सम्मंदर रहो घर की लाई पनी समय दिनेई परनी जागिरे की श्रीमती अरुलाई श्रीमान हरु एताउता गोई राखनु परचे बनीर मनुपई गयानीक रूपमा छाप परेको होंच जेने तेने समय मिलाऊना सजिल होंथो तरा बाहिर का मैलारु बर्दै गये वनी समय मिलाऊना गार होंथो रहे चा शुरु माँ योटी मैलासंग सम्मंदर रहो जिल्ला फेरिंदे जादा परिष टिती पनी फेरियो जाई च्छातियां उपाय भनी जस्तो कसरी कसरी जुरी हल्दो रहेचा एक किसिनली जागिरे जिन्दगी को मजा नई और कई हुन्तियो जिल्ला बाट पुनरा वेदन मा पुगियो आदत वने उस्ते रहेच जिल्लामा हारे का पक्चे धन जोर जुलुम करेरा लागते शेवा सुविधामा केई कमी कमजरी हो दै न थियो श्रीमान बने पची सबई डराओनी वो किल कर्मचारी सबई श्रीमान बने पची आफेक कुरब भुजी हल्ती उने इक उने घटना बाई राओन दा शीडियो रा जिल्ला का प्रहरी प्रमोखरू मुद्दा का मददकार बन्ती मैले पहुच पनी सबई तीर पुर्यायको थी सरकार संचालन गवर्णी हरुदे की विविन्न राजनितिक दल का प्राय सबई नेता अरुशंगा अनी छिमे की देश का कुट नितिक बेक्टी अरुशंगा पनी मेरो सम्मंद एक दमै प्रगाड थियो मा आफुला निककाई सक्ति साली मैंचे ठांती समय क्रम्र मेरो योग्यताली मलाई सर्वच्च अदालत को नियाय दिस सम्म बनायो मा प्रदान नियाय दिसको सपना देखन समेत पुएको थी तो चाई मलाई समय ले उपार दिये न जिल्लार अपुनराबलोकन अदालत मा एक किसिम को संसार देखिनति सर्वच्च मा आए पची संसार को दाएरा ने फरक होंदो रहेचा नियाय संपादन गर्दा नई पाउने उपार ठुल ठुला होंदा रहेचन तेर्ती खेर सम्म मा मेरो पारिभारीक लहरो पनी येरोप अमेरिका सम्म इस्तापित भई सकी गो थी येदा नेपाल मा न्याय संपादन होंतिय। मोटो उफारको रकम डीलर हरुली येरोप अमेरिकाती र व्यवस्ता गरती। फाइदा रामर होंतिय। प्राय मेरा परिवार कस्तास्य येरोप अमेरिकामा ठुला-ठुला व्यवसाईनी बने काचन। कथि पई बनावटी सम्मंद का मांचे का नाम मा समेट लगानी गर्णू परिको छा, तेस्तो मा जोखिम पनी होंचा, आमी कर्मचारी को बाद देता पनी होंचा, ब्यवस्तापन को काम कठीन भाई पनी गर्नाई परियो, तर आजाई आफने कर्म हरूली मन दुख न थाले को देरे गलत गर्यों की जस्तो पनी लाग्छा, तो बन्दा पनी सर्वच्च मा आई पचिता मेरो सरीर बूड़ भाई को होकी जस्तो मौसू सुन थालियो, सर्वच्च मा आउनी मुद्दाली ओकिल नियाय कर्मी मा राम्रो प्रवाप छोड्तियो, मैले आर्थिक प्रलोबन मान कम दिन थाले को थी, ते बेला योटा ओकिल को मात्यमबाट शुनियो, स्रीमान अजोरलाई, 22-22 वर्चा की भर्जिन केटिले भोग गर्ने सुविता पनी दीन चे यो मुद्दामा, तो ओकिल ब्यवसाई कम्र बिचवलिया ब्यवार बड़ी गर्ने खाल को थी, तर उस को पचाडी बार एसोशेशन थियो, तेस पची का मैले संपाधन गर्ने मुद्दामा रकम का अतिरिक्त परजिन केटियरू को सुविदावन थियो, इस्ते रए जागेर काउन भब्र नियाय संपाधन का कुरा, मेरो अवकास्त बयो, मेरो उच्चा उहदा बाट निकले को मेरो हिजो का संपाधन लाई जोडे रा ब्लाकमेलिंग गर्नी हरूरा धमकी दिने हरूपनी धे रही छन, मा देखदा हसीलोचु, तर भीत्र भीत्रे मा आफमीरा अरू का कारण सारे असांत चु, मा चांचु कि मेरो जीवन को बार्चे को समय सांति संग बितोष, तेसके लागी गुरु मा हजुर्कमा आएको, जोडिशी फिस्चा अस्ताई, इसवे परिष्टि दिले कराए, अब पच्चुत मानी रहूनन, ग्रशांति गर्नु पर्च, ठीक होंच, मा उपाय गरोंला, पुर्वनी आएदिश, होंच गरु जस्चरी भैपनी मन, सांत होनु पर पुर्वनी आएदिश, होंच गरु, मा धोक्का वाई, मा स्वे दिन आऊने चू, तेस पस्चा दुबै जना आपनू आशन भाट उठेर जांच, तोला उनको डाइवर कूरी राखे कोंच, पुर्वनी आएदिश, जोतिश केंद्र भाट बाट बाईर निसकंच, जोतिश दिमाग मा गाउं का मांचे गाउं को परिवेश, और स्वर को परिवेश, शर का मांचे को चित्र र प्रक्रिति मन मां आऊन थाल च, उपरिश्थी दिला अनुभाप गर देया घाडी पढच, जोतिशी बाबा अनिया आमाले उसलाइ गर नि माया मां केई कमी हो देना, पस उता पास्तर्मराई का बावार भाईलाई समय समय मा खर्च बर्च पनी वठाइड हन्च। अंक छ बसंती परिपक का बंदई जांच। उसली समाज को चित्र राम्रोशंग बुजदई जांच। पर्णु पर्च अनी इमांदार भैर देश को सेवा गर्णु पर्च बनने भावना उसमा जागरीत हुँच। उमन मने कुरा ख्यलाउँच। पकील भैपनी न्याय देश भैपनी इमांदार भैर काम गर्नेचु। गतिछाडा बनने चैना। आपनो सोच बनाऊँच। सामन्य खालको सेवा ग्राई आउदा उसलाई जोतिशी बावाली तियां सुनी राखनु परदैना भन्चन। खाज-खाज सेवा ग्राई आउदा मात्र गुप्ति कोठामा बसेरा गटना क्रम सुन्न बसंते लाई भनिन्च। इमान्दार बसंते भनिबमजिमको काम मात्र गर्च। फेरी औरको दिन जोतिशी बावाली बसंते लाई जनाऊ दिन्चन। बोली औरका भ्याईपी आउदे चन। तोईले व्यवस्ता मिलाई र सुन्न। बोली पल्ट हुन्च। कैमपस बाट बसंते छिट्टे आऊँच। जोतिश केंद्र को तैयारी मिलाऊँच। तेस तई साड़े दस बजेती राव महंगो गाडी जोतिश केंद्र को ग्राउन मा आऊँच। ताल रहेको शुरक्चे कर्मिले गाडी एक छेव लाईर राखन सगाँच। दाईवर त्याई भुहित अलामन रहेको पत्रपत्र का पढणी कोठामा बसेर पत्रपत्र का पढणा थाल च बनी वियाईपी शेवा ग्राई माती रहेको जोतिश केंद्र मा पोग्छन। उनलाई नियम अनुसर आसनमा बसाइँच। तेस बेला सम्ममा बसंते गुप्ति कोठामा पुगिश्यक होंच। एक सिन जोतिशी बाबा रती भुहाईपी बेच प्रारंभिक छलपल गफगाफ चलच। प्रारंभिक गफगाफला ध्यानपुर्भक सुनी रहेको बसंते लाई था होंच। ती भुहाईपी ठुला बेपारी राज नेता रहेचन। संभावित, खोकिर, आचियों जस्ता समस्य संग अट्टी नई शाब्दानी अपनायर बसंते त्यांको गुप्ति कोठामा बसे को होंच। एक किसिमली जेल बसे को भंदा पनी कठीना बस्ता होंच। एसरी बस्न। त्याई पनी बसंते ले त्यां बसे रा सबैकुरा सुन्नो नहीं छ। इवियाईपी नेता उनुबंदा पहिला बेपारी रहेचन। अनि पची बेपार को गड़बडी छपचा बार्ना राजनेतीमा लागेका रहेचन। जोतिसी बाबाली तिनलाई साउजी भनेर संबोधन गर्चन। बसंते गुप्ति कोठामा अच। अब येता जोतिसी रा साउजी का पेच संबाध गाड़ी पड़च। जोतिसी चाउजी केच्छा अल्चाल साउजी ठीक्छाइन बनो वनेपनी न मिलने ठीक्छाँ बनो वनेपनी न उने अबस्ताया संब्याई भाइर बरतमान राविश्चे का बारे मान अन्योल भाइर चिन्ता मुक्त हुना गुरु कुमा आएको नी जोतिसी ओनी हजरोड जाजा मन मा गाठा परिकाशन तेता ही बाठा पोका खोलनु भय उन्चा एए है गुरू माला व्यपार पहके की बाठा पोका खोलनु भय उन्चेप्त पताय दिनस्ता साओ जी, मुँ बेपार में आएको होईने गुरू, मही लेता व्यापारीक परिवार में जन्म लियेको होनी, मेरो भूबा बेपारी, हजुर्बा बेपारी, और हामरो परिवार लामु समय देखी बेपार नोहीं छो, गुरू, जो दिशी, अब तपाईको खलके बेपारी र आजे थौर ऑल esses तपारी रेचेल होुँ और हाचिए, बेपारीको परिवार परिवार को पुर्खेवली फ्यासाए बेपार हो, उबेला को समय देखी बेवेस्या 5 कुरू, या वंसेक्ट अ ठोरे होंत्यव, देखैयो बेपार होईने लिए, जो देख्यो भूबाको पलल म लासा बाट गौर गाना का सामन कार्फमन्डू लेयर बेशनु उन्तियू अनि वनारस बाट अपनी सारी पोतेटी का कुर्था सलवात लगायत का सामन लेयर बेशनु उन्तियू राड़ा परिवार, सा परिवार, थापा परिवार, पांडे परिवार, नेवारी समुदाय का कुलिन परिवार मा इस सामन अरू गरगारे पुर्यायर बेशनु पर्तियो। कुलिन परिवार का सदस्यरू सोखिन भैकाले दोकांसम्मा आउदय नती। उनता तेश वेला सामन्ने मानी सुर्का लागी हमरो परिवारली इंद्र चुक मा गवाना ता सारी सेंटर बनी सेंटर बनी राखे को थियो गवार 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 को व्यपार बाटर इंद्र चुक को पसल बाटर आम्र आमधनी उन्तियो मैं ले यूबा अवस्ता बाटले व्यपार व्यवसाय शिक्ने मोगा पाएं भुबाली पनी आपनो जीवन को अंतीम समयती रा विविन्न उद्य घरु खोले रा व्यवसायला अगाडी बड़ाओन थालनो भयो नाता गोता सबई को नाम्मा कमपनी कोलन थालियो उद्य घरला सरकारली पनी सवलेत दिने रन्निती अगाडी शारियो रिंच विदा पनी सवलेत दर्मा दिन थालियो सबई नाते दार अर्गो नाम्मा कमपनी दर्त तथा संचालन भयकाली चाता संगठन को आवसेक्ता परियो पेश पस्चा सुखिलाल ग्रूप अप कमपनी वनेरा आम्रा नाता गोता साती भाई का कमपनी अरुमा लगानी गर्न तथा नियमन गर्न कमपनी खोलियो मेरे भुबा को पहल्मा तु सुखिलाल ग्रूप अप कमपनी दर्त आपयो विश्कुट, चामल, दाल, साबन, सलाय, चीनी, चाव चाव, काटा, कबजा, सिमेंट हो देई आइटो पावर सम्मा उत्पादन मुलक छेत्रमा लगानी चा एस्ताई गरी सुखिलाल ग्रूप अब कमपनी को मात अदमा शेवा मुलक छेत्रमा पनी लगानी चा बैंक, इंसुरेंच, अस्पताल, होटल, स्वैचिक संस्ता लगायत का छेत्रमा ठूलो लगानी चा एसका अतिरिक्त, मेडिया छेत्रमा, सुचना प्रविदी को छेत्रमा उल्येख्य लगानी चा एसरी समक्रमा भन्नुपर्दा, सुखिला ग्रूप अब कमपनी को नेपाल को अर्थ तंत्रमा दब दबा नई चा आमरो समवसंग नेपाल को सरकार प्रतिपक्षे दल सबई जान कार चन आमी बाटा सबय राजनेतिक दल होडली समय अनसा चन्दा स्वयक पनी पाये गई चन नेपाल को कर्परेट सेक्टर मा अरू कमपनी हरू पनी छन तर हामरो अगारे ती सबय समय सामन्य ठार इन चन पचला दीन मा नेपाल को आर्थिक जगत मा आमरो राज उनको अरको बनी काहनी चो तेस काहनी ले हामिलाई सताई राख चो तो काहनी को बने सार संचेप यहां प्येस गर्दा चो जब बुवाले नेपाल मा लगानी को छेत्रला व्यवस्तित गर्ना शोखिलाल ग्रूप अव कमपनी दर्ता गर्न होयो मा तो बेला आपनो पड़ाई सकेरा भर खर व्यवसाय मा छीरे को थी मा प्रती मेरो परिवार्णा आमरो कमपनी को पूरा विश्वास ती हो आमरो कमपनी को ख्याती एकई चोटी बढ़न पूगियो तो कुरा नेपाल का राजा सम्मपूगियो तो बेला को भुजाई राजाले नेपाल मा व्यपार गरी रामरो हो दईना भननी थियो तर नेपाल का राजा को भीत्री चाना व्यपार गरनी पनी रहे चा मलाई एक दिन राजाले दरबार मा बोलाऊनु भयू, मा दरबार मा गईू, मीरो राम्रेश स्वागत सत्कार भयू, एस बंदा अगाड़ी मलाई राजा के सामु जानी, मोका कईले मिले को थिये न, मा खुशी बनी, राजाले हाल खबर, व्यापार को खबर सोदनु भयू, म दुर्म मलाई विश्वास लागे न, तर राजाले तियसको जवाब चाहियो भन्नु भयू, तियस बस्तात मलाई, मौसुस भयू के राजाले साथ चिके सोदनु भय को रहे चा, मैले उत्तर दी, सरकार आमी निकटका धेरे कमपनी अरू चन, तियस लाई अनुगमन गरनी आमरो छाता संगठन पनी छा, आमी तुर रकम लाई देश बर का उद्योग मा लगानी गर्चों, तुर लगानी लाई आमरो नाम मा राके पनी पूजी हजूर के राने छा, माग गरिये को बेला हामी फिरता करने छा, आम दानी मा चाहिए खर्च कटायरे आयको रकम मा 25 प् लाउनु भयो, बोलाएको समय मा आमी गयो, राजाले ता सर्व रूपिया बेपार मा लगानी गर्ण का लागी दिना तयारी गर्णु भय को रहे छा, आमी संगा सर्थ राकनु भयो, तिमिहर ले या भने जस्तो गरे नो भने मा तिमिहर ला मारी दिन चु र सबै कमपनी का संपती जफत गर्नेशु, तेस बेला सम्मा, सेना को संपूर कमान राजा के हात मा थियो, राजा को निर्देशन कोनाई पो बदर गर्न सक्तियो र, तेस बेला केई कागजने न गरी राजाले हमिलाई 10 अर्व रूपिया दिनु भयो, आमीले तो रकमबाटा आमरा सबै कउपणिहरू नाफामा पंजान थाली, एमरो कमपानीहरू सबै नाफामा गये, इसाब किताब तयार गरियो, राजालाई नाफा भुझाउने तयारी गर्देशियों, 1 काशी दरवार हथ्य啊 Nelson राजपणडा मेरा सबड़्यों सबैशियों, तो राजपरिवार का सबै सब पनी गारो भयो। दर्वार होत्या कांडपशी बने को सरकार बात हामिलाई केई तथे बुजेरा चेपने प्रयास गरियो। अप्रतक चे रूपमा बिविन्न ठाउं बाता कडा कडा दवाब अरुपनी आये। तर हामिले पईशा लियेको पनी प्रमान थे नर भुजावना क लागी संबन्दित मांचे पनी रहे नन। तेस मामलामा दुनिया को कुणेई कानून ले हामिलाई समातने ठाउं थे न। तर हामी वीज को मन को डर बने कायम है थियो। समग्रमा बन्नू परदा कानूनी रूपमा आमी ठीक थियो। तेस को केई समय पसाद आयकर विवाग आगले हामरा सबई कमपनी लाई छानमीन को दायरमा अगाडी बढ़ायो। कोर चली करेका विविन्न अभियो गरूपने हामरो कमपनी ले बोकनू परयो। रूपम्रा कमपनी को कुणी बंदा पड़ी जरीमाना हुने सम्मको प्रकिरिया समय तेस बेला अगाडी बढ़यो कथि पए नेड़ायरू नितिगा तहमा गरियो कथि पए हच्वाको भरमा अगाडी बढ़यो। आमी ले ती प्रकिरिया को पुनरा वेदन अपील गरियो। तेस बचे आमरो कमपनी मा व्यापक सल्पल भयो। रह। आमरो एक प्रति निधिलाई राजने तिक निर्थितमा लगने नेड़ाय करियो। म बमसी धरलाय ततकालें चलता पुर्ता पाठी मा प्रवेश गरायो। स्वयक द्वेके वरमा केंद्र निर्थितमा पुगी। सामसात समित बनी। तेस पश्चाद हैमरा कमपनी मा कारवाय कोम हुन थालियो। म पनी जून पाठी सरकार मा जाना स सक्ष ते पाठी प्रवेश गरन थालिय। मेरा उदेश्य हमरा कमपनी का लागे व्यवसाइक बातबरन स्रेजना गरन हुन। राजनिति हुन जत्ता पनि पल्टिन सक्ष वनेरा हामीले लगानी बिवितिक करन गरन थालिय। नेपाल का अलावा, भारत, सिंगपूर, परिवार का सतस्य अरुपनी अपरन मा परेका चन। फिराउति भुजायरा हामीले छुटाये का चन। गुरु आगामी दिन हामरा लागे कसरी शुरच्छी धोला। जोतिसी लायामो कथा सुनाओनु भय। तर तेक समय अब आउनी चा। तेसका लागी ग्राश आंती गरन परने चा। साउजी गुरु वन्नोस नक्ये गरनु परे। जोतिसी एश गरनोस फलानु गते सुम्भा आउनोस ग्राश आंती गरनु पर्चा। पर्चा मा क्या लेक दे इसामन हरू ले राउनोस अनि शुलकरू एक लाग पचा साचा लाग तो पनी ले राउन होला। साउजी अस बंदै आशन बाट उट्षन रविदा मागर निश्कंचन तेश पसा जोतिसी बनी और को काम तिर लाग्षन। बसंते पनी गुप्ती बास बाट निश्कंचा लाहामु शास फेर्चा उसलाई जीवन को नया पाटू सुने को महसु सुन्चा। अंक साथ बसंते 81 मुप्त आयको मैनों भैशक्चा। पांस्थर गाउं जाने को हाट मा उसली बुबा का लागी भने रेवटा मोबाईल रूद 2000 रुपे मा कीने रपठाउँचा। तेश पश्चाद बुबार भाई संगा आउसेक्तान सर संपर्ग गरेर अवस्ता भुजी रहन्चा। आपनो बुबार जोतिस बाबा को बीच मा बर्शों बर्श पची संपर्ग काईम गराउंचा। मीत रुले किता केटी होदा को समझना गर्नर गराउंण भ्याउंचा। उता यता दुबाई को खुशिको बातवरन बनीको हुँचा। वसंते को आगमन संगे मीत आमा को काम मा बनी चाप काम भईको छ। आज कालोनी भजन कितन धार्मीक आदि कारेकरमा सब आगी होंचिन लामई समय सम्मा। काठमंडुमा मानि चरु विविन्नकिरिया कलाबमा लागेको वसंतिले थापाऊंचा। कोई असल कर्ममाल आगेको, कोई खराप कर्ममाल आगेको, उँ आफने आखाले देखचा। जस्तो कर्मा उस्तेफल बंदै, मानि शरुका गतिविदी को समिक्छा गर्चा। जोति इस केंद्रमा सेवा ग्राई को वेड एक्तम लागनी गर्चा। सामन्य सेवा ग्राई का लागी सेवा सुलक सामन्य हुँच, खास-खास वियाईपी सेवा ग्राई लाई विशेश सुलक लागने करेको उच, अतिरिक्त समय मा वसंतिले काठमडु का सबयी माठ मंदिर को ब्रह्मन गर्च, आपुसंग मोबायल भवेची सुन्दर लावति ल फिरता करेरा गुण फरकाऊंच, यात्रा शुरुगर्ण पर चल लच्या आपमें भेटिंच, यो भनाई वसंतिले विद्यालाई मा गुरुहरुबाट शुनेको त्यू, आज राम्रुशां महसुष गरदैच, फुर्शत हुदा पसंतिको उसालाको धर्मसालाम अपनी प भोली को तैयारी मा लाग्च, कार्थमांडुको ठाव मा त्येस दिन सोंबार के दिन रहे च, पसुपतिमा दर्शन गरेरा आउने मांचेरुको बाटोमा भीट बाकलो नहीं थियो, आकास एक दमें खुले को थियो, पसंतिपनी कलेज बाटा छित्ते फरकन च, गवरी इसको दूरी नजीकाई च, साइद नजीकाई को क्यामपस पड़ेरा कामगर्न सक्कीने उसको दूर दर्शिता पनी राम्रो हो, समय में घर आयरा खाना हांचरा खास मांचे का कुरा सुन्ना उँ पूरा त्यारी करेर बश्च, दस बजे तीर तेस्ते राम्रो योटा गाड जोतिस केंद्र मा आई पूख च, ये चागी उसले पूरुष बियाईपी शेवा ग्राई देखे को च, आज बनी त्यां तेस्ते पसास बर्श जतिकी महिला देख च, जोतिसी बावाले बियाईपी हुन कुरा सुन्नु भनेरा संकेत गरेको ले उँ गुप्ति कुठा मा प जोतिस बावारा ती महिला भेजके प्रारंबिक सल्फल हुन्च, प्रारंबिक सल्फल बाट बसंतेले थापाऊच, ती महिला राजनेतिक नेत्री हुन्च, संबाद शरी प्रारंब हुन्च, जोतिसी केच भैनीक हावर, महिला ठीक च, गुरु, जोतिसी देखको राजनेत कस्तो चल दैशा मैला खई के वन्नु गुरु विपक्षी फाटिका मांचे ता आम्रा विरोधी होन्थे नहीं तोरा आजकल ता आपने मांचे बाट बड़ी तनाव भयको छा केंशन नहीं टेंशन चा तेंशन दूर हुन्चा बनेरा सबय मांचे गुरुको मा धाउचन लग गुरु मेरोपनी टेंशन सिनित्ते फाल दिनु परे। जोतिसी प्राइट टेंशन मांचे लाई आपने बीगत का कर्म ले कराऊंचा तापाई को कर्म प्रस्ट देखीने गरी जीबन को फेरिस्त यां प्रस्थुत गर्नोस तेस पहसात्म समधान को बीदी बताऊने कहां देखीको फेरिस्त बताऊं गुरु जोतिसी अबका दीन मां दीन हरुमां सांतिर इस्तिर्ता कायम गर्ना थपाईले बाले काल देखीको आपनो कर्म बताऊनों पर सा मैला अस गुरु ती मैला ले आँखा बाट तुरु कां सुझारिन राखनो समश्या बन मेरो जन्म जाजर कोट जिल्ला मा भय को मजन्मी को ठाऊ मा कै राज नेति करने परिवार को मानिशաरु को बसोभास थी उन्हेरु को ब हशुठ आर्मी प्रारी का हाकिम घृुम पनी राम रो थ anticipated जिल्ला का वेपारी हरुपनी तीन हरुका साथी भाई ने थी तिने हरुको आर्थिक संपन्नत अपनी राम्रो थियो तो मैले देखे की थी जब मा विद्यालाई पढ़ थी मलाई तेश मेला अवन्य कुरा को चास पन थिये न जाजर कुट को ठाऊं एकदम दुरगम ठाऊं थियो आमी पढ़न का लागे घंटों हेडेर जानू पर थी वने एक अठिना हरुका बीच मेले विद्यालाई तो कुप पढ़ाई पुरा करें तेश पचिपनी मलाई एकदम पढ़ने एच्छा थियो सम्योग भननू पर सा मलाई जिल्ला के एक जना राजनेती करमी ले कौईलाली जान स्वयोग गरनू भयो जहां पढ़ना का लागी कौले चरू थी कौईलाली माँ शूरू का दीन देखी नहीं मलाई आथ एक समस्या आई पर यो और नवबासना गार होने आवस्तामा पुगे की थी एक दिन माँ जोक्रायर बसी रहे की थी जाजर कोट को एक जना अजर बाजस्ता चिने के राजनेती करमी आई पुगे मलाई सान्तो नाका बाक्यारू प्रकड़ गरे रा माया गरे जस्तो व्यवार भेक्त गरे मैले पनी आपना समस्या उनलाई सुनाई तेस पची उनले नेपाल गंज माँ जागेर पाउन शकीन चाड़ इना माँ चिने को माँचे संग कुरा गरी देंचु भने परिस्ती संग हारदै गरे को माँचे नकार नहीं शकीन तेले मलाई नेपाल गंज ले रग गए मैं ले पनी हजर वाजस्ता मांचे संग होटल मा पस्णू परे। तेश बेला मौ 19 बर्च की थी उनले राती मांचे सारेरिक संपर्गर आखनक होजे। मैं ले प्रतिबाद गरीं तरस्टकी ना। जीबन का कईयों सुन्दर सपनाहरू देखे रा। बर्खरे जवानी में चड़ी ठकमक्क फूले की फूल जस्ती मलाई। अजुर्बाव मेर का मांचे ले राध भारी भोग गरी। एक मनली भली पल्टाउ ज्याल भईपची हल्ला खल्ला गरी। सबैलाई सुनाही दिऊं जस्तो पनी लागे को थियो। सारा दुनियालाई हेरें। मेरो फक्षे मा कोई मांचे लागने संभाब न देखीना। मत नदी बाट निकाले रा किनार को बालुआमा छोड़ियेको मांचा जस्तो अवस्तामा पुगीन। मांचे परिष्टितिको दास होदो राएचा। माईले मेरो अवस्ता बाट महसूस करी। ती हजुर वाली मलाई नेपाल गंजमा जागेर्त लगाऊना सके नन। तर क्याई दिन मलाई नेपाल गंजमा आपाई संगा राखी। माईले उनले भने को माणे रा, उनको पचे लागणु परने बाध्द श्ता बनाए। अंतीम्मा मलाई केई खर्च देररा क्याल ली नेपठाए रापु काठमंडू तिर लागे। बेला बेला क्याली तिर आयेरा मेरे को ठामा बस्ते। उनले भने का सबय कुरा मान्दा मलाई कोईलाली मा बशेर पढ़ने खर्च भनी केई पईशा दिये, मौईले पनी त्यां ट्यूशन पढ़ाऊने काम गरें, इस बेला अईले को जस्तो 11 बार पढ़ाई होदाई न थियू, मौईले कोईलाली बाट आये पास करें, पहाण को द्रगम्मा हुर्के की मा तराय आयर पनी यांको परिवेशंगा परिचित भई सकेगी थीं। पनी जता ठोक्ये पनी निरन तर भगी रहीं। समय को प्रवाव मा केवल भगी रहीं। मेरो यात्रा काटमंडू तर्प मोडी ने संभावना भई। इनके कोईलाली बंदा चेली बेटी का लागी काटमंडू अलिक सुरचित वला जस्तो लागय। कोईलाली अलिक सानु ठाउं थिय। केव मांचे अरुमा दया माय को भावन अपनी थिय। तर्प मांडू त जन कठोर रहे चा। मलाई तेई शमवले जाजर कोट्साओं को सम्मंद जोडे रा भावन आत्मक रूप मां समेथ फसाउं न पूगय। परिश्तिती संग अपोँठे चोरी खेल्दै। काटमंडू में योटा मयला मात्र पढ़ने कोलेज मां बीए पढ़ना थालें। मयला पनी पढ़े रा ठूलो मांचे बन्नू पर सरतो गर्ना सकिन च बन्ने विश्वास मौमा थीओ। तर मेरो अगाडी हिन्ने बाटो अत्तेंत कठें थीओ। काड़ाई काड़ाले ढाकियेको बाटो मेरो अगाडी लंपसार परेर सुती रहेको थीओ। कॉलेज मां जाने रा न जाने रा मों विद्यार्थी राजनेती मां सक्तिय हुन अपुगे। साइद अरू केटी अरू ले भोगे को जीवन भन्दा मेरो फरक भाईकाले मों अगाडी देखें की। गाउबाटा आयको बिद्यार्थी अरू का समस्या धेरे हुन थे। मा सकेशं मा सबयी सातियोर का समस्यामा पनी साथ दिन थें। येता कॉलेज मा म जुन विद्यार्थी समगो राजनेती मा समलग न थें। देश वरी ने ते समगो माउपाटी रहे चा। ती जाजर कोट का मेरा प्रारम्बिक दिन का बाजी हरू। तेई माउपाटी का नेता कारे करता रहे चन। पेरी महिले उन्योर संग नजीकिनु पमे बाद्यता भय। काठमन्डो मा बिविन्य जिल्ल आरुबाट पढ़ना आउने विद्यार्थीर को चाप धेरे हुन्तियो। देरे विद्यार्थी साथी को सोचाई जागेर खादाई परदाई गर्नी भन्ने हुन्तियो। केटी हरु जागेर मिलाई दिन मलाय अम्रोद करते। आफुत जोगी कहां बाट दिनु भीक्च्या बन्ने इस्तिती मेरोतियो। यही हुदा हुदै पनी मो संग आशा गर्नेरुको लाइन हुन्तियो। काष्मंडो बड़ा विचित्र को सार रहे छो। यहां धन माती धन खप्तायर राखने बर्गपनी छो। अनि ये शार्मा सडग मा खाना असुत्न नपाउने बर्गपनी छो। धनी आती धनी गरीप अती करीप छो। मा विध्यार्ती नेता भयको खवर आर्मी अभिशर प्रहरी का अभिशर ठुल्ठुला सरकारिक कर्माचारी व्यपारी अनि पार्टी का नेता हरु सबई को मप्पुक छ। कहलाली बर्षे रायको प्रशाष्चनिक सम्मेंत्र मार्पत मलाय अनवठा अनवठा प्रस्थापाऊं थे तो गिर्वाले मलाय केटी अरुमिलाई दे भन थे पैसा को प्रलोबन देखाऊं थे मा विद्यार्ती नेत्री मला एक पटक एक जना मंत्री ले छलपल का लागी मंत्रा ले आऊनु भनी तर एक ले आऊनु भनी का थी ती हाम्रे पाटी का मंत्री थी केई छल्पल वला भनेर मह गोई ती मंत्री ले आपने कारेक अक्षा मह मा संग जबर जस्ती गरी बाईर पट्टी प्रहले शुरक्षा दीर एका थी भीत्र तीनले मेरो स्विक्र्थी बेगर जगन्य अपराद गरी येस बेला पनी महिले घटना बाईर लियाऊना सकीना क्या बाट फरकैदा मेरो मन मह धेरे कुरा खेलना थाली किये सय के गलत छुट्ट्याऊना सकीना बिस्ता आरेम परिष्टिति को सांगलों मा बांधि दई गई सहर का संपन बर्गले पाठी को आर्मा विद्यार्थी अरुला धेरे तीरा रोकेल बनायरा राखे को थी आमी विद्यार्थी नेता अरु सोच करता बन्ति हूँ अर्थिक समच्छा मा भय का केटियारु धेरे रखेल बनना तयार हुंते रबनते पनी अंडा का हाकी मरुली धनी बर्गली मासी घर्च देरा बर्षाम बर्षा संपनी राखती जिबाई केटियारु तेसरी पडेर पनी आज सरकारी शेव मा अफिसर बने काच्छन केड़ प्राध्यपन्सेवाम पनी शफाल भारेर खार्य गरी धायकाच्छन मों कॉलेज को दायर भाटा बाईर सम्म तनकदै गई विद्यार्थे संगठन को राष्च्ट्य निर्तितो मा फुगिई विद्यार्थे संगठन को आडमा मैं ले राष्ट्य अंतराष्ट्य इस्तरमा नेपली केटियोर को सप्लाई गर न थालें बल्ल पईशा चिन न थालें और प्रसस्ते कमाई आज शम्मवा कार्फंड मों मैं ले धेले उटा घर घडेरी जोड़ी शकेगुचू मैं ले पईशा राम्रई कमाईर एक तरण पार गरी शकता मेरू उमेर पनी 33-34 बर्षगो भईशकी गुथियो मेरू पनी घर जम गरनी मन भईव मैं ले एक जना निजामती सेवा का सोजा हधिकेट संग विवागरिं मेरू श्रिमान पनी खरीदार सुब्बा अधिकेट का लागी जांग दिदाधने दा हैरान भईका रहे चन 25 बर्षगो उमेर मां फ्याट्ट अधिकेट आओ मां जागिर मां नाम निकालदा अत्ती खुशी भईका थियो उमेर्गत हिसाबले हमरू जोडा मिले को थियो निजामती सेवा का अधिकेट मेरो श्रिमान लाई विविन्ना जेल्लामा स्वर्वा भई राखन पर थियो मा विद्यार््थे निर्थित्व भाट मां आत्य उड़्ते गरे के बिझती विवा पस्तात पनी घ़रनिया बिझती संहर पाटी का अधिकांग्स निर्थित्व शंह शारिरिक संबंध बनाईर राखनु परने दवाब भई पार्टिका अधिगांग्चा नेताली समय मिलायर मोसंग सारीरिक सम्मंद राख दई गये विवाको केई समय पस्तात। मेरो दुई छोरारु पनी जन्मी मैले श्रीमान लाई था नदी नहीं छोरारु रह स्रीमान को DNA टेस्ट गराएं। सिर्वान संग मिलेना तेस्पची मालाय अतिने चिंता भई। पार्टिका विविन्न लीडर हर को DNA टेस्ट गरनू पर्मिभई। यो मामलामा विविन्न डाक्टर अरु संग मैले धेरे स्वयक लिएं। अन्तिम्मा मेरा दोई छोरा को DNA पार्टिका दोई लीडर अरुसंग मैज खायो मैले ती नेता अरुला घटना क्रम बताएं। नेता अरुले मला दोएटा बाटो बताएं। योटा थियो पार्टिको स्वयक मा सामसद बननी और को थियो दुबै छोरारु मारी दिनी। पटक भाषन बनी गरीं। त्या अरु मैल अरुपनी सामसद बने रायका थियो। सबई मैला सामसद अरुको जीबन खानी सुन्न पायो उन्तियो बनने लागी रहू। तरह मैले कसे लाई सोधी न उन्हेर को बारेमा। आज मेरो सामसद कालपनी सक्किये को छा। उमेर विस्तारे बड़ दै व्रिद्धावस्त तीरा लाग दै थियो। अतिरिक्त काम को चाप्पनी कम हो दै गई को थियो। आमरो परिवारलाई चाहिने संपथी मनक के मसंग छदई छा। मलाई स्रीमान को सोच पन देखता ड़ लाग्छा। छोरारु को गईश्यको चिन्ता भई राग्छा। किने के आज काल मा राती निदाउन पनी सक्दिना। मन मा असांती ने असांती छ। गुरु मेरो जीवन मा शांती ले आई दिनू परियों। यति लामो कानी सुनाय पची उनले डबडबाय का आँ खारू। रूमालले सफा गरिन। अवसे तपाई को जीवन मा शांती आउने छ। म तो सबय व्यवस्ता गरने छ। तपाई डुक्क हुन। मैला मलाय हजुर प्रति पूरा विश्वास्च गुरू। जोति सीूर येवटा बुटी पनी बांदोस अनि फलानो गते सुम्भार गरवसांती गरनु पर चाउनोस तो दिन चाईने सामगरी को सुचि दितए। अनि सुन्नोस तपाई गरवसांती गरने सुल करू एक लाग पचा सजार ओ तो नी लेराउनो हला। शुल्कारी कम गर्न फाय हुने गुरू जोतिसी रकम बंदापनी शांती मुके कुरा हो सपाई धिपी न गर्नुस बंदे हांस्चन मैला अस गुरू अब मन लागें मैला जोतिस केंद्र बाटा बायरिंचन सबय अरू आफनु काम मा लाग्चन बसंते पनी जिबर टोक्ते गुप्ति कोठा बाटा फुट्त बायरिंश कन्छन अंक आट बसंते निरंतर खारिंदया गई रहेको छा पैशा पनी उसली राम्रै चलाउन पायेको छा बुबार भाय का लागी पैशा पनी राम्ररी ने पठाउन थालेको छा जोतिसी बाबा को कमा एक दमे धेरे उने भैकाले बसंतेला पईशा चलाउना सोतंत्रता दिये काचन। उसले पांस्तर को गर मर्मत सम्मार पनी राम्राई गरेको छ। पहाड मा एक किसिमले बसंते को प्रसम साग गर नहरू पनी बढ़ न थाले काचन। एताक आठमंडो मा वसंतेले आपनो क्यांपस को पड़ाई पनी अगाडी बढ़ाय कैचा। पू कक्षय मा प्रथा मुन थाले को छ। उने बिरुआ को चिल्लो पाद मने जनी वसंतिको प्रगतिको लच्चें देखी दै जान्च। स्वनिबाद जोतिस केंद्रपनी बिदा होने गरेकोली तो दीन को प्रयोक गरेर वसंतिले अन्य थाब ज्यान हरू लिने गरेको छ। आठमंडो का विविन्य धार्मिक अईतियांसिक महत्तो का ठाउं हरू इस्तलगाद ब्रहमन गरी ज्यान लिन्च। कईले उकिर्तिपूर भाग भईर अप्पुक्छा कईले चंद्रागेरी डाणामा प्पुक्छा तो कईले तचिनकाली चेत्रका भित्त्री गाउं का महट मंदीर हरू को तत्ते संकलन गर्चा। पुर्षद मिलायर काटमंडो औरी परिकास्वबय अईतियां से एक धार मिख्ठाउं को भ्रहमन गर्चा। ज्यान बटुल चा। आफुलाई जने परिपक्क बनाऊ चा। बसंते को मुख्य कर्म थलो गोरी घाट को बाबा को जोतिस केंद्र नहीं हो। उँ अत्यन्त लगन को साथ जुटेको हुँच। बाबा आमा को इसने उसले राम्ररी पायको चा। सानेमा आमा गुमायको बसंतेले या माया गर्नी आमा समेत्माऊँदा आफुलाई दुनिया काई भाग्य मानी समझेको चा। खास खास वियाईपी मान्चेवर आउंदा उसले गुप्तिको ठामा बसेरा सबै सुन्ने क्रम चलेको हुँच। खास मा बसंतेलाई परिपक को बनाऊना जोतिसी बाबाले यो तरीका अपनायका हुँच। तेसे गरी बोलिपल्टा और का वियाईपी ले समय लेको चा। मिलाए रा सुन्नो जोतिस बाबा को सल्ला उसले पाउँच। ये सरी उसला अगिल्लाई दीन जानकारी देरा तयारी का लागी भनीन चा। बोलिपल्टा बसंते क्यांपस बाटा आयरा खाना खाई तयार भाईर बस्च। जोतिस केंद्र को भवन मा भाईर पट्टी आयरे एक मैला ले गेट को घंटी बजाऊच। तोला रएको सुरक्षा कर्मिले गेट खोल्च। ती मैला बित्रपस्च। आज खास मांचे आओने भनेर तोला सुरक्षा कर्मिले शमेट जानकारी दियेको हन्च। ती मैला ले नियमनसार आशनमा बसाईंच। त्यां जोतिसी बाबा रति मैला पीच प्रारंबिक सलफल हन्च। क्रारमिक सलफल बाट था होंच, ती मयला विविन्न किसिमली पिडित मयला होंचिन। ती मयला को नाम स्वरला रएको होंच, क्ये बेर्मा जोतिसी बाबार स्वरला बेच सम्बाद सुरू होंच। जोतिसी बैनी किये छा नया खबर चारला चारे तिरा अंदकार चा गुरू जोतिसी आसागादी बन्नु पर चा या अउनु भैको चा सब ठीक हुँँच या आई सके बची सबैको मन सांत भैर जान्चन बन्नो स्तपाई को समस्या किये छा स्वारला सर्वत्र समस्या आयो गुरू जीवन अंदकार भयो पांसने आदर सबै भांचिये मन असांत भयो बहत बति पोल्या चा तेई भैर आयो गुरू जोतिसी सब ठीक हुँच दंदन माननोस गुराव सांती गर्णा मंत्रा भीषेग गर्णु परचा तेश का लागी तपाई का समस्या का आया चन तो थापाउनु परचा तपाई को कर्म को जिबन कानी सर्शती बताय दिनो सरला हुण ता मन पनी हलुका हुण चाला बनना ही परियो जोतिसी बन्नुस बन्नुस सरला अज गुरु जिबन कानी बन्न थाल चिन आमी नुआकोट बाट काठमन्डो आयर वसे को बनी धेरे वर्श भाईश चेक्यों मा शुरू बाट बन्ना चान्चू जोतिसी अज सरला मेरो बिवा भहा है राओदा दा मेरो उमेरतेस्तेगे 22 बर्श जति थियो गर्म आमा बुबा शिरिमान crush दाई जेठाजू को परिवार थियो तोखा बंदा अलियत आयर भाड़ा को घर्म बसन थाले। मेरो सिरिमान सामन्ने पत्रगार्विता गर्णों होंतियो। कमाई खासाई होंते न थियो। कोठा खर्च पुर्याउना मुश्किल भैपाची मैले खेला गाडी मा तरकारी बेचन थाले। केशरी तरकारी बेचे रायको पईशारा सिरिमान को केई आमदानी ले। आमरो पोठा खर्च मुश्किल ले पुक्तियो। शुरूमा आमी चाराई जना योट्टे कोठामा कस्ट गरेर बस्तियो। कची म सुतकेरी भैपची दुएटा कोठामा बसन थाले। सिर्मान को तलब थोरे हुनी तेई पनी समय मा तलब दिनन न सकनी। आमरो गुजाराको मात्यम तेई ठेलागाडी बन्यो। काम सानो ठुलो होदैने भन्नी भाबना राकेरा तरकारी पसल चला होदै गय। कुने कुने समय दुचार पईशा आमधानी होदा चोराको भविष्चे का लागी बन्दै बचत्पनी गर्ना थाले। विश्टारे चोरो बड़दै पड़दै गय। समय वितन कती लागदु रहे चरग। चोराले बारक अक्चे राम्रो श्रेणी मा पास गर्योब चोरा पड़ाई मा प्रथा मोने भैकाले। विध्या लईले छात्र बेर्थी दिन थियो, आमिलाय राच मिले को थियो। जब चोराले बारक अक्षार आम्रो श्रेणी मा पास गर्यों, तेश पचियो अस्ट्रेलिया पढ़ना जान्चु बनना थाल्यों, उस अंगा पढ़े का सवाई साथ्य रूपी देश पढ़ना जाने तयरी गरी रहे का थी, देश को अवस्ता नहीं तेश तेथियो, आमीले गईरा बारी बेजियो, बार लाख जती आयो, आमी संगा औरुकेई बेचनक लागी संपती थे न, मेरा गवना बेजें दोई लाख जती आयो, एगार लाख राक अकम पूगे न, तेश का लागी मिटर ब्याजी को मा पूगियो, मिटर ब्याजी ले पईशात दीने भई, ब्याज ने कड़ा, तोई पनी छोरा को भविशे का लागी, बिकल्पमा आमी जाना सके न, दोई जाना मीटर ब्याजी ले आमीला 11 लाख पईशात दीना तैयार भई, आमीले एक बर्ष माँ 11 लाख को 20 लाख तीरनो पने सर्थ राकियो, उन्हेर ले 10-10 लाख को दोईट को प्रको भईलियो, आमी परिवार का चाराई जना सदसला डेंगु ले भेटायो, आमी आतिक रूपले अत्ती कमजोर, केमा ती डेंगु को आकरमान संगाई थप समस्यामा परियो, शिर्मान को जागिर पनी गयो, आमीलाई खाना का लाई चामल समेथ होना छाड़ियो, ड जिनीका और थप मानिसंग रिन काडियो, तेस बेला, आमी लाई थप तीन लाख रिन लागयो, तर शासु आमालाई बचाऊना सक्कियो, शासु आमा ससुराबाद दुबई पिते, श्रिमान मित्टु का मुखई मा पोगे काती, दिन बलिया रोय चन धन्न बाहाची, तेस परिशके बची उपाई नसल्दो रहेचा, उनियोरले वनिजस्तो गरनाहामी बात्या होन्तियों, समय तो एसो उसो बिती आल्दो रहेचा, इस सबय चेक अरू अली अली गर्दे बाउंस भई, सबय चेक लानी हरूले चेक अनादर मुद्दा हाली, प्रहरीले मेरा स्रिमा परिब को शारा कोई निकलिये न, आजकाल जेल मा होनुँँँच, मा एकले ठेला लियर तरकारी बेशन जान्चू, तर संदई उदाहा सुन्चू, श्रिमान जेल बाटर निकलेलान की न निकलेलान के टूंगो चाईना, मा मर न पनी शक्दिना, मास न पनी गारो भई, रा पाई, फला नगते सोंबा राउनुष, ग्रहसांती का लागी मंत्रा विशेक गर्णू परचा, इस सामन ले राउनुष मनेरा सामन तिपे को कागस दिन्चन, अनि सुन्नुष्त, ग्रहसांती करने शुर्क एक से पचास लाक्ष, तो दिन पनी ले राउनुष, सरला हस बसंती बनी गुप्ति कुठाबाटा निस्किन्च, बसंती रुदै निस्किये गोंच, सित्ती मिती नरुने बसंती किनाज भाभूग बनेच, संदै विचार गरेरा जोतिश्केंद्रमा कामगर्नी बसंती ले देखे को थियो बाबा को महंगो भीश, अनि बाबाली फी महि बाबा प्रतिको श्रद्धा जन चुलियर जान्च, तेशपची बेलुका बसंती पस्वति नाथ को मंदीर मा जान्च, साच को आरती मा सवभागी बन्च, अनि अभेईर गरे राहोंच, उ उदास उदास देखेंच, आयरा आमालाई धोगी दिन्च, अनि तो दिन खाना प अंक नौ नौ नेपाल को राजदनी सर्क काटमंडू प्राई जयीले पने भेडवाड नहीं हुँँच, देश बरिका मानी शरू कुनेही ने कुनेही कामले काटमंडू आउनु परने कारन बाट पनी यांको भेडवाड बड़ेको सहाज अनुमान गरन सकिन्च, उनता काटमंडू बशन पाउंच पुगनेहरू यो ठाउलाय अउधी मन पराऊँच, बशन्ते पनी काटमंडू को भेडवाड रएको छ, उ हरे काम इमान दारिता पूर्बग करच, यता जोतिस केंद्रमा शेवालेना आउनेको गुईचो सदै उस्ते होंच, औरको दिन पनी औ this बावारती मान चे को बीज मा के काशकोष होनच, बसंते कांध थापेर सुनी रहेकोंच, इमान चे मोरंग बाटा खाठमंडू आयर भसभास गरेको कुँरा, काशकोष भाटरी थापमोंच, इनको नाम विक्रम होनच जोतिशी वावार विक्रम को के विर्मा संबात शुरू हंचा विक्रम गुरु मेरो तनापता दूर हुँचा नियाई न जोतिशी अवस्षे वरु तपाई को जीवन मा कुन प्रकारली समस्या पईदावायो तो बताई दिनस विक्रम काहा देखी बताऊं गुरुजी जोतिशी संबा भई बाल्यकाल देखी के बताऊनुस नबै जहां बात शमस्या पईदावायो तेम बात बताऊनुस विक्रम हस गुरु बंदै कानी बताऊना थालचा गुरु मेले जिवन मा अपराद गरें मा पापी हो गुरु बंदै रुदै शुरु गर्चा मेरो जन्म मोरंग जिल्ला को उर्लाबारी भंदाल तला खेती किसानी परिवारम भई को हमरो बाल्यकाल समय अनुसार को खेती कर्म गर्दवे बेतियो दान मकई तोरी आलू को खेती हमरो गाउमा राम्रो होंतियो केई-केई सनपाट को खेती पने होंतियो गाउमा प्राय सबही को जग्गा जमिन होने कर्थियो थोरही मा एक भीगा बड़ी मा 11 भीगा सम्म जग्गा होने मान्चे होंति आमें सानु होदा गाउं मां ट्यक्टर होदाई न थियो, सबहेले खेद गोरु आ रांगा को साहेत आले जोते, रुपने रुपार पनी अचो पनी अचो बारो पर्म गरेर रोपते, जती उपजनी होंते। तेसमां आमरो परिवार मात्र इन सारा गाउं ने खुशी होंते। आमरो परिवार मा आमा बाबा दोई ती दी हरूट अमोगरी पांच सदसे थियो, आमरो जगा तीन बिगा थियो, तो जगा आमा को नाम मा राकिये को थियो, बर्षा याममा चारे इतिरा धान बारी खेत को बीज बीच मा कदम का ठीक का रुप जत्ता हेरे पनी हरियाली नी खेत पार सम्म पुगेक होंती। बर्शायाम मा केत का आली टाल्टूल पार्न बाबा काद्म फरुव भोकेर हिन्न होंती। आमी पनी बाबा संग खेत ती रजांती। दावंती खेती गोकंती बीद्या बंदै। पार सम्म जानती। शलाला बगय को पानी मा हाथ कुट्ठा दुनती। मा ठूलाई थी तै पनी बाबाली मला अत्ती माया गवर्न होंती। इ पाल हरु मा मीले को आनन्द साहित स्वर्ग मा गई पनी पाइन न होला। इभए बर्शायाम का समझन हरु। और एक साल को दसने को छेवचाओ धान पाक न थालती। दसने धीलो आयको साल दसने को अगी पचेने धान पाक थी। धान थनकाओने छेन किसान को मुहार मा आनन्द को जुन प्रवा होंती। तेसको बढ़न ने गरन सकेन नती। दावनी गर्दा को रमाईलो अलामा जारेर राकेगो धान रुंग्दा को आनन्द। राती रारी टिपेराखाय को आनन्द अनी छिमेकसम्मा गएर बउर टिपेराखाय को आनन्द। आहा, मैं ले याँ जून आनंद को बड़न करें, तो आनंद मेरो परिवारमा मात्र थेना, सारा मेरो गाउं को अवस्ताने तेस्ते थियो, राध्भावरी मांचे वरू हीडेरा टाडा टाडा पनी जाना सक्ते, दमक मातिको बेलनागे शिविर रा पतली शिविर बाटा, राध्भावरी हीडेरा उज्यालो होंदा आमरो गाउं तीरा धानकाटना मांचे वरू आउं थे, औने शिविर मा सेंसस आउं चाव बंदै, राध्भावरी लगायरा उनिहरू फर्कन थे पनी, गाउं मा शांती सुरक्षय रामरो थियो, आपनो बारी मा खेती गरेर जिविका चल थियो, चाड़ बाट को खर्चा, बाल बच्चा को पड़ाई खर्चा, सबही खेती को उपजानी ले पुख्टियो, तेस्टो समय माति कोसको के कुदिष्टी परे कुन्नी, एका एक चेली बेटी बलतकार होना थाले का घटनारू पनी आउना थाले, दमा, कुरलावारी, बिर्तामोट, बिरात नगर हो दई, आमरो गाउं तीर पनी चंदा आतंक बढ़ना थाले, गाउं मा यूबारू अलियली गर दई, पहलाईन हो दई गई, कोई कामका लागी बंदे खा आने अरूले देशवर क्रांती थाले, समचार सुन्दा पनी डर लागने इस्तिति भयो, क्रांती घर नी नियूमा गुस पेटिया हरूले ब्रह्मा लूट मत चाहे, असाज पर इस्तिति को सामना गर्ना न सकता, मा भारत तीर लागी अरू युवारू को साथ लागे रो, आमी बियार को कटियार पुगिऊ, मैले पईलो पटगे ती ठूलो रेल इस्टेशन दखेको थी, त्यां गणे र गण्ण न सकीने मानचे अरू थी, मा छक्का परे, अंगा भंगा भाईका मानचे अरू देखदा दवया पनी लाग्तियो, पर केई गर न सकीने इस्तिति थ आमी ले एक राध रेल्वे इस्टेशन भित्र के कूर्शी मा बितायों, दोई रुपयां को टोकन लेरा रात काटयों, क्यां भाट भुली पल्टर, साथ हरू कोई दिल्ली लागे कोई पंजाब, आमी भनी पंजाब तीर लायों, बर्मा गईपनी कर्मा संगई जांचा भ काम गयों, चित्त भुजे न, दिल्ली गयों, तिया पनी रामरु काम गरन सकिये न, तेश पाची चेन नही पुगयों, ग्रोटी खादा खादा वाक का दिक्क भायका हामी लाय चेन नही मा धान को भाध खाना पाऊदा, बहर को झळल जली यादायो, चेन नही मा काम नमिले पची पईशा एता हुता खर्चा गर्दा गर्दाई शिदिन्ट्यू। तेस पची आबूता हुई नांगा को नांगाई। तेस बेला महसुस भई। शुराची धार थलो भईयन भने। परिचेर अवसर दुभई समाप्त हुने रायचा। और ही लठक भईरे एक बर्च पची नेपाल आउने वीचार भई। जेता परला भनेरा ट्रेन को टिकट लिना चेनराई सेंट्रल स्टेशन मागई। तेखेर परिचे काड मागदा परिचे बीन भई को महसुस भई। अनि चेन्नाई माँ सावले बनाई देको काड देखाई चिन्नाई एक्स्प्रेस को टिकट जल्पाई गुडी सम्मा को बूक करिऊ। तो ट्रेन आसम को तीन सुक्या सम्मा जाने रहे चाओ। नामी ट्रेन बाट जल्पाई गुडी माँ ओर लिऊ। फेरी छाती ढख को पुलिऊ। जापा मोरंगा धे रहे यू बारु शिलगड चेत्र का पसल मा शेल्समेंट बसे को पनी भेटिय। कोई-कोई होटल मा पनी काम गरदा रहे चन। पत्ती ता रिक्षा चलायरे पनी बसे का रहे चन। जे जस्तो भाईपनी शेलगडी बाट पानी टेंकी को बस मत चड़ू। कपड़ा गुशान जोला बीरे का औनी जोल वितर बसने पईशा भोके का कंड़क्टर पईशा उठाऊ दे आए। आमी जोई जना थियों आपनो भाड़ा ती रहे चा। एक एक गिलास उखु को जूस खायरे सो तलती रहे को राजगाट जाने जीप लाए को रहे चा। आमी ते जीप चड़ेर घर पोग्यों। साज पणी परीशके को ती आपनो भार पुगयों। मूने आई ज़ाए को बाती जोई व्ग आवे चालं पायका थेलं और कि इसा Lost परीशके कुझ तो आमी डों काटको टांडे घर तोल बाशल कटा थिो। दोस्तलामा आमी शुतने ठाउन थियों। याम अन्दा मास सिलिंग थ मो इदे बांचामा चेरे रा आमा बने, आमा चित्वी चितु चितु मा वैती राऊनु भयो, मेरू टाओ को मुसाल दी काले तका गएको थीज भने रा, सुक्का सुक्का रुनु भयो, बाबा औनी दुबै दिदियरो छेऊ मा आइरा बेस्चरी रुनु भयो, तेस बेला मा स सब्दपनी रोकीःचिओ आमियी गाउबात्र हीड पाची गाउमँ मांशली म सब्तानी सीक्राउनिकारे विलीटिकीआघा Ihr लांथली म dispass अरी बिडिगी क्रांटिकार और समस्वोगोरर अल्त्रमम्होर हमाय ठाखनाने लगाउनी मेरा दुबई दीधी हरुला ती पटक पट गाउने सम्मों का मांचले हतियार देखायरा बलतकार बनी गर्दा रहे चान। तेरो भाई हम्रो कभजा माचा दाय बाय गरे सब बला मारी दिन चों बन्दा रहे चान। नेपाल का ग्रामीन बस्ती मां तू बिला को अत्याचार बढ़न गर्ना नहीं न सक्कीने प्रकिर्ति को रहे चान। पस्ले गर्यों भन्ने सम्मों को एकिन भाई न चान। एक दिन एवटा ठूल सम्मों आय रहा बुबाला अपरन करे रह लगे चान। चुप लागेनों भने मार दिन चू बनेचन। दिनी अरुले भुबाला एक अप्ता जती ठाउं फेरी फेरी लुकायर राखेचन। तेश पची बिराट चोग छेवको जगा एक घार भिगा मालपत कारेले गएर भुबाको नाम्मा पास गरेचन। पची उनी अरुले भने भची बेचेर फईशा दिनु परनी अथवा उनी अरुको मांचेको नाममा नामसारी गरेचन। परनी सोर्त राखेचन। और उपने ससाना दुख पिडा का धेरे घटना सुनाओन। बियान को इन बजी सकेचा कुखरा बासे पची सबई जसंग भईयों। बात तरकारी चीश भई सकेचा आमाली अगे नामा दावरा कोईला ठोस्तास पारेरा खाना तताउन। साड़े तीन बजी तीरा खाना खायेका मात्र थियों। इजो बेलुका मोसंग आयेको साथी अस्यांग फस्यांग भर्दे आयरा बनियों। आमी फरकान उपर्छे उताई भारत तीरा। यो गाउने खतराको केंद्र मा रहेचा। तेस बची आमा बाबार दीदियरली आमी लाई तुगाउं छोडना सल्ला आतीनु भय। आमी फेरी तियां बाट दिल्ली पुगिय। दिल्ली मा देरे नेपाली हरुको आवद जावद दिखे रहा तियां बाट बनी आमी औरियाणा राज्य को गुडगाउं भन्नी ठाउं मा पुगिय। तियां DLF कोलोनी को रूप मा ठूलो हाउजिंग भर्खार बनी को थिय। तियां दूयोटा गार मा शुरक्षया गार को रूप मा काम गर न था लिय। खटांका एक जना भूपू गर्खा स्वाईनिक ले हाँ मिलाई तियां जागिर लगाई दिना स्वयक गरी। गुडगाउं ठूलो स्वार थिय। मेरो जागिर गराईसी शुरक्षया गार को भई को उनाले। टेलिपोन, रेडियो, टीबी सबय महिले उपवयोग गर्ना पाऊं थिं। नेपाल को समचार दिनाउं चाक देर सुन थिं। नेपाल मा सांती प्रकिरिया थाली ओरे, बनने गाईगुई शुनी न थाले। तेती खेर सम्मा मठे गई थी। तेस पजी मेरो दिमाग मा अपराद ले जन मलियो। महिले अनुमान गरें अब नेपाल मा क्रांती को नाम मा चलेको असांत आंदोलन समापत होने चा। नेपाल मा बाबा को नाम मा भय को जग़ा समझिदा मन मा लोप पलायो। तेसको चानुनी पाट भुजी। basi तो जग़ा मेरो नाम माउने अनुमान करें। चो जंगा करण구ुन मुल्य को त्यू। महले बाबालाई नी मारने यौजना पनाएं। दिल्ले गउरा भाडा का साफपर्लाई यौजना बताएं। तिनि हरोले मारने का लागी रकम कबली। महले दिन। भाड़ा का साप सुटर हरूली मोरं गईरा बाबा लाय मारी भाबा गो हत्या संग संगे जसो नेपाल मा सांति प्रकिर तुंगो मा पुग्यू एक दसक बंदा लामु समय सम्मको असांती समाप्त भयू। मोरंग नेपाल मा बाबा को हत्या पशी प्राइले लाम अनु संदान गरिव। केई पता लगाऊना सके नचा आमाले आत्मार्त्या गर्नु भयचा। दोई दीदी हरूले इनर्वा का बुड़ा थारोर संग विवाग गरिर गए चन। मा बर्च दिन पचे नेपाल मोरंग आएं। समाज का लागी देखाउन का लागी बुबा आमा को काज किरिया पनी करीं। मा एक लो थीं। यही समय पसी तौल तिन नम्मर पजार के एक जना केटी संग विवाग गरिं। विवापस्तात मैले राजगाट को जग्गा बेचिं। यानी विराट चोको जग्गा पनी हाउजिंको काम गर्नी समवलाई 5 करोड मा बेचिं। आजकाल मैले यां काठमंडू को विशालनगर मा घर मनायर बसेको चू। भाड़ा पनी राम्रई आऊँच। मेरो चोरा चोरी श्रीमती कस्चेला यो गोप्य कुरा था चाईन। दिन भारी मा आशी खुशियता उती गोम चू। रमाऊँचू। तरह राती बने पटकाई नीद्रा लागदाई लागदाई न। नीद्रा लागी हाले पनी आमा बाबाले सपनमा आयरा कालेत महिले किनतेशो गरिश मन्नौंच। एत्ती खेर मपस्चा तापको ज्वाला मा चू। गुरु मलाई सांती दिलाई दिनू परिव। एसरी उसले कानी सुनाऊच। जोती शी अवस्य सांती मिलने चा तपाई डुक काउनोस। जस्चरी वाईपने गुरु मलाई मुक्ती दिलाई दिनू होस। जोती शी एसो गर्नोस पलानो गते सोंबार गरशांती गर्नों परच। इस सामन ली राउन होला सुचि दिराई बिक्रम हष। जोती शी गर्सांती गर्न रमंत्रविषय गर्न 1,500,000 रुप्या लागें लागें लिक्रम हष। जोती शी पनी अन्यकाम्मा लागे चन। वसंते गुप्ति कोठा बाट निश्कन चा, आजगो शेवा ग्राई पहिले आउने भंदा बड़ी अफ्रादी चा वसंते महसुस गर्चा जोतिसी बाबाले पहिशा बड़ी लेरा ग्रशांती गरी दिने कुरा गरे कोले वसंते को मनमा चीशो पहस्चा तो दिन जोतिसी बाबा प्रति पनी संका गर्चा एक मनली और को मनली आफ़े सम्माली चा अंक दस दिन प्रति दिन बशंते समाज का नया नया घटनारू थापवाँ दे जान्चा पड़ेर बंदा पनी पड़ेर धेरे जानींच बने जें उसले धेरे कुराको ज्यान पाई रहेकोंच उ कलेज को पड़ाई लाई पनी उत्तिके महत्तो दिन च अपना साथी भाई संगा पनी तारकीक बहस चलाउंच अरे कुराकु गई इरो अध्यन गर्णी बानी को विकाच उसमा हुद़ए गई को हुँँच। यथा जोतिस केंद्रमा आओने सेवा गराई को सम्पर्ग बाट उसमा व्यभारी ज्यान पनी बढदए गई को हुँच। प्राय जोतिस केंद्रमा मांचेरू आई रहांचन। इ मांचेरू आपन भविशेर नाओने भन्दा पनी आपने जीवन को भगाई का कारण। उत्पन भईको तनावर असांती दूर गर्नका लागी। जोतिस केंद्रमा आऊचन। जोतिसी अरिनारन कर्मकांड गर्नी यानी पुरोईत काम गर्नी मांचे पनी हुँचन। उन्हेरको जोतिसी प्रति पूर्ण विश्वास हुँच। ते विश्वास को कारणने जोतिसी केंद्रमा सेवा ग्राय आएका हुँचन। फेरे अरको दिन अरको एक सेवा ग्राई आऊंचन, जोतिसी बाबारी वसंतेला संकेत गर्चन, वसंते गुप्ति कोठामा बसी सुन्ने काम गर्चन, जोतिसी रा सेवा ग्राई बीच संबाद सुरू होंचन, सेवा ग्राई गुरु दर्शन, जोतिसी दर्शन, सेवा जोतिशी तपाई को भीगत को जीवन को कर्मकांड को इतियांस खुलस्त बताउन होश्च जश्को कारण गरसांधिगर्न सजिल होने छवागराई हस गुरू उनत मा पापी हूँ मा पस्चाताप पनी गरी रहेको चू तरापनी बासनु परेको चा बास्ताप पनी मन भाध बती पोली रहन चा तेई भईर उपाई खोशना आएको अब मा मेरु मन आत्मा पस्चाताप को आगों मा जलनु को तथे राक्ड़ाचू मेर घर प्युठान जिल्ला मा थियू, मेर जन्म तेंग वेवटा गाउं मा फईको, दुर्गम पाडी गाउं को जन्जिवन निक्के कोस्ट कर हुँच नहीं तियां ठूला कलकारखाना पनी थिये नन, व्यपार व्यवसाय का नाम मा किरना पसल, आउसदी पसल, कपड़ा पसल, भानाकुणा पसल औनी सामन्ने होटल हर हुनती, म सानु बाटे केई ने केई नहीं काम गर्नु पर सबनी स्वचाई राखनी यू बाट थियें केदबारी को काम बाट देरे आमदानी होदै न थियो, मैले प्यूठान सदर मुकाम छेओ मेयोटा गेस्थाऊस राखें, जुन सदर मुकाम बाटा केई जूरी भाईपनी मान्चे को आउजाओ गरनी चोबाटो छेओ मा थियो मुलुक मा व्यवस्ता परिवत्तन का नाम मा आंजोलन उग्र रूप मा चलिंग रहे को थियो, मेरो गेस्थाऊस मा बाशन मान्चेरो आई रहन थि, को किना काम बाट आएको मा खासे शोदनक कोशिस गर दी न थि, जसले जे नाम टिपायो मा रजिस्टर मा तेई टिप थि उन्हें हरुले प्राये छोट करी नाम टिपायो थे, केई पर सदर मो काम थियो, तियां आर्मी प्रायरी को आवा जाद बाकलो हुन थियो, तरत तिनी हरुले प्राये मेरो गेस्थाऊस मा चास्व रागवई न थि, एक दिन मेरो गेस्थाऊस मा बेलो का आठ बजे तिरा आर्जाना मांचे को सम्मो आयो, राम्रो बोली चाली गरे, कोठा बुग गरे, खाना पकाउन पनी लगाये, आमी गेस्थाऊस ब्योस आयलाई, आर्जाना को सम्मो एक के पटकाउदा, एक दमे खोशी लागयो, कता कती आंदोलन कारी हुन, रपचेई पची प्रारी पनी चनकी भननी डोर मन मां रई रय, आर्जाना मद्दे दुईजाना केटी मांचे थी, चारोटा कोठा बुग गरे, सबही ले ठुल्ठूला जोला बोके का थी, उनता पहाडी बाटो मां यात्रा गर्दा सबही का भारी निक्के होन चन नहीं। आमी पईशा हपता दिन पची संब को तिरेर जान्चों, सामान यही राकी दिनों पची आयर लान्चों भने, आमी बेवसाग्या लागी तो पनी राम्रई लाग्यों, उनिहरू दिन भर सुते, बेलू का खाना खायर गए, जाने बेलामा सबैले हासेर गए को देखे का थी उनिहरू का बारेमा खोजी निति केई गरेनों, अबता दिन बित्यों, unischar Giral आयरन यही पची आवलन भने, ठानी ऊत्तर, उनिहरू आयरन, दोस दिन भितै पची देरे कुरा सम्झन अथालें, तियसंपची पणी नाय पची गेस्थाउस का कोठा सनदे खाले राक्नों पनी भाई न उनियरु का जोला जुन चार कोठा मा थिये एवटे में राखेर ड्रोका बंद गरी दियों। आमीले अमरो बेवसाय निरंतर चलाई रहयों एवडा कोठा बराबर को ब्यापार गाटा थियों। उनियरु आय पजी सवय कुरा राखोंला वन्ने सोचियों। दीन वित्ते गए देश मा अंदोलन का गटनारू गटे को रेडियो मा बारम बार समचर आई रहनती। तीनियरु याथा अंदोलन कारी तिये याथा सुरक्षा कर्मी को के रहन नितियों। अन्योल मा थियों। अन्योल मा थियों। सेता थाईली मा बाईर नाम लेखेको लाचा लागेको कत्तियों कत्ति थियों। याथा थाईली खोले रहेरियों। याथा नोगेडी थियों। अन्योल मा थियों। आमरो दय निकी गोल माल हुना थालियों। जाँ समस्या तियां उपाई। बड़ावुडी हरुका तेरे पटक मैले सुने का इक कुरा थियों। मो समस्या को समधान खोशना लागें। मैले निक्के दिन लगायरा गटना को पास्तविक्तपत लगाएं। आमरो ओटल मा बसना आयका ती मांचे वरु आंदोलन कारी रहे चन। तीनी हरुली उताई को बैंक लुटेरा आयका रहे चन। गाउंका सबयी मांचे वरुली शुरक्षया का लागी आपुसंग भईको सुन्चादी बैंक मा राखी के रीन पनी लेका रहे चन। करोणों को सुन्चादी र करोणों रोकम उनियरुली बैंक लुटेरा भागी हामरो होटल गेस्थाऊस मा आयी बास वसे खाराये चन। आमरो मा ती सामन राखे र फेरी दुई जिल्ला उता औरको बैंक लुटना गय का रहे चन। उनियरू उता बैंक लुटना जानादा सुरक्षया कर्मी को घेरा बंदिमा परी मारी चन। शुरक्षया कर्मीले मानवधिकार को उलंगन गरियो अपराद गरियो वन्ने समजार फ्रिजा उसन बने र ती मरे का लास अरू खाल्डो खनेरा गाडी दियेचन। गटना खास्य बाहिरे आये चन। वोटल गया स्टाउस पनी संपर्ग का ठुला इस्तान होंते तो बेला। मैले धेरे शुत्र प्रयोग करी तो घटना को वास्त विक्ता पुझी। सत्य ता पनी त्य ही राये चा। ती सवय सुन्चादेर राकम लेवने मारिये। अब तो संपती को भगादिकार मिर होने अवस्ता आयो। एक सामन्ने व्यवसाहिलाये ती तो ठूलो धन्संपती को व्यवस्ता पन गरना पनी बहुत कठिन थियो। मैले एक मनली तो सवय धन्संपती शुरक्षा गर्मिलाज धिने सम्मको कुरापनी सोस्न भ्याएं। तरा मन पूर्ण रूपले मान्दै मानिना। धन देखे बची मादेपको पनी तिन नेत्र बने जएं। मलाई पनी लोग पलायो। तो सम्होले देश का कतिवड़ा बैंक लुटे को पईशा बनन सक दीना। रखम ठूले थियो। सुन्चादी का पोकापनी बहुत है। गेस्ता उसको इस्टोर कोठामाती सवय सामन सुरचित राकेर केई समय का लागी दांग जरी। तर आई मा धेर जगा की नेगोर महल बनाएको सपना देही। तर तो सपना धेर बेर्शम मा सम्जन मन लागे न। धेर जगा किन्ने वित्ति के कसे को नजरम परी हली न्तिय। सुरचित बविशे सुरचित हो दई नतिय। दांग मा एक दिन बसे रा काटमंडो गई। मती सवे सामन सल्टाए रा आनंदले जीवन जीवन चानती। तिस्ते उपाई को खोजी मा थी। सम्योग बनोवा मेरो भागे बल्य। ठोमेल को जयाठा बनने ठाउं मा यूटा ठेकेदार भेटिय। जसले आर्मी प्रहरिला रासन सप्लाई गर्द रहे चा। वो विश्वासीलो जस्तो पने लाग्यो। पुरा गर्दाई जादा आर्मी पुली संगर आम्रो संबंद पनी रहे को था पाएं। उसंग मैले मेरो अवस्ता बताएं। तो पाञ्यों मेले मेरो पुरानो गहरम लागेर प्लास्टिक ले नव 10 पतक भानी नव अपरने ठाओं मा थीन को ठूल वाक्सा वित्रहाले रहे तो भाक्सा पनी प्लास्टिक ले ढारी देको थी। तो बताएं ना में सुन चाधि का बारे मा बताएं। योकुरा प्यूठान मा तीन जनालाई था चा तपाई शाए चार जनालाई था उने भो बेचना सके चार भाग बराहाबर गर्नों पर्च बने। तो ठेके दारले बनियो, सबही सहजे बेजनाता सके दाइना तर सुन बेपारीला बजार मुल्ये को सत्तरी प्रतिशातम बेजना सकें चा जाठा लियाऊन अपने शकने आईश्य दूसको राये चा मुझका गाड़ी अरुयता हुता हीडी रनी आर्मी प्रारीका सामन बोकने भाईकोली उसले केपट गरेर प्युठान बाट सुन चादी लियाएरा जाठामा सस्ते मा बेच्यो मुझका गरेर शुरु में कते गड़वड़ी यू ससले घ्रुड़ी हो एक नम्मडी काम मागड़वदी होला तर भी नम्मडी काम मागड़वड़ी होला तर दोेनम्म Ci Caudhe ती सभई सुन चांदी तो ठेके दाले सहजे बेच्यों, मलाय उसली तीन करोड दियो रभन्यों, यती नहीं हो तपय अरुको भाग, उसली कती राख्यों मलाय धाब है नौ ती आंदोलन कारी अरुले कती ओड़ा भाइंग को सुन लुटे का थिये, तो तो मलाय धाब है नौ तर तो समय मां गाव मां कस्ता हिली पनी घार मां सुन चांदी राख दई न थी, पार्तिर सवे लावरे नी अरुडे सुरक्षया का लागे गहाना भाइंग में राख थी, महले तो पईशाले कार्षमांडु को विशाल नगर पननी ठाव मां घार किनी, तो चेत्र मां आर् समय समय मां उता प्युठान श्रिमती संगाफोन को मांदें बाट संपर्ग में थी, महले विशालना गर्मा कीने को बहर तीन तला को थी, आदर रोपनी को कंपाउंड स्वेद को घर जगा थी, दुई तला भाडा मला गाएं, तेस पचे प्युठान गाएं, उता प्युठ स्रिमती को मना सांत भाइको रहले, यो घटना मेरी स्रिमती रा मलाई मात्र था, था तियो, चोड़ो सानए भाईको ले उस ले था पाएगो थे न, आमा बाबा भाई और उच्टे घर मा भाइ बौस्टे था उने कुरे भाई न, स्रिमती ले मलाई, इस आरा भीषाला ले टेंशन पनी दिन थिन तेई टेंशन को बीच मा बनी तू गाड एर राके को पईशा अली-अली गरेर जिगदे दांग रे नेपाल गंज मा घड़े रीकिनी तेश पची आमीली त्यांको गेस्थाउस बंद गरियू और गाउं को घार मा बस न थालेूं मा दांग नेपाल ग करना थालें तेश पचार मैं ले शारेंद्र पूर्वाग भीरमा लेर गएं उनले छोरालाई पनी शंगे लेर गएं मैं ले भीरमा पुगे पची उनलाई 100 मीटर को खोल्षो जस्त मा तौला हुत्याई दियें जयां बासने संभाबनानाने थिये ना तेश पची मेरो अबोद लाग चोरो अबोद रमाय लाग दोत थियो तरह भोली को संभावित अबस्ता को अनुमान गरी चोरालाई पनी टीपे रहुत्याई ती तेश पची अल्ला खालागर दे आमा बासने मुल घरमा गएं आमा चोरा भीर बात चिपले रह लड़े भनी भने ठाउं बता गाउन ले अरूले गाउन हरू अनी आफंत हरू का नजर मा विचारा भाई को थी मेरो आत्माले चाहें मलाई अपरादी भनी रह को थीओ जीवन को कुर कुन ले खांतले मलाई ये शरी गलत मार्गमा हीडायो येवता गल्ती छिपाउन हजार गल्ती गर्ण पर शबने जस आण सायद आउन नसकने पनी हना सक्चू समयले मलाई कुन दिशामा लगेर चाडी दिन चा उस्ते परे ये जन्म कोईत पनी भोगनु परनी हना सक्चू तर समयले कुनेही बादा करे नमा दांग बाट काट्मांड आए मार्गमा मेरू गहर संदए थियो मा गहर मा गयर बसें केई दिन उदास बनी रहें बहर भीत्रही देरे समय बसें समय बित्रही गयो येई साथी अरुपनी बंदै कई, मैं ले साथी अरु रचिमे की हरु लाई कटना करम बताउने मिलने जती बताई केई समय पजी काठवांडों मुल पानी की पुड़ा सहीनी की छोरी संगा जोस्तर विवा करी आज गाल टंगाल मा मैं ले रेस्टूरेंट खोलेगो चू अली वियाईपी ग्राखाऊंचन बेलुका अवेर समचुश्क लिदे आप पासमा गफिंचन बिंदास तरिकाले हास्चन मेरो नया श्रिमती तर्फवाट पनी छोरा चोरी जन्मे काचन श्रिमतीले मालाई काम मा सगाऊंचिन रमाउन खोचिन तर मेरो मन कईले रमाउन सकेना म ती मेरा ग्राकला हेरेर रमाउनेत गर्चू तर प्रयास्त गर्चू तर भित्रे देखी सक्दीना मलाई नियावरी मारी पच्चुतो को आवस्ता भाईको चा गुरु मैरो मन को जलन सान्त पारी दिनू परिव जोतिसी अव ग्राशांती करना पर ठीक हुने चा चिंत नलिनो सेवागराई ह सावसाती करना पर ठीक हुनेचा चिन्त नलिनो अपराधी आयको देखचा, जो तीसी वाबाले सामन्य वेवार गरी को देखदा चित्त नगुजी को हूँ, उसको मन मा तरंग छोटचा ननी आफ़ाई शिलाऊंचन, माती बांचा मा जांचा, केई खाना हांचा, बांचे आंटी संग कुरा गर्चा, आमा माती छोत्म देखचा, तर केई शुद्धाई ना, बसंते समय विद्धाई जादा, केई दार्शनिक पनी बन्न खोच्चा, बेक्तीर परिवार नी परिवार समास का बारे मा चिंतन करना थाल्चा, जीवन बनी को दल्दल हो, निक्के गईरो वास दस्त लाग्चा, तर तेही दल्दल क बीच मा पनी कमल फुल नुपर्चा बन्नी सोचाई राखचा, कर्म अनुशार को फाल भुजे को लिव कर्म लाई जोड दिन छा, आज सम्मा जोते सी व्यादा संग, उसको केई पनी फरक मत चाई न, तर कुने कुने संदर्वमा उसको चित्त नभुजे का अवस्ता हंचा अंक एघार, समय निरंतर आपनो गती मां चली रहको अंचा, समय एश्तो कुरा हो, न यो कसे लाई कुर्चा, न कसे लाई मसंगे आई जवन्चा, जसले समय लाई चिन्छा, उसमय संगे आफोलाई हेडाउने कोशिश गार्चा, जसले समय लाई चिन्दैना, उसमय पछी पशुतो मानेर बसनु परेको होंचा, गाउबाटर आएको बसंते मां समय प्रती को भुजाई, प्रश्ट चा, उसमय को भरपूर उपयोग गर्चा, जोति स्केंद्र मां बसेर उसले विविन्न तरिकाले ज्यान आर्जन गरी रहेको होंचा, एका तिरा क्यांपोस को मार् आद्यात में ज्यान रखे, व्यावस्तापन संबंधे ज्यान को पनी बिकास भई रहेको होंचा, तियां आउने मान्चे और संगतवाटर देशको राजनिति अनि विश्चो को राजनिति को बारे मों पनी भरपूर जानकारी ली रहेकोंचा, उसमा ज्यान प्रतीको भोक ग्राम्ब्र भैकोली तेशको खोजी मां सदैने तरलेन हुँच शुरुमां पांस्तर बाट आउदा पसंते जस्तो थियो तेशको तुलनामा संयों गुना परिपक्क भई सकेको छुँ आपलाई भाग्यमानी सम्जन्च तिने की उसले पांस्तर देखी काटमंडु सम्मको आ अंदर लावती रखनाल अंकल ले उसको जीवन को यात्रामा सोयोगी मद्वदगार को भुमिका निर्वा गरेका चन मने जो तिस बाबा मुख्य उद्दार करता बने का चन बसंते आजगा दीन मा धेरे कुरा भूजन शकने भई सकेको चा किये गलत के सही उसज़े पईचान गरना शकने हुनु का साथ है देखने विद्दिके तेशको प्रविर्ती अनुमान गरना सकने भई को चा उसलि त्याओने सेवा गरायी को मात्र विचार गरेको चाहीन आ जो तिस बाबा के उदाह जस्त हुने गरेको उसले पाउंदे गएको छा जोतिसी बाबा पनी बेला बेला मा अतास बनने गरेको उसले देखेको छा बाबा आमा बाट उसले माया बने भरकूर पाईको छा आफ नहीं छोरा चरीले पाउने माया उसले पाई रहेको छा बसंति त्यां आये बसंतिने लेपाएकोछईन उसले बाबा आमा प्रतीको शेवा भाव मा कमी हुनी हो काद्येको छाईन बनेऊ त कुमा आउनी अपरादी बेक्ती प्रती को सामन्ने विभार बाट तेश प्रकार को भाब बेक्त भाईको हन्च इसबई अवस्था को अनुभूती उसले गर्च तरकेई भन्न रदेख्त गर्ण सक्देना जोतिसी बाबाले बन्ने गर्ण होन्च बाबु तक ज्यानी बन्नुपर छ तो बाट धेरे ले धेरे कुराश गरेका चन। आमरो समाज पनी पतन हुना खोजे जस्तो च तेश को पनी तो इले नहीं रख्ष्या गर्णु परेको च तो लाई जीवन र जगत को अध्यन कराउन अरको दिन फेरी जोतिसी बाबाले बसंतेला गुपति कोठामा बसेरा सुन्न संकेत गर्चन। प्राई संपर्ण मांचे मात्र जोतिस केंद्रमा सेवा लीन आउते तिने रू महंगो गाड़ी चड़ेर आउते बने कोहीले काई सामन्य मांचे पईदले सेवा लीन पने जोतिस केंद्रमा आये का मद्दी भ्याई प्योई मद्य को बनी केई को कहानी सुन्नू परनी होच जसको सुन्नू परनी होच जोतिसी बाबा बीच को शंबाथ प्रारम्ब होंच टम्बर जीबन भरको अपटि राजनेती गरी आये का होच었다 गुरु दर्शन जोतिसी दर्शन अनि क्ये सता खबर गुरु राम्रो भहिंजे लेता आउन भ्याईये न जब मनमा असांति को ज्वाला दन की न थालियो तब गुरुजी को समझना भयो आपने बीगत का कर्म को कारण मन जलेको छ यो जलेको मन भोके रहेंड अपनी गार होत जीबन को उतरादा चरन मा सांतिले बांशन मन जलेको जीबन भर अपरात को कर्म गरेकाले अईले गार भही रहे चा जोतिसी चिंता न लिनोस तपाय कसरी आवस्तामा पोग्ण भयो तो शुरु दहीने खुलस्तर आखे दिनोस मतलब आपनो जीबन कहानी बताई दिनोस रम जान थाली ते बेला गाउं मा राजनिती को हावा चलियू आज बंदा 45 बर्च अगाडी को कुरा हो नमुना पाटी का मांचे अरु गाउं पस्न थाली विवस्ता विरुद्ध का गतिविदी संचालन गर्थी किसान मुक्ती का मीठा कुरा गर्थी राज्य को संपधि माती जनता को अधिकार होनु परचर होन्च बंदे कुरा गर्थी। मह युवा अवस्ता को मांचे ओला तनी बनी उनिहरु को प्रवाब मा परी। मला इनमुना पाटी को सतस्यता दिलाए। मह केई समय सामन्य कारे करता बनी। तेस पचे गाउं पाटी कमीटी में राखी। आर आत्मा नमुना पाटी को मीटिंग बस्तिय। मह प्राय हरेक मीटिंग मा सामेल होन्तिय। दिन मा जनता को बीच मा गईरा राम्रो राम्रो काम गरिंतिय। जाली सोशकरू को भंडा फोर गरिंतिय। नमुना पाटी स्तापित हो देगय। गाउं का जाली फटा सामन्तलाई नमुना पाटी ले कारवाई गर्नी निति अगी शार्यों गाउमा अनी जिल्लामा नमुना पाटी को दबदबा होदै कयों हम्रो जिल्ला को अवस्ता तेस्तो थियो तेस्ते अवस्ता अन्य जिल्लामा पनी बंदै कयों पाटी का नेता रूली पाटी को नाम्मा उठाएको पैसाली अन्यत्र गईर जग्गा किन्न थाले को सुन्न थालें पाटी को नाम्मा वेवस्तित रूपली जनता ठगनी वेवस्तित गीरो नमुना पाटी ने होकी जस्तो लागना थालियो तर तेई बेला मलाई जिल्ला को निर्तितो मा लगियो नमुना पाटी को जिल्ला निर्तितो मा पुगे संगे धेरे कुरा था पाईं पाटी नेर्तितो को गुप्य रूपले जिल्ला का तस्कार फट अप्राऋ देजाली बेग्तियर संग गुप्ति हेम्चिम्खोद रहेचा उन्हेन वर्बाटमपई पाई पाइचा जान रक्सि गाग्राईचा भागँ गुप्य रूपले खाना पाईचा जिल्ला नेर्थितो ले बिविन्ना ठाओं मा योण सुखा लीना पनी ध्याउदो रहेचा। पाटी के नेर्थितो मा बलिया बलिया केट हारू पालेर हातं कमचाऊनेर अदेश को समधान गरना पाटी जाना दो रहेचा। मा सोयम्ती कर महरूमा तान ही दे गईन। राज्यले अगी सारे का योजनामा पाटी ले बिरोद गरत्य। सायद राज्यसंग पनी सिमीद बजेट होंती वला। आमी बांकी जन्ताला उचालेर भड़काऊंत्य। आमीला केंडरा लेतेशो गरना निर्देशन दिन्त्य। असल मांचेले असल नियत का साथ संगठन गरना बहुत गार होते रहेचा। इमांदर मांचे संग जन्ता पनी नटेन। केई ठाउमा केई पटक पार्टिली सोशकलाय मृत्तु दंड समेत्धीन संकीने योजना अपुष्ट रूपले फिजाऊंत्य। तेस पसी चंदा संकलन बड़ी नहीं हुंत्य। कार्टिको नाममा पनी बाठा टाठा नेतारुली आमदानी राम्रै गरन भ्याईय। समयमा नजेक ठी। केई केटाहरू मैंले छुटे फाले को ठी। तिनी अरोलाई ठेकेदार को अगीपसी लागने व्यवस्ता गरेको ठी। ठेकेदार पनी मेराई मान्ची मैले ठेकापटा कबजागरेरा, मेरे ठेकेदारलाय निर्मान का काम जिम्मा दिन ठी। काम अती कमशल गरे रा पैशा हमी राख थे हों, प्रती ठाउं का पूलरू काम सकी को केई समय मा भतकिन थे, भाट्डो को पीचपनी तेश थे, गरे को केई समय उस्ता को उस्ते, आमरो गुरुप ले निर्मान गरे का भावन केई समय मा ने पानी चुईरा बिजो खुंती, आम्रो पाटी बल्यों होदाई कोले तीस सबय आवाज लाए हमी दबाउं थियूं। समय भीत्ते जादा माँ पाटी को केंजर नेर्थितों माई पुगें। शुरुमा मा ठेक ठीक है भाई पनी नेर्थितों को चाकड़ी करना राम्रो संग जाने को थियूं। तेसकाई परिणाम सरुपमा केंजर नेर्थितों मा आई पुगें। पाटी को केंजर नेर्थितों मा आई पुगें संगे था भयो कि पाटी नेतारु को जिबन तो बहुत बिलाशी होदो रहेचा। राष्टेर अंतराष्ट्य तोस्कार माफिय लगायतले आर्तिक स्वयक गरेर पाटी कपजा गर्दा रहेचन। आमरो पाटी बनी पटक पटक सरकार्म गयो। नेता हरुले गर्न हुने बंदा गर्न नहुने काम बढ़ी गरेर रकम असुल्दा रहेचन। कोई कोई सीधा सादा केंजे नेतालाई पाटी को मीटिंग माने अफ्ठ्यारो पारेर निकालदा रहेचन। मचुप चाप, मुख्य निर्तितोको मतियार बन्तिं। कती पटक पाटी सरकार्म पुगयो। कती पटक प्रति पक्षे बन्यो। हरेच पल्ट देश लाई घातुने काम गरी। वेक्ती गद राम्र फाइदा होंतिय। उनिहरु लाई मलाई पनी भागमा राम्रे आउंतिय। पाटी का निताले बस्टचार गरीर अकुच संपति कमाउंति। आमी उनिहर को धाक्छोब गर्थू। राष्टे संदी संधी सम्झोता गर्दा माफ्यागो, मार्फतται, देश लाई घातुने संधी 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 शंधा माँ स्वै गर्थू। आमी तो देश हित्का लागी हो बने रा बचाओ गर्थू। पाटी नेर्थी तोले साहथ पाना मा हामीलाई सहचाप गर न लाऊँ थी दरको बातवरण पनी स्रेजनागर थे रा पाटी हित को लागी अनी देस हित का लागी भंथी आमी पाटी कारेकाता भाईकोली उनिहरूली बने जशरी कती पल्टा साद पाना मा सैचाप गर्ना विवास हुन्थेूं एक पटक मुपनी गोप्य मीटिंग मा मुखे नेर्तितो संगा पुगें मुएली नचीने को मानचे अरू बड़ी थी उनिहर ले आमरो पाटी नेर्तितोला अपमान पुर्वक बेवार गरी काम कीना गर्ना सके नो भने रथरका आये पनी ओईसा लाने विलामा लाने ओईले नोटेर ने इस्ते इस्ते सब्दमा धमक्याए भासा उनिहरूली गएर नेपाली प्रयोग गरेका थी तर तेतिको भासा मरामरो संगा भुजदती आमराई पाटी जसरी नेपाल का सबई पाटी का नेता अरू माथी जाली तसकर्ण माफिया को लगानी रहे को अरू पाटी का साथी अरूली भने को बारंबार सुन्थे पनी आम्रा पार्टिको नेर्तितो ले हामी अरुको दस्तकत खाली पानामा बारंबार गरेरा लगने गरेका थिये भनी आलें एक पटक मैं लेवटा पत्र भेटनें आमी सबई दाताले भने जशरी हाम्रा देश का श्रोथ साधन परी चालन गरने छों शिक्ष्यामा पनी दात्री निकायको मन सायलाई सम्भुदन गरने छों तना तनी रार्मेक पद्धतिमा दाताको इच्छा अनुसर का कुरा सुईकार गरने छों पर राष्ट नेती पनी दात्री निकाय को आदे सुन्सा तोय गरने चों एस्ते एस्ते लेखिये को थियो एस्ते अरू धेरे बूदाहरू पनी थि तेही पायनामा हामरो अस्ता शेत रहे चा साने देखी पाटी को नाम मा संगठन गरदे आयो ती सबय गतिविदी राज्य का पक्सेमा रहे न चन। कति पई नजाने रा फट्याई गरियो पती ता परिवंदमा परी राज्य दोहुन गरियो देश प्रती घाट गरेको ले यो बुडिशकाल मा पस्ताता भही रहेको चा आज ये ये श्तो लाग चा किने यो देश लाई सतीले सरापे को देश बनी चा बन्दा हामरा नेताली राज्य का लागी काम गरना नसकने बातवरण बनाएर रहे चा यो उमेर मा आयरा चेत्त खुलियो तर अब यो शरीर मा बोल रा उर्जा चैना वही साथ केई कमाईयो आफने कर्म देखता घीन लागे राऊंचा गुरु मा पस्ताताप को आगो मा जली रहेको चुँ मलाई मन को सांती फरकाई दिनू परियो जीवन बार देश प्रतिक हाथ गरेकोली मा अपरादी हुँ तु मलाई आवास भैको चुछ गुरु केई गरी दिनू परियो जानेर नजानेर इक कर्म हरु गर्नु भैयो अब ग्रशांती करेरा पाप मोचन गर्नु पर्च तेश का लागी चाईने सामगरी को मा लिस्ट लेखी दिन्चु तपाई ती सामान लेरा फलाना गते सोंबार आउनु हला ग्रशांती कर्ने मंत्र अभिशे गर्ने शुल करू एक लाग पत्चास अजार लेरा आउनु हला जामबर दोज जे गरेरा भाय पनी मनमा शांती पईदा गर्य दिनु हला देश बची डमवर्दो जोतिस केंद्र बाट बाईर निकलेर आपनो गंतब्बे तीर लाग्षन जोतिसी हरिनारेन पनी आपना अन्य काम तीर लाग्षन बसंती कुप्ती कोठा बाट बाईर निश्कन्च यस्तो पनी होदो रहे चा भनेर उग गंवीर बन्च अरे गटना क्रम बाट बसंते क्याई ने क्या अठोट निदे कहे को होंच उसको भीत्र भीत्र देश बक्तिर इमान दारिताको भावना बाडी उरली जस्तरी उरली नच आखा चिम्मगर्च सोच मक्त न बन्च अंक बारव दीन हरू बित्ते लंचन जटे जटे दीन हरू बित्ते लंचन तिती तिती अनुभा बसंते मा थपिन दाई जांच रित्तु अनुसार काटमंडो को मोशंपरिवर्तन होदे जान्छा, काटमंडो मांचे आउनेर जानेक्रम सदैने चली रहाँचा, काटमंडो मां धेरे परेटकेस तलपनी रहे खोली साथ समून्द्र पारी बात्र समेथ परेटकरू आउंचन। युनेस्कोले यहांको धेरे ठाउला विश्व संपता सुची मा राखे को पनी छा। बसंते समय मिलायरा आपना बुबारा भायला बेटना पटक-पटक फांस्तर कुएको छा। तर येता जोतिसी हरी नारन का चोरा हरुबने कईले विदेश बाटा फर्किये का चाईना। दुबई चोरा अरुली बिये गरिको खबर अरुने माध्यम बाटा सुने का चना आमा बाबाली। सानई मा आमा बितेरा आमा को मायाओन भब गर्ण न पायको उँ जोतिसी आमा को इस्तने का कारण खुशी लेकुना पशेरा रोन पनी धेहरे पटक भ्यायको छा एसरी बसंती तो गर को परिवार को एक सदस्य बन्न पुएको छा जोतिसी बाब आले पनी ओसला उत्तिके मायालू ब्यभार गरेका चन जोतिस केंड्र लगब कईले खाली हो दईना संदैने भेडवार भही रहे के ओंच त्यांको भेड देखदा पसंते को मनमा एस्तो विचार पनी आउँछ इमांचे अरू किन यां आये का होलन अनी उत्तर पनी ओ आफंई ठम्याऊँच विश्वास लागेर होला बसंती कार्फंडू आये देखिनी जोतिस केंड्र को एमांधार कर्मचारी बनेको छ जोतिसी बाबा को माये पायेको छ त्यांको शेवा प्रणाली प्रतक्षे देखदा उप पूरे नेपाल को अवस्ता कल्पना गर्छा तर पांस्तर को केई गाउर काटमंडू हन्दा अंत नभुजे को ली उसको अनुमान काल्पनिक मार्त्र होंच उसमा देशको भूगल गुम्नेरा मानी शरूको अवस्ता बुजने इच्छा जाकरीत होंच तर त समय उसको सामू आईपुएको छाईना आज फेरे औरको भ्याईपी आउने तीन तेशको संकेत बसंते ले पाईशकेक होंच जो तेशकेंद्रमा ब्याने साड़े 10 बजेतीर महंगो क्रीम रंगो को गाड़ी प्रभेश करच तल खटिये का सुरक्षा कर्मचारी ले प्रभेश कर्णा आउना स्वयक गर्च र ती भ्याईपी माती श्यवाकेंद्रमा जान्चन उनको सवारी चालक बोही तलामाने रएको कोठामा पत्रिका हेरे रबस्च तेश बेला सम्ममा बसंते गुप्ति कोठामा पुगी स्वयक होंच ती आजका भ्याईपी को नाम प जोतिशी बाबार पितामबर जी को बारतला प्रारंब होंच पितामबर जी गुरु दर्शन जोतिशी दर्शन पितामबर जी पितामबर जी गुरु मा जीवनको उत्रार्द चरण मा पुगीं तर एत्ति खेर मा सारे तनाम्मा चु मन ज्यादे असांत चा सपनामा पनी तर थापाऊनों पर्छ तेसको कारण आपुले गरीको बिगत का कर्मको कारण नहीं हुँचन। तपाई आपनों बिगत बथाई दिनों तेस पची ग्रह सांती गरी सांती फिरता लियाऊन शकेंच। पेतामबर्जी, उनत हो रहेचा गुरू, इस सबई मेरा कर्मका कारण हुँच अस्तपनी लाँख्च। आमरा सबई साथे अरुपनी हजुर कैमा धाई रहेको देख्च। ते भईरा गुरू मौ पनी सांती को याचना करते हजुर को सरान माहेको छु। अब मौ मेरो जीवनको कर्मको सार्शंचे प्रस्तूर गर्दचु। आजबंदा 40 पर सा गाडी को कुरू हुँच। मौ इसनातक पासगरे रसिच्चिल भईकु। तेस बेला इसनातक पासगरनु चांचुने कुरा थिये न। थोरे मांचले मात्र इसनातक पासगर्थे। इसनातक पासगरे पची जागिर्मा छिर्ने विचार करें। परिवार जनकु पनी तेस तैस शल्ला आव हयो। तेस बेला लोक्षेवा परिक्षा खुलियो। अधिकेत आमा खुले को जागिर्मा मैले आबेदन करें। पड़ाईमा अब्बलमा सजिले परिक्षा पासगर करना सफल भाई उना तो अईले को जस्तो भीडने पनी धेरे होदाई न थे तेस बेला सरकारी जागिरे अधिकेत होदा निरो फूर्तिने अरकाई थियू तेस पची मैले वर्खारे इस नातक पासगरे की केटी संग विवागरी तेस बेला समाजली नया चर्चागरने पात्र को रूप मा मा देख्येको थे मं सरकेरी जागिर में चेरे पसि शुरु मा pad नालिम किंद्र मार पमा लगायाइत का नया ब्याजी जागिरे भाई तालिम देरा जिल्ला मा पठाई ये को थीment मा पणी सुद्रपस्चिम चgyptरे गो जिल्ला प्रशासन कारे लए को शुर्व मे छिर्दा इमांदारी ताको छाप मौमा परी कुतिय। तर जागिर चिरे संगई पईशा आउने अनेक दूला देखे दा रहे चन। मा जनता का काम गर्द अतिरिक तो पईशा ली न थालें। नहीं हाकिम को पनी रामरी कमाई होतो रहे चो। मज जागिर चिरे को केई बर्ष मानाई चार पांचोटा घड़ेरी जोडना सफल भाई। किने को केई घड़ेरी अरु मेरो नाम मा राकें। तेसपची स्रीमती को नाम मा राकें। पचिकिनेका घडेरी साचवामा सुस्रबा और शाला साली को नाम मा समेद राखें। सरकारी जागीर मा बसेरत कती कमाऊने कती। उठाय को केई पइसा माती सम्मा ठेलदात जेगारे पनी हुनी। मह जस्ते अरूले पनी कती कमाय कमाय। मह संग जागिर को अनभा प्रशासन लेखा रायर सो बंचार लगाय सबई छेत्र को रहे कुछ जुन छेत्र मा पठाय पनी खाने मुखला जुगाली छेक दैना बनी जस्तो भयो माला माल मेरे जागिर को कमाई बाटा स्रीमती बनी बिलाशी बनी एन नका लागी गाडी किनी गार मा काम गरन लाई सोयगी कामदार राखें आम रहसे देका एक चुलियो मेरो दुए साला औनी एक साली मेरो कमाई को पईशाबाट पढ़ नका लागी जर्मनी गए एती सम्मा को कमाई मो अधिक्तवा को हाकिम होदही गरना भ्याइं मो काम गरदही जादा उपस्चित आओं मा पनी पूगें उपसचिताव मा पुगे पसिता देरे ठाओ मा मुखे आकिम बनना पुगें शिडियो को रूप में जिल्ला जिल्ला मा पुगता अतिरिक्त कमाई अत्यादिक हुदू रहे चा जिल्ला को प्रहरी प्रमुख्र शिडियो मिल्दाता जे गरिपनी हुने भयो एक की सिमले राजा स्वरने आपला समझन भ्याई तराईको जिल्ला मा नकली नागरिकता भणे को मुद्धा बल्जिदार पत्र पत्रिका मा छैप छैपती आओदा नर्माई लो अनभूति समीत गार्न भ्याई त्येस पची मा सिवा परिवर्तन गरी राजास्शो सिवा मा गई राज़ शेवाँ बस्तात डुकुति माथी बसे जस्तो होना थाले। पैसा नार्थेता कती कमाएं मलाई समेत मतलब होन न थियो। उबेला कार्षमांडों मा दोरी सांस धेरे थिये, आमी पनी दोरी प्राय जाने गर थियो। आमी मातेरा निकलांदा दोरी को गाड समेत ले डोरियाउनी बानामा मेरो गोजी को पैसा मत जाले जहकन ब्याउं थियो। तरह बज्ज्याले मालाई गाडी मा लगे रजाय हाली दिन थिय। तेस बेला सम्ममा मेरो जेठो छोराले इसना तक तको पड़ाय पूरा गरी उच्च सिक्षा पढ़ना अस्टेलिया गयो। उगएको दुई बर्षा पची सानो छोरा पढ़ना के लागी जापान गयो। परिवार मा फेरी हामी दुई बुडाबडी मात्र भयू। चिप्यको उमेर मा आमरो हनीमुन यात्रा फेरी चालू भय। पईशा भय पची बाहिर का केटी पनी लाइन लागनी। आपनी अपिस मा मैला इस्टाप पनी धेरे भोग गरियो। पत्रकार मुर्दार हरुली भनी बेला बेला मा आयर परसाद ली रहन्ती। उपसाचिप को जागिर मा तो नितिकाद नेनाई गरेर पनी आमदानी बली होंदो रहेचा। तो बेला मलाय लागत्यों संसार मा सबई भन्दा बड़ी आमदानी होने र धनी देश नेपाल नहीं हो। उपसाचिप तावमा बनी जत्ता भावी पैशालीन नमिल्दो रहेचा। संतुलन बहुत मिलाउनु परनी तर कमाई भनी जण मोटो। मुर्दाई जादा साचिप तावमा बड़ुआ भाईं। तो बेला बनी बाईरी मान्चे संग डील होना थाल्यो। आपना कारेलाईर मंत्रलाई का गोपे सुचनाहरू अरू मान्चे अरूलाई निदापनी मनग्य आमधानी होनी। कमाई होना थाले पचित जत्ता तते बाटा कमाई होतो रहेचा। मुर्दा साचिप बनी देखिने। मा संग लुकाऊन, छिपाऊन, गाडन, उडाऊन, पुग्ने पईशा भाई पची। समाज मा इज्जतीलो मैंचे बनन किताब लेखेर दार्शनिक संम्म बनन भ्याई। मंत्रीहरू को प्यारो बंदा मा जागिर को अंतीम छ्याण मा सचिप बनन भ्याई। मा सचिप भाई पचित अन्य निकायले समेत मोटो तलब मलाई दिन थे। मेरे खमाईको पईशाले जर्मनीमा मेरा साला साली ठुला उद्योगपती बनी। जेटो छोरो पनी अस्सेलेमा सुचना प्रविदीर होटल लाइन को ठूलो लगानी करता बनीको छ। कान्चो छोरोले जापनमा उत्तिके प्रगती करेको छ। समय वित्ते गयो मेरा सासु ससुरा विते। मैले सासुरा ससुरा को नाममा जोडेको संपती मेरो नाममा आऊना सकेना। जर्मनीमा रेका साला साली हरु पनी मा संग संपर्ग गर देना। उनिहरू संग भयको पैशा मैंले लिना सकीना। उनिहरू मा बाटै ताड़ा भय। दोबै छोरारू ले उताके गेटी बिवा गरी। उनिहरू नेपाल आउंदैनन। मा संग छोरारू समेत संपर्गमा छैनन। मा सचे बाटा अवगास भयको केई समय पची। उक्तियार ले मलाय पिछा गरेऊ। नराम्रा खबर अखबार मा आय। मेरी श्रीमाती ले भनी अत्ती माया गरनी। उक्तियार पची लागेरा तथा नाम समचराउंदा श्रीमाती पीडाले गलिन। र रोगले चापे र मरिन। मनिता अन्त एकलो भयें। गुडेशकाल मा एकलो भयेरा बास्न पनी खाहा सजीलो रहे चरा। न पानी ततायले दिने कोई होंच न कुरासुन्य। जीबन एक दमे निराश पयो। छार शिमेगीले कईले काई स्वयक गर्थी। तर पनी संदी संबाव थिये न। मैं लिए जीबन को अंतीम समय मा एक अधवाई से मैला विवाग गरें। तेश पचि केई शुख का दिना आउचन की भनेरा अनुमान करें। आसा करें। विए गरेकू केई दिन पचि उनले पनी किच-किच गर्न थालीं। एक बर सपगे पचि मुद्धा हाली संबंद विचेत करें। मैं संबाई को केई संपति पनी लेर गएं। आज मा नितांत एकलोचु। मा सानु हुदा। खेलेका, डूलेका, डाडा, काणा, हरूर गाउपस्तेरु जस्वरी उजाड भाई का चन। मा पनी तेस्वरी उजाड भाई कोचु। यो शबय हुनु का पचाडी मेरै कारण हो। आज मा पस्ताताप को आगो मा जली रहेकोचु। मेरो मन मा शांति को जुआर वाटा हर पल उठी रहांच। मा शांति को खोजी मा भड़की रहेंडी रहेकोचु। मलाई, शांति दिलाई दिनु परिव। जोतिसी, जोतिसी को आखामा पनी आशु आयचन। पुछ दै, गरे, ओहो, निताम ते एकलोपो हुनु भाई छुआ। चिन्ता नली नुज ग्रह शांति करनु परचा ठीकुँच। कागज मा केले खेर दिदाई। इसामान हरु लेरा फलाना करते सों बार ग्रह शांति करना आउनु हला। चेशको, सुलका, एक लाग, पचास हजार लाक्षा, तो नी लेरा आउनु हला। पितामबर्जी हश गुरु जस्षरी भय पनी शांति चायू। तेश पस्चात पितामबर्जी तेहां बाटा जांचन। जो तीशी बाबा पनी आपनो और को काम मा लागचन। बसंते पनी गुप्ती कोठा बाटा बाहर निशकन्च। अरपल हर चन हर दिन बसंते नया नया कुरा को शाक्षातकार गरदे गई रहेको उन्च। बसंते जीवन्ड जगत को ज्यान थपते गई रहेको छ। काटमांडो बाउगली कवस्ता बर्षात को समय आउदा हिलाम में हुन्च। योटको आगमन संगे चीशिन्च सरत बसंत रितु संग रमाउच पनी समग्रमा भन्नुपर्दा नेपाल का अन्य भाग को मोशम को तुलनामा याको मोशम उपयुक्त छ रत देश बरिका मांचे को गन्तब्बे बन्न भ्यायको छा काटमांडो ली तेसेली पनी याको चाल पालमा कमी होन पायको चैना बसंतेली काटमंडुमा रादा बस्ता बाउदा दर्शन को पनी ज्यान हासिल गर चा पूनतामा गयरीन नपाय पनी स्वमग्रतामा ज्यान को अनुभुति करन पुगे को हुँँच उ कईले काई शाती भायको वीजमा सामाजिक परंपरा र बादी विशाय मा छाल पल गर्न पनी भ्याउँचा अंक तेर फेरी और को दिन पनी वसंतेलाई बटना क्रम सुनना लाई जो तीसी बाबाले संकेत दिन चन वसंते बनी अब नया किये घटना क्रम आउने हो चास सोली दे तयार हुँचा उसका मनमा अनेक जिग्यासा कपाल मा जेल हाले रा पचाडी फरकायेका टाई शूट लगायेका गोरा गोरा रंग का अकला बेक्ती उमेर भने साथी को हारा रिकी देखिनी गाडी तला पार्किंग गरी शुरक्षा करमिली मा थी जोतिस केंद्रमा पठाउँचा ती बेक्ती मा थी पुगुण जेल मा बसंते गुप्ती कोठा मां बशी सकेको हुँचा ती बेक्ती तीवारी जी को नामले चिनेंचन रा उनको समाज मा समाज सेवी परिचे इस्तापित भयको हुँचा जोतिसी रा तीवारी जी बीच को संबात सुरू हुँचा तीवारी जी नमस्कार गुरु जोतिसी नमस्क येचा खबर निके लामु समय पचिपो आउनु भयोता दिवारी जी मान्चे को जात एस्ते हो गुरू अप्ठेरों न परी समझना नहुदु रायचा जोतिशी तेस्तों भीदे अप्ठेरों ने परेको अता दिवारी जी होनी गुरू अब साथी बर्षको उमेर पनी पार गरियो विगत को आपने जीवन भगाई का कारण आज आयर बहुत पस्तता भई रहे चा मनमा सांती अमन्चाइन केई छाई न यो उमेर मा गार उभयो सबै हम्रा साथी मन को आगो शांता पारन एतने आयका सन गुरू मनी तेस्ते मन को रापसांती गर्ने उपायको खोजी मा आयको मलाई जस्चरी नी ठिक गर दिनु पर्यो तेस्का लागी मन जेप नि गर्न तयार चु मत अशुतना खान अब अश्ना नहीं गार होनी इस्तिति माचू मलाय उद्धार गरे दिनु पर्यू जोतिसी मले तपाईको समस्या भुजें इसमधय शमश्या को जड़ तपाईको भिगत को कर्म हो तो सबज खुलस्त का राके दिनौस और तेश को समधाण निकालना सञे होनी गराशांती करना सillौ को तपाई को जीवन मा समस्य होने अवस्ता कसरी आयो तो संचेप मा बताई दिन होज तिवारी जी हस गुरू आपनो जीवन का नी बताऊना थालचन मेरो जन्म लमजुंग जिल्लामा भैको हो उबेला मेरो बाबाली मार्द्यमिक्तावमा पड़ाऊनो होन्तिव। सरकारी विद्यालाई मा अनी मेरी आयमा पनी प्राथमिक्तावमा विद्यालाई मेनी पड़ाऊनो होन्तिव। दोवे जना सरकारी विद्यालाई मा पड़ाऊ बाबा आमाली मलाई जागिर खोजी दिने प्रयत्न गर्णु भयू तोरह जागिर पाऊना उती सजील भाईना जुन मेरो चाहना अनुशार को होई। मुए उटा एंजियो मार पत्प्रोड शिक्षा पड़ाऊनी काम मा नियुक तभाईन। जोसले उमेर मा पड़ना पायनन तीनी अरलाई साक्षर बनाऊनी अभियान मा तु एंजियो लागे को थी। तीसको जागिरदार मा गाउं काउं मा जानू पर्ति। गाउं का पूरुशरू धेरे लावत गई का हुन थी। कती व्यपार व्यवसायगर्न पोखरा चितोन गई का हुन थी वनी कती काम को कोजी मा भारत का विवीन्न स्वार मा पूगे का हुन थी। तीस बिला एंजियो ले संचालन करे को प्रोड़ शिक्षा कारिकम मा पड़नी प्राय मोईला हरू मात्रे हुन थी। व्यपार व्यवसायगर्न हीडे का पूरू सरूली श्रीमती हरू पनी लाने हुनाली प्राय गाउमा लावरे को श्रीमती हरू मात्रे रहे का थी। साना उमेर कालाई विद्यालाई मा नियमीत पड़ाई भाई आल थी। पलेज पड़नी पोखरा लगायत का सौर जाने करती। गाउमा प्रावड शिक्षा पड़नी विद्याती लावरे हरू का स्रीमती हरू मात्रे हुनी। मेरत जागिर पड़ाउ नहीं परिय। प्रोड शिक्षा को का कक्षा 211 बजे देखी तीन बजे सम्मा संचालन हों थी। यो समय ताली का ग्रियानी मैलाहरू के अनरोद मा तोय भाई को थी। द्यान बेलु का गर को काम मा रिष्ट होनू परिकोली। दियू सो पड़ना का लागी पनी उपविकत थी। त्यान पड़ना आउनी मैलाहरू आपनों नाम लेखना समेत न सकने ताहमा थी। उनियरूमा साचर होनू अतु जरूरी थी। तो कारेक्रम फल्दाई होदय गय को थी। गाउंका मैलाहरूमा चिठी पत्र पड़ना सकने इस्तिती होदय गयो। तो बेला सबय को हाथ मा मोबाईल को पहुँच पनी थे न। त्यान आउनी मैलाहरू कोई दोरी गाउन तगळा थी। कोई नास नानी कोई रमाईलो गर्न। त्यान पड़ाउंदा एक किसिम को छुट्टे रमाईलो महसुश भयको थी। तो बेला मेरा उमेर भर्खा तेईस बर्षा को भयको थी। मा पड़े लेहे को सिची संपन्न परिवार को युबा खाईलाक दो देखिन थी। मेरे एक जना गेटी साती पनी थी। त्या मंदा तल्लो गाउंकी। मा प्रोवड कक्षा पड़ाई सके पची। त्या ही ठाउं मा कईले काई उनी संपना भेटे रा जीबन का धेर शपना हरू देखती। मन मा सजाउं थी। र कल्पना मा रमाउं थी। मा इले पड़ाउंने गरे को तोरो अली एकांत इस्तान मा भाई को ले पड़ाई सके पची। क्या खाहसे कोई आउंदाई न थी। तोरा को चाभी महीं संगा हुन थी। मन नहीं शुरुमा गएर ढ़का खल थी। तर अंतीम ढ़का पनी महीं बंद गरे रा नेट थी। विस बाई सेट डेक्स बेंच थी। बड़ार कुडार चाही पढ़नाओनी महीलाहरूली नहीं करती। मो तो इस्तान मा मेरी केटी साती संग कथी पटक अभेर सम्म बचे रा आनंदीत हुन्ती। जवानी को प्रेमा लाव। इस पर सर चुम्मन को आनंद मो यां सब्दमा बढ़न करना नहीं सक्दी। निक्के भकाय को मानचला मीठों आपको स्वात कती मीठों होन्च तो तक यही नजस्तो लाग्ते मालाई ती छेन हरूमा। मो पड़ाई सके बची तिया मेरी साथिला भेटे रा राती सम्म कुरागरे रबस्चु भन्नी कि यही मोईलाहरूली था पाए का थी। एक दिन मों त्या मेरी साथिला परकेर बस्चे को थी। तो दिन उनले भने कि थी। मेरे वटा काम पनी चो मों के धिला बवय बने आउं दीना। शाड़े तिन बजे सम्म मों अपनी आईना बने गहर जानू बने कि थी। मों उनी आउनी भाब माँ खुशी हुन थी। अनि नौाय को भाब माँ निरा सुन थी। तिन बशे को थी एशो पषाड़ी हेरे को एक जना मोईला तो पषाड़ी बेंजमा बशेर मेरा कतिविदी हेर दई रही थी। तो बेला मों तौर्शे को थी। मोईले उनला जानो स बनी उनी जान मानीना। जर किना जो क्राखन भलो बनेरं टांटसर तो का जो सेल स्ट उस हेग्ता उधानिका पर जो क्राएरा भलायन डुह प्रदुरुरे शग्ता. तो बेला साइको फाइब गड़ी पनी लोक प्रिय गड़ी मानीं थू। बेला साइको फाइब गड़ी मानीं थू। चलाओन लागिन। के समय अगाड़ी मेरो मनमा उवजेको निरस भावलाई। श्रिंगारिक भाव मा रुपांतरित गड़ी दिना उने सफल भईन। तियां उटा मीठो दुरगटना भईय। जुन दुरगटना ले तियां दुबैलाई शारिरी कानन्द प्रदान गरिय। गड़ना त गड़िय। ते तिखर दिमाक लेको नही काम गरेना। गड़ना पस्था दिमाकी चेत खुल्ला भईय। मनमा ड़र त्रास उत्पन्न होना थालिय। यो दुरगटना पस्थी कस्तो अवस्था आवला मनमा अनुमान गर्ना थालिय। अगी उनिमात्र बोली रहे कि थिन। अहले बोलने पालो मेरो आयो। मा उनिसंग धेरे जी ग्यासा गर्ना थालिय। किनता पाई यो अवस्थामा पुग्न भईय। भने रशो दें। उन्ले सबै विश्था आर मा बताईन। उनि भन्ना थालिन। मा 35 वर्षगी भईय। मेरा दोई छोरा आरू पनी चन। मेरो विवा भईको बेला मा पंद्र वर्षगी थी। सोरा वर्षगों मेरमा जेठो छोरो जन्माए। जेठो छोरा इस पाली भारती सेना मा भरती भईय। कांचो छोरो पनी 17 वर्षगो भईय। पोखरा बशेरा कॉलेज पढ़ना थालिको छा। गरमा सासु सासु शुरा रभ मा छों। सासु आमा सासु आमा सासु रभाको खूब ख्याल राखनों छा। मेरा श्रिमान पनी भारत के सेना मा लेस नायक सन। अब तीन बर्षगो पची उनको पेंशन हुँच। श्रिमान भारत मा मो यहां गाउं मा मेरा योवण का चाना। श्रिमान विदेश बाटा आहरा जगाउं चन। मा जाकरीत भाय के मात्र हुँच। मा भीत्र उडले का भेल साम में पार्न मला एकदम कठीन हुच। यह बन को जानाली मा बद बती पोली रह कुँच। शर आज हजोरली मेरा ज्वाला के शांत पारितिनु भाय। अजोरलाई धेरे-धेरे धन्यबाद बनिन। मा भीत्र उत्पर्ण भाय को भाय सांत हुच। केई हज सम्म रहात मिल्च। मा उनी संग अरूपनी जानना खचु। यह सरी संपर्ग गर्दा बचा बशिवनी के हुच। बनेरा सोद्न पुख्चु। उनी वन्चिन तत्तेरी सर्पनी। आमीली दुई बच्चा पाईचा के पच्ची इस्ताई गरिका हुच। क्या। कस्तो तपाईपनी। यहटा मीठो घटना घट्य। जुन घटना सपना जस्तु एथार्त थ्य। यशको साइड इफेक्ट पनी केई छहीने जस्तु। तेस बेला। मोह यहटा गीत कुपंक्ती सम्जन पुख्चु। मर्दली आटेनी पर्षदिन भन्चन आयमैले आटेनी एकईचिन। गीत पनी वास्तविक्तार अनुव मिशेर मात्र बनेका होदा रहेचन। मेरो अनुभुतिले तु महसुस गर्य। तेस पचिका दीनमा उनली पटक-पटक इस्ते प्रकार का कारेकम राखिन। मेरो मनले नाई भन्न खोजे पनी नाई भन्न पूण रूपले शकीन। यो श्रिंखला निरंतर चल दे गय। पची पचीत प्राय सबै मैलाहर को अवस्ता तेस तही रहेचा। मैले समयर इस्तान फेरेर भाई पनी धेरेको शेवा गर्नू परिय। शुरुमा सामन्ने रमाईलो शेवा को काम ठाने पनी पची पचीता। मन निकए गारो इस्तितिमा पनी पूगी। तेस पची मलाहर जिबन में ठूलो चोट परिय। मेरी केटी साथी ले वित्र वित्र इयो खावर सुनी थिन। मह प्रती संका गर्न थालिन। मलाह शोदेरा र्याक र्याक्ति पारिन। मैले ओईना भनी रहें। एक दिन तौरामा आयरा लुके र बसी चिन। मलाह रंगे हाथ भेटिन। तेस पची। मह शाथ जोनी भोलने चाईन भने रगएन। उने शंगा को भेडगात बंद भयो। मह ले उनलाई भेटेरा मापी मांगने विचार गरिं। तरा तो संबब भायन। तेस पची पनी मेरो तियां पड़ाउने जागेर चली रहेको थिय। तेहां पड़ाउन पड़ाउन दे तिया अदमाईसे मह लहारू संगा संबंद बनाउन परने अवस्तामा पुगे को थिय। जसका लागी मेरा कुने चाहना थेनन। महिले रीदय देखिने मन पर आय कि मेरी शाथी जसलाई मा बिये गरेर जीवन बर संगे राखना चाहन थेन। आमीले बाचा पनी गरे का थिय। मेरे कारण हाम्र सुन्दर सपना को संसार शीशा को गर जस्तो ज्वाम मा फुटे को थिय। महिले सुने को थिए जिवन यात्रा हो चली रहांचा तर पहले यात्रा जिवन भर इसमर रणिया होतो रहाचा जहां आपनो मन ले चाहे का मांचे संगा गुमिये को हुँचा म मनी हराएको सर्प जस्ते भाईको थिय। पड़ाउदय ज्यादा सबई मैलारू संग रीशूट न थालिय। म सबई मैलारू संपर्क गर तेसको भीडियो बनाऊ न थालिय। ते बेला मलाई एक जना आफंतले विदेश बाट आओंदा देको मोबाईल को प्रयोक गर न थालिय। जो सुके संगा मोबाईल पनी होदाई न था उवबेला। मैले गोप्य रूपले बनाएको भीडियो देखायरा थी सबई मैला हरूलाई ब्लाकमेल गर न थालिय। सबई इच्वराच्वरी का आमा गुवारी इज्यत संग बसे का देखिये का थी। म बिये नगरे को केटो मांची। मैले उवबेला 43 जना मैलासंग संपर्ग गरेको भीडियो बनाएको थी। प्राए वीडियो हरू ते ही ठाहरा मां खीचे का थी। तो अरहा मा मोबाईल अरकाउन सजीलो होने भाईकोले वीडियो बनाउन सजीलो हुन्थयो पनी। इस सबय मैला अरुसंग उभेला दोई-दोई लाखका दर ले पईशा लेरा छोड़े को थी। तिनी अरुपनी घटना बाईर ना जावस मनेरा पईशा दिना तयार भाईका थी। पईशा कसरी जुटाय तो उनी हरलाईनी थावला। मलाई मेरी केटी साती संग संबन्द टुटाय को मा रीस उती को थी। बदला सोरुप मैली तो कदम उठाय को थी। तिरी अरुनी मेरो संबन्द टुटावने कारक थी। यही समय पची तियां पड़ावने कारिकम सक्य। तेस बेला मसंग धेरे पईशा थी। यही मोईले तलब बाट कमाय को थी, मोटो रखाम मोईला हरूलाई ब्लाक मेलिंग करे रा उठाय को थी, मा संग तेती धेरे पईशाचा भनने कुरा आमा बाबालाई समेथ था थे न, तेश पची मा पनी लमजुंग मा बसना चाही न, मा पोखरा जहरीं, बाबा आमाले पड़ाई मा तेश थी, क्यामपस मा केटी हरू मेरो पची लागते, मोसंग नजीक हुन चाहने केटी हरू धेरे हुन्ते, पेन क्यामपस नेपाल के धेरे विद्ध्याती पढ़ने क्यामपस को रूप मा चिरिंती तो बेला, तल्ला ताहमा पढ़ने देखी, मेरे कक्षा का केटी हरू मोसंग मरियत ते गरती, मलाई माय गरनार पाउन चाहन थी, मती सबय केटी हरू लाई आदर भाबले हर थी, किनगे बास्तविक माय के हो, रत्तो टूट्यो बनी कस्तो हुन्चा भन्ने कुरा आफुले भोगी सहे को थी, मो कसे को जिन्दगी विगार न चाहन न सपना बता भंग पार्ना चाहन न थी, ये थी मेरा मन का कुरहरू, ती केटी हरू लाई आदर भाबले हर्दा पनी शरीर भनी भोकाई को महसूस हुन्तू, मलाई लमजूं केटी मैला हरू ले नराम्रो लट्मा फसाई सहे का थी, मतेस्तो लट्माट उन्मुक्ती चाहन थी और हमेशा सम्माली ने प्रयत्म गरी, ती बीच में येवटी केटी ले मलाई प्रेम प्रस्ताब राखिन, ती केटी इसनातक तो को अंतीम बर्षको पड़ाई को क्रम मा थीन, तीन को साती माती उठे को, कंबर सिने को, बारुला को जस्तो थीन, आखा बने बदा मी आखा चौला कपरी का कपाल सुनवला हाथ खुट्टा थी हेरदय मेरामरी तीन, मलाई पनी उनी देखता माय को भाब पईदा भयू, आमी गणिष्ट साथी भयू, मित्रता बर्दै गयू, आमी प्रेम मा पर्यू, तेश पची बिंदवासनी मंदीर मागएर संगई मासनी मर्ने क खायू, आमी माय मा डूबियू, माय में उडियू, माय में बगयू, समय एस्तो नदी रहे चा, जुन बांगो टिंगो भयरा बगदा चा, मेरो जीबन पनी तेशे गरी बांगो टिंगो गरेरा बगी रहे को थीू, जसरी नदी को पानी एता आउता ठक कर खायरा बहे बन न एक दिन साज उनली खानाखाने करी आउना अनुरूद गरिन। उनले भनेकी दिन मेरी फुपु आउनु भायको छ मा थपाइशंगा भेट गराऊचु। मा पनी उनकी फुपु संगा भेट गरनाई चुकती। मा साज पखा उनको मा गई उनी खाना पखाऊंदाई रहीचिन। मा उनले फुपु खईत बने रस्तो दें। उनले बात्रूम मा नोदे हुनोंच भणीन। मा उनी संगाई गौफ गरदाई खाना पखाऊंदे काम मा सगाऊन थालीं। के बेर पशी बात्रूम बात्र उनकी फुपु शाथी मा थी तौलिया बेरेर निकलीन। मा उनले देखने बित्तिके थर्षीं। हाथ मा डाडू समातिको थीं। तो भुहिमा खशू। मेरी साथी ले किये भयो भन्र तरकारी चलाउन छोडेर मती रहेरीन। मला एक किसिम को नमजा ले ज़ड का लागयो। नजी कई रहेको शोफा मा थी टाउको मा हाथ राखेर बसी। मेरी साथी बने तरकारी चप्षा पारे रती आई पुगिन। फुपु बने लुगा लगाय रती हैं आई न। मेरी साथी को फुपु तिने मैला थी जसले मलाई टोहरूमा प्रतमपटक सारी रिक्संपर्क गर्न लगाय के थी। अन्तिम्मा मैले उनी बाटपनी दोई लाख रुपयां लिएको थी। पहिलो गांस मा ढगा बने जैं मेरी प्रेमिका की फुपु मेरा लागी तेस्ते बनीन। म पुर्वा इस्मेति मा पुगिन। तिने पनी पुगिन हला सायथ। फुपु म संग खुले र बोलीन बिना संकोज। मेरी प्रेमिकाली मलाई आउ पचारि गृूप मा चिन्जान कराएं। मा निरूत र हैं। मा निरूत वर निटर रहें। तर पहर से भीं थे सके थीहें। पुपुले ज jour आीराजा के भाय? येस तो भंदय गोचिन मा टाव को दुखे को भाहना बनाई तिया बाट तुरूंत फर्क्त ना कोचिन एक्षिन एक्षिन भंदय गौफ मा भुलाई नौ बजे तिरा तिया बाट निकली बुलिपल्ट पणी खाना खाना आउन प्रेमिका ले अनरोद करीन मा उनको माय उमकाओना चान ना थी बुलिपल्ट खाना खाना बेलुका गऊई प्रेमिका संगा फुपु पनी रही चिन। निजो जस्तो संकोज लागे न किनकी बिगत का घटना फुपु रा मलाय मात्र था था थियो। पोखरामा मेरी प्रेमिका को कोठामा उनकी फुपु केई दिन बसेन। आमरो घरमा पनी जान मन गरीन तर महिले लगीन। मलाय उनिहरू ले त्यता बोलाई रहे एक दिन फुपुले मलाय भनीन। पहलाको विडियो मा संगनी छा बोली दिऊंसो एरना आउन। बनीन। मा तर्शी थेरी कोस्तो क्ये वला भने रहा। बोली पल्टा मा क्यांपस जानी समय मा फुपुले तियां बोलाईन। मा अफ्ठ्यारू मांदाई तियां कुएं। मा तियां पुगने बित्तिके धोका बंदा गरी हालीन। धोका बंदा गरीर मलाय समार तीरा बेड तीरा तानीन। उनको चर्तिकाला महिले बुजें। तर मा जोगिने न पाउदै आपना बस्त्रक खोली सकी छन। मलाय उनली ब्लैकमेल गरीन। मलातकार को बवंडर अल्ला फिजाउचु भनीन। रमात्र एक पटक का लागी हन रोत करीन। मेरी प्रेमिकालाय पनी फुपु को चाल ढालले संका गरायको रहे चा। उनी पनी क्यांपस जाना हिडेकू बाटाई बाटा फर्की चल। येथा मलाय उप्ठारूमा पारी फुपु आपनो राप्सांत बनाऊ देतीन। ते बेला बाईर आयर मेरी प्रेमिकाली डोका डक्र का पारीन। रोका खोलना केई समय लागयो उनी वित्रायन। मलाय छातीमा मुड किले धेरे चोटी प्रार करीन। फुपु को कपल मत जाले लूचिन। मत्यां बाट लाचार भाई सब्द भीहिन भाईर निश्कियें। एई दिन नहीं उनकी फुपु लमजूं गईछिन। उनी बने शेती नधी मा हाम भाले रात मत्या गरीचन। प्रारी लाई देखने अरुले खबर गरे चन। एक दिन पसी मेरी प्रेमिकाको लास प्रार ले शेती नधी बाट बाईर निकाले चन। यो सबै सुनेर मा पागल जत्तिके भैकुती। मों 15 दिन सम्मा केंपस जाना सकीन। निक्के हातास मैं माय गर्णों ने अपराद होकी जस्तो लागयो। मों माय मां दुई जना केटी संगरमी तर छेनिक समय मां दुई उटे माय को संशार बता भंग भै। केई समय पस्चाथ आपू सम्मा लिदै कईनी। अधमाई से विवायत मैला जो देखेबनी मालाई रीशूट न थालियो। पोखरा येस्तो सहर रहेचा। जहां गर्मा मैलार केटाकेटी मात्र रहेचां। बागलूंग लमजूंग म्यागदी श्यांग जा पर्वति रका मांचे हरूली आई घर बनायर वसेका। सबै बईदैसिक रोजगारी मां गएका परिवार बस्ता रहेचां। नेपाल को सुन्दर सर पोखरा परेटकिय गंतब्बे भैको सर। तर तेयां स्रिमान बिदैस हुने का स्रिमती हरू का अवस्ता बने अफ्थेर पनी रहेचा। लमजूंग मा बंदा यां प्यास मेटाओना सवजीलो रहेचा। देखदा सबै ठीक ठाक बित्री तरंग आर कई। अदवाई से मयलाहरू संगा प्रति सोत को भावना आयो। मा खाई लाग दो युवक भायकोली देरे मयलाहरू मा संगा संपर्ग मा रहे। लगबग 100 जना जती अदवाई से मयलाहरू संगा संपर्ग करी। सबै को गुप्य भीडियो समेत बनाएं। ती दीन हरू मा निक्कई बेश्ता रही। सबै को भीडियो बनाएं पची सबै इलाहर ब्लाक मेल करी। सवय मा आसी जना जती संगा रूपांस लाका दरले रकम लेरा। छोडी दी। बीस जना चाहें जबबर रहे चन जे गर्शस गार बने। ती शमय संग मा मेरो इसनातको तरतहको पड़ाई सकी। पोखरा मा रम्रो कमाई भाय मेरो। साय थोरे लावरेले मात्र जीवन मा तेती कमाऊन सक्षन हला। उनाता कमाई को इसाब मा लमजुंको अनभब पनी मेरो लागिर रम्रो रएको थिय। चेतिन जेल को बसाई सम्म मा मा पोखरा संग वक्क भाई सकेगो थीं तेश बची मा कार्षमंडो आएं मा कार्षमंडो मा आए संगे नया जीवन जीवन चान थीं आमा बाबा ले ब्ये गर्नू पर्च बनेरा कोई गरी रहनू भाई को थीं उहार ले तो हीले मन पर आए कि कोई भाई तेई संग नत्रा हामिले खोजे की समब ब्ये गर्नू पर्च बनेरा बनी रहनू न थीू पड़ाई को खारण आजसम म केटी हैव में भाई को छाई न भनेरा उहार लाई भने वहां रुले चिने को मैंचे की छोरी मिन्भावन केंपस पड़े की इसनात कोतर तहको परिक्षय देर बहसे की रही चन उनियर को घर संख मोल मा नहीं रहे चा उनी संख मेरो बीए भई। महले पनी पुरान बाने स्वर्मा भार बनाएं मा विवाईद भईर भशे को बनी 32 वर्श भई। एक छोरा एक छोरी अनी नाती नाती नाचन सबे को व्योस्तार आमरो चा आलका दिन मा मा शेर बजार को लगानी करतार अनुसंदाता पनी हूँ मा विवाई जीवन मेरो 32 वर्श को भई। यो 32 वर्श का खासे घटना मेरो दिमाग मा चाई नुसंदाता को पड़ाई शके पचिका 5 वर्श ले मलाई पूले को चा जीवन भर। अस्ति आचानक अरको घटनाली मेरो जीवन को संतुलन बिगारी दियो। मा परिवाद संगे पस्पती नाथ को दर्शन गर्न गईको थीं। दर्शन गर्नी ठाओं मा लाइन थीू। श्रीमति लाई अगाडी लाइर लाइन मा पसें। गर्मी को समय अरू मईला हरू ले छोटो ब्लाउज लगाया का थी। मेरी स्रीमाथिटी, ठीक गाड़ी विए, कि आमहे ही उ म्हेला को हाथ में उड़ा टा active हमयो धिन्मॅर्या मिरा नाम के साइब विच्थी को ठीकिंजाएं उनको श्रिमान को नाम पनी मेरे जस्तो हला बढ़ा नहीं कुछो कुछो ग verbess़ा उन्ही पस़ाड की फरकीन। लाइन लागेके ठाउ घ।ाउं मां हमी हैराएर गवर्ण पोगें। और उ लाइन मा बसे गारू हामिलाई हेरायर गर्न छोड़ी दिरा अगाडी बढ़ी। मेरी श्रीमतिले पनी तो द्रिश्य हेरी रइन निक के बेर। त्यां भेट्ये की मैला मेरी प्रेमी का थीन। श्वंच बफस अगाडी हामिले माया को संसार पाये का थियों। र केई समय पची उजाड भईको थियों तो संसार। तो अनुट्र सम्योगले हामिलाई पस्पति नात को दर्शन गर्न भुलायो। आमी नजी कई को चिया पसलमा फुगयों। चिया खादय गफ गर्न लागयों। मेरी श्रीमतिलाई तो रहस्य थापाऊनों हतार थियो। मैले तीप मेरी प्रेमी का संग माप मागें। उनले आशेर मुंट हल्लाईन। उनले मेरो कुरा सुन्न चाइनन। बनिनमत अपाईको कुरा सुन्न चानन। उनले लमजुग बाटे शीरे कार्षमंडु आयरा अध्यान गर्दा गर्दे शीक्षे आयोख खुले चुन। माद्यमिक तब अंगरेजी पड़ाउनी जागिर मा इस्ता ही जागिर पाईचिन। तेस बेला कार्षमंडु मा टाटु हनने चलन रहेचिन। उनले जीबन को पईलो प्रेम को निशानी स्वरु मेरो नाम मा टाटु हने की रहेचिन। जीबन भर भिवा करीन चिन। अभिवाई द्रवी बाषना गारो तभाईचा। तरह तो गारो सबै शहर बसी चन। के बर्ष अगाडी जागिर बाट अवकास लेर सामजी काम मा लागीगी रहेचिन। उनले जाने विलामा भनिन। प्रेम भनिको बलिदान हो। जां इमांदारिता त्या समर्पन निश्टा आदर्श नहितिकता सबही गांशियेको होंच। आफुली चायको बस्तु पाउदा मात्र गरीने माया हपूर्ण होंच। उमाउदा पनि उत्तिके माया को भावना सजाओ न सके तु माया युगांत घारी होंच। येत्ति भनेरो उनी त्यांबाट गईन। तिन कपचिया ओडर गरीको थिव। कशेगो ध्यांची आमा गईनच शेलायर चीईशो भाईच्छ। मेरी श्रीमतिपनी केई बोलना सकीनन आमी त्यांबाट शराशर पूरानों बानिशोर तरफ लाग्यों। तेश दिन देखियों उनको जण बड़ी याद आउन थालियो। उनले करेको मायार त्याग देखता मा आफुलाय अपराधी सराव सम्झन चू। दोस्रों पटग। भेटियेको प्रेमी का सेती नदीमा खशेको त्रासत द्रिश्य मेरो आखाको अगेलतीरा बहयानक बने राऊँच। सब नाम पनि उन्यरो आयर मलाय तर्शाओं चन। विपनिमा मेरो विकत को कारण मज्यादे विच्चिप्त चु। मन असांतिको आगो माच गुरू मक्ये गरों मलाय सांति दिलाय दिनू परिय। जो दिसी। नाकति नोज ग्रशांति करेरा सबै ठीक पार्णू पर्छ। फलन गते सुम भार्शांति करना आउन हला ग्रशांति करने शुलकरू 1,000,000,000,000 शुलकरू इसामन लिहरा आउन हला बंदै सामन कु शूची दिन्चन। उता गुप्ति कोठामा नीरास भाई शकेको भसंती पती खेरा तिवारी जी जान्चन भनेरा शट प्रटाउदाई होंचा तिवारी जी तियां पाट गई पसी पसंती निकलांचा येस तो पनी हुदो रहे चा बंदे आंग तनकाउंचा येसरी उसला आजा नया घटना क्रम सुन्ने मोगा मिले को छ तिश पसी घर को छत्म जान्चा खुला कासला नियाल चारा फ्रेश सावमा सास फेर चा अंका चोधा बसंते काटमंडो आईको पनी धेरी वर्षा भाई शके छा पांच वर्षा को हार आजिता उसले अध्यन गरे काई भाई चा ते तिनी समय उसले जोतिसकेंद्रमा काम गरे को र ज्यान पाएको पनी भाई सके छा उ इसनातो कुतर थाको अध्यन मा लिप्त हुन्च, उसले इसनातो कुतर थाको पड़ाई मा राम्र गरी पास गरेको थियू, इसनातो कुतर थामा संस्कृति विशय लेरा अध्यन गर्दई को हुन्च, प्राचिन नेपाल राधुनिक नेपाल को संस्कृति को बहु आयमिक पक्षे को अध्यन उष्ली करदई जान्छा नेपाली सब्वेता विश्वका प्राचिन सब्वेता मद्दे को एक भाईको पनी उँ आफनो अध्यन बाटा महसुष गर्छा बसंतिले तथ्य परक अध्यन गर्छा असेले कि अई भनी आले पनी तेसलाई पुष्टी गरनी आ जो तिसी बाबा का 14 हरुले बेला बेला मा फोन संपर्ग करचन नेपाल आयर भेटे का हुदे नं परिश्टी तीले बसंतेलाई तो घर को जेठों छोरों सरावब बनाईको छा बसंतेली कई लेकाई जोतिसी बाबा पनी हडवडाय को देखेको छा तेसली हडवडाय को देखदा किन होला भन्नी प्रश्ण मनमा उत्पन्न होंच तर तेसका बारेमा कसा ही संगर्चा गर्दीन पर इस्तिती जेज अस्तो छा तेसलाई सम्माले रागारी बढ़ाऊंच आस अरको दिन अरका भ्याईपी आउने कुराको संकेत बाऊंच उ तयारिक अबस्तामा रहंच शुरू का बर्शमा जेज अस्तो कहानी वैपनी उ शुनी रहंते बने आजकाल ती घटना क्रम का बारेमा अपनो छुट्रे धारना बनाउने करेको छ बोली पल्ट फेरी उई दि प्रोफेसर रहे काचन उने अरु वीज को संबाद प्रारम बहुंच प्रोफेसर दर्शन गुरू जोतिसी दर्शन अनि केचा खबर ठेक शा बनो बने ठिक शाईना ठेक शाईना बनो बने पनी खई के बनो अप्ठ्यारो छ जोतिसी मवाट हजूले के अप्वेक्शा गरन प्रोफईसारोs गुरू जीबन भर पड़ाउने काम गरियो तेएई पड़ाउने कर्म भीत्र पनी अपराद गरिये छो आज पसुतों भईको छो कर्म के कारन आजकाल मनमा अपराद भोध भईको छो आत्मा जलेको जीवन भर जोतिस छेत्र आध्यात्मेक छेत्र प्रती नकरात्मक धारणा बनाईयो यो उमेर मा जलेको आत्मा सांत गराउना हजुर को माय को छुँ शांती बहाली गराई दिनो होला जोतिसी निश्चेपने आफने कर्मले मांचे लाई सताउं छा मन पोलने अपराद बोध ह कार्य के कसरी भयो तो बीस्तार मा बतायती नो तेश पची ग्रस आंतिकरी आनंद प्राप्त गराउने चा प्रोफेसर गुरु कुरा गोप्य राखनोला म संचेप मां आपनो भिगत बताऊने चु कथा ये सरी शुरु होंचा गुरु मैले 25 बर्ष को मेर मां प्रथम मां अंग्रिजी साहित्य में में पास गरेको हूं तेश को दोई बर्ष पची ने में सम्मका विद्यार्थिला पड़ाउने करी क्यांपस मां इस्ताई नियुक्ति पनी पाएं उपप्राध्यापको जागेर तेई मांती इस्ताई भहर पाऊनों सामेनने कुरा थिये न मां चित्त भूश्तियो तरपची पढ़ाय राहोने खर चली मासी गुजारा न चलने भयू मैले अनुबाद को काम पनी गर न थाली तेश पची कमाई राम्रे होना थाली विविन्ना लेख हरू औनी सिंगे पुष्टक को अनुबाद गर थी नेपाली लेखा खरू पनी अंग पईसाता तेता भाट पनी आऊंदो रहे चा जानने लाई जता भाट पनी पईसा आऊंने रहे चा समय भित्तहई गयु नया नया अनवाबरु थपिदे गए, मैले पड़ावने काम का अतिरिक्त, अनवाद को काम, सोध नेर्देशन को काम, अन्य लेखकरु का कृतियरु समपादन को काम पनी करना थालीं साथ साथ है समय अनुषार अंग्रेजी वासा को कोचिं कक्छारु लिन थालीं सबही तिरवाट आयको कमाई देखता दंग पर थीं, वहिशा प्रशस्त भाईपची आनन्दा होंतो रहेचा दब्येका इच्छारु पनी अब पूरा गर्न सकेंचा भनेरा जाकरित होंदा रहेचान मलाई सान च्छादा कपाल पौलन मन लागेको त्ये उबेला तिसो घरन सकेको थी न मैले कपाल पनी पौलन भ्याइएं, कान छेडे रा सान टोप पनी लगाएं पाइंट कपड़ा को मात्र सानमा लगाऊने पाये को थी आपनों इच्छा अनुशार को येश बैला लगाएं त येका टाले का आदि येश बैला पनायो बाला पनायो पिषर पनायो रह युबा पनायो मा जीबन मा मीले को सफलता मा खूशी थी मा संगा राम्रो आमदानी छदै थियो, तेस बेला साना तीना मान्चलाई नटेरने तामा पुगे को थियो, क्यामपसमा मा राम्रो गुरुको रूपमा गणिये को थियो, तेस बेला सम्ममा मा साप्राध्य पक्समेत भाई को थियो, मा मा अनुबाव संगाई गमंड पनी प्राप्त भयू। यो बेला मलाई यत्ती खुशी को अवर्षत आयको थियो, कि मकसरी बनो सब्दमाण। यो बेलामा मलाई दोस्र संताण प्राप्त भयू। दोई संताण इस्वर को बरदान भनने कूरा मоминаईले रीडियो मां बारम भार सुने को थिय। मेरो परिवारम पनी दुई संतान होदा परिवारे खुशी छायको तियो। क्यामपसम मेरे एक सोदार्ति केटी थिन भरमा सुदकेरी श्रीमती बाट नपायको कुरा ती सोदार्ति बाट पाउनपाय हुन्त्य भन्ने भावना आईयो प्रभल हो दैग dibuj। तिन लाई भन्य कसरी मांचीन मांदिनन अला गरिन भनी के होला जोसता कुराले आफ़इ लाई पिरोलन थालियो पेश पस्चात के दिन उनलाई यो भायन उ भायन भनेरा ठाली रहें करा सोधार्तिले बाइरी जिल्लामा पडाऊन थाले की रहें समय मा सोधकार्य पुरा चिन्तित भैकी रही चैनं मेरो एकप्रकार को समश्या तिनको अरकु प्रकार को समस्या मौले उनको समस्या बुझद नभुझे जस्तो गरिको थी मौले सीड़े उनलाई प्रस्ताप Squeet गुमा ओर पाराले प्रस्ताप गरीं, तड़े उटा कालपनी घटना जस्तो बनायर भनी, एक जना गुरुले आफमी लग लागेरा सुथ कार्यमा सगाउधा रहे चन, और खास-खास कुरापनी गरता रहे चन, केटी मांचे पनी के सम्मा गर्न सकेका भनेरा उल्टे उनलाई उनले तेसलाई साज रूपले लिन, मैं ले उनको मनभाबना भुजिन, तेस पची केई साजीलो बार्तवरन निर्मान भयू, मा उनी संगा खोल दाई गई, उनी पनी मा संगा नजीकी न थालिन, मा उनको सोथ कार्यमा लागे साजीलो बंदी न थालिन, तेसको तीन-चार दिन पची मैं ले अरको बहाना बनाए, मा दोई माईना का लागी एउटा इसेस काम परिकोले विदैस जान दैचु, तेस पची तिम्रो सोथ कार्यमा लागाउन ला भनी, तीनी ता खंगरंग भाईन, एमे तो को सोथ कार्यमा साजीलो काम बने हाईन, तीनी ता कालो निलो भाईन, शर कईले जान होंच, और को हपता मैले भनी, ओहो, निकेई गार होने भयो, उनले भनी, ते बीचम मैले उनलाई भनी, तीमी एसो गर, पते ढुखकाले भसने ठाउं को व्यवस्ता गर, दोई जाना नई संगई भसों, दोई तिन दिन मा सबै काम सवर्च, तेसरी ठाउने थे खा, उलारा सर, उनले जवाब दिन, आपनो घर मा ठाउन वलानी, मैले भनी, मता आफंत पर्णी को कोठा मा बशेगी छो सर, उनले भनी, क्यामपस मा पनी प्रोफेसर को छुट्रे च्यामबर होने दिन, आवलान जस्तो छाईने ने नेपाल मा, चाउर मा बशे जन भाईकोली सबै खाली नहीं होन्चा, क्याई बसेर मा सबै करेक्शन हेर्चू तीमी पनी ल्याप्टर बाकी कागजबत्र सबै हाले रहिण, दुई दिन मा सबै फाइनल गर्णू पर्छा, अब मा संग समय छाईना की पछे आयरा गर्नेता, उने आतीन, क्याई गमे उनले भनें उनले भनें, माइले सबै करा भने हालें, अबस्ता पनि बताय हालें, भने रवनें, चर मँसंहा ता पैसा चाई न उनले भने, ऐटल मईरणROसाती को, मस्वोई बंद भसे आईना, मैले भनें, पैसा लाग्देना भने, फेर आछ स्वष्ता पार ए, आमी यज बहाना बनाएको थीं। दुलिखे तीरा जाबे गर्दा मैं ले धेर तीरा फोन गरें। बने पामा गाड़ी बाटा ओर लेरा कौफी खाएं। दुलिखेल पुगनी बेला मा मैले उनले मेरो साथी को होटल मा पत्रकार हडगो कारेकम रहेचा तिया बसन रामरो नाउन सक्षा भनेरा समझाएं। उनले भनिन अब आई हालियो अब जता बसाओनों उन्च त्यताई बसनी मेरो मिशन पुरा होदाई गई को थियू। आमी दुलिखेल को यवटा रामरो होटल मा पुगयों। वोटल मा रोजिस्टर मा नाम चड़ाऊनी बेला मा फरक नाम चड़ाई। त्याँ वोटल बाट बाट बाईरा ननुष्की कान दोई दिन बसू। महिली चाय का सबही कुरा पाई। उनले पनी लाप्टप लागी कोली दुबई मिले रा लाप्टप में शोद प्रतिवेदन तयार करियों। ये सरी उनी मेरो यजनामा फसिन। महिली येता घार मा बनी दुलिखेल मा अनुवासमन्दी कारे साला गोस्टी छवा बनी को थिन। श्रीमाती सुद केरी भाई किले सासु आमा आयकी थिन। महिली बाद बन्षा पकाउनेर लुगाद उनी सोईगी को व्यवस्ता गरे कोले। मेरो खासे खोजनेती भाईन। मा धुखकाले दुईतिन। उनी संगा खुले रही दुलिखेल बसें। सइले थान पावशा ही शार भनेर, पटक-टक बेंती करीन। यता आय पचि उनली सोद प्रतिवेतन प्रिंट करीन। उनी कटा गएन मलाय अत्तो पत्तो छैईन। पचि मेली सोद निर्देशन करदा तेय अनुसार काम को बंदबस्त करीन। पूरुस आर्तिक अबस्ता राम्रो भय का भई सोध भरना लेर गरीं, मानिस परिष्टितिको दास हुदो रहेचा, मैले तेसको भरपूर फाइदा उठाएं, सिचन पेशा गजब लाग्यो, क्यामपसमा बीज-बेजमा लामो समय बिदा होदा, मिलायर त्रिशुली नगर को दोलीखेल लगायत का, ठाउमा आवशिय भ्रमन गरियो, कन्या केटी देखी बहस का अप्रवडा सबला भ्याययो, कती बिवायत मैला को त सम्बंद विचित समेत भय को खबर सुनी, तर मेरो आदत परिवर्तन भय न, येस काम बाट बहसा चर्च बननी कुराता, मान्चे सं एक पटक भेठ हो दै, था पाई हालती, वई साथ ब्यवार मिलावन का लागी ग्रीज जस्ते रह चा, मा क्यामपस लागे का, बिला मा पड़ावनी मामला मा बनी अत्ती सजक नहीं थी, मेनत गरेर पड़ावनी भय कोली, सब़ावनी का अगाडी प्रिय पनी थी, क्यामपस मेरो गुडगान रामरो संग गाउना मांचे रूचुक देखिन थी, तेस बेला पनी अनुबाद को काम आउतियो, मेरा चेला हरूला अनुबाद गरना लगाउतियो, नाम मेरे हुनतियो, मा राष्टे र अंतराष्टे सभा समारों मा प्रमुख भक्ता प्रमुख अतिती बनना थाली, संचार का विविन्न मुलुक मां प्रमुख भक्ता भाईकर मां जादा, आपुलाई मन परे का अरूलाई देर गई, तेसरी मां सवंग जाने हरू का बीच मां विश्यसो प्रसाद कोईराला को उदार र फराह के लो साहिते को चर्चा पनी गर थी, आपु खु मेरी श्रीमती रोग लाए रा निक के थाला परें विविन्ना अस्पताल रोग निको हुने लच्चन देखिये न, अंधे मां डांक्तर ली मेरी श्रीमती लाई एट्स रोग लाई को भनने रिपोर्ट दिये, तो उन लाई भने को चाहिए न, तेसको कारण मन नहीं थी, त केस दिन देखिए भोग निंद्रा सबै हरायो, अवा का दिन मा किये गरनी, केई सोस न सके को चाहिए न, अईले मेरो मन मा पस्तात आपको आगो दनके को चा, मेरो मन असांत बनेर जिन्दगी पता भंग भाय को चा, श्रीमती छोरा चोरी नार्ती नार्ती नी देखदा थर काम न थाले को चुँ, मा अब जती बाच्चु, सांती संगा बाच्चन चाहांचु, केई मलम लगाय दिनु परे गुरू, जती सी, अब जे भयो भयो, ती सबै छोडी दिनो गरा सांती गरनु पर चा, मन मा केई सांती मिलने चा, एसो पात्र पलटाएर, तेशका लागी फ अबिवादन गरे रा निश्किन्चन, वसंते पनी गुप्ति कोठा बाट निश्कन्च, उसले बुजे को गुरू सब्द को अर्थ एक पटक फेरी सम्जन्च र अर्थ बोद गर्नक होच्च, गुरू भनी को अंदकार बाट ज्यालो तीर डोर्याउने आदर्श हुन, तर अंका पंद्र, एसे गरे अर्को दिन पनी जोतिशी बाबाली वसंते लाई संकेत गर्चन, वसंते ले इसारा मही कुराबुजी हाल चा, अर्को नहीं कानी वाला कोई आउँ दै चा, तो लाम हल बेच मा सानू क्याबिन बनाएको ठाउँ चा, तो खास-खास समय मां मात्र प्रयक माँच, त्यां बसंते पित्र पसे पची बाईर बाट चाबिल आउने चलन होंच, तो क्याबिन को भित्र बाईर बोले को सवे, सुन्न मिलने व्यवस्तार गरियक होंच, वियाईपी आउँचन, तो दिन का वियाईपी नाम चले का डाक्टर होंच, तिनी त्या गुरु, मेरो कल्यांड गरि दिनु परियू, जोतिसी, अजुर को मन मा असांतिक शरी पईदा भयू, तेसको घटना क्रम, खुलस्त राकि दिनु भयू बने ग्रासांतिगर्न सजिल होनी च, डाक्टर, गुरु यो विगत को कर्मके कारण मन वित्र असांतिको ज्वाला द बनाये का हून, जब हो मा डाक्टर बने रह सेवा मा आएं, तेस मेला बुझें डाक्टर को काम बने को शेवा जस्तो मात्र होतो रहेचा, कमाई पनी थोरे भनी। पुबई एक ए चेत्र को वायकोले जीवन चलावना सजील हुन थियू। एकले अरकाको कुरा भुज थियू। जीवन सवहात्र पोण बाहत बरन मा थोरे थोरे आमदानीमा पनी अगाडी बढ़ियू। आम नेपाली को तुले नमा हामर जीवन उत्तम थियू। प्रारमबमा डाक्टर बनिर ये चेत्र मा प्रविश्गरी शेवा मुला ग्रूप मा क्याम गर्दा पनी खूची थियू। विस्तारे विस्तारे घर परिवार बाट पनी डाक्टर को कमाई। ये ती मात्रे होरा पलान डाक्टर ले कत्ती धेरे कमाऊँ छो बंदे बड़ी कमाई को अपिक्छा कातना थाली। डाक्टर बने रोगी को शेवा गर्णू परने ठाउं मा द्यवसाई ग्रूप ले स्वस्च न थाली। शुरुमा योटे अस्पताल मा पशी आनांदले काम करनी मा पशी पशी धेरे उटा अस्पतालर मेडिकल धाउं न थाली। ये सली धेरे अस्पतालर मेडिकल धाउं दा कमाई बनी केई बड़ी ने होन्तियो। एस बेला मलाई मौसुस भयो कि आफाइं मेडिकल संचालन करना सक्कियो वनी कमाई बड़ी नहीं होने रहे छो मौ डाक्टर, स्रिमती, नौर्स, हामीले केई समय पचिने योटा सानू मेडिकल संचालन मले आयू मौ और को ठूलो अस्पताल मा पनी काम गरती मेरी स्रिमती, हामरे मेडिकल मा पून कालीन रूप मा रहे रख काम गरना थालीन मौ ब्यान बेलुका हामरे मेडिकल मा बसती और को ठूलो अस्पताल मा आयका विरामी लाई, और को पटक हामरे मेडिकल मा रिपर गरती यही समधे पची हाम्रो मेडिकल मा विरामी हरुको भेड़वार होना थालिए। हाम्रो मेडिकल मा आउने प्रत्तिक विरामी को आर्थिक, स्यामाजिक, सईचिक, मनवाई गैनिक तता राजनेतिक अवस्ता को अत्यन करी सेवा उपलब्दे कराऊं थी। सामन्ने विरामी वैका मान चलाई पनी बिल रामरे उड़तियों। देरे नेपाली हरुक गरीब अशिचिक ज़स्ता देखिने तिनी हरुलाई स्वस्त का बारेमा तर सायरा डौर देखायर मात्रा हो सदी उपचार गर थी। अरुबेला मही हूँ बननी गांटी राहाद मा सुनको मा मोटा मोटा गवाना पईरीनी मान चलाई पनी स्वस्त का बारेमा सम्जोता गर्ण हुन्ना भननी इस्तितिमा पूर्याउं थी। डाक्टर ली मेडिकल आफ में खोलने रत तरीका जाननी ओवनी नेपाल जस्तो मुलुगमा पईशात बोरा माहलेर गोदाम मा राखना पुगनेगरी कमाईनी रहेचा। मै ले तु अनुभाब करी। मेडिकल बंदा देरी कमाई अस्पताल वाटर हुंतो रहेचा। मेरो ध्यान अस्पताल खोलना तीर लाग्य। नेपाल को कानुन दैबली जानुन बनी जस्तो नेपाल मा जस्तले जे गरेपनी हुनी। अनुगमन गर्नी निकाई बेकामे कारेला जस्ता भईशाके का थी। राजनितीमा भईकामती लुआठ हरुली हरेक चेत्रमा निर्देशन दिन्ती। साच्ची के अनुगमन गर्ना कोई आयालीकती जिनिस्चुगाई पुगी हलनी। नेपाल तकमाउना का लाग्य। शोन मुलुक जस्तो लाग्य। विदेशियोरुपनी नेपालमा स्वास्ता शेक्षा रसुचन प्रविदीमा लगानी करना लालाई देखिन्ती। पुरा बुजनुमाच मैले बईताई शिक लगानी का संदर्वमा एतिनी बताउना चाई। मैले अस्पताल खोलनो अगी थोरे अनुसंदान पनी गरी मेरो अनुसंदान कस्ता अस्पताल नापमा चन कस्ता गातामा चन बनने थिय। अस्पदाल खल्दा संचालागरुने डाक्टर भयका अस्पदाल नाफामा गईकोरा, मेडिकल स्फित्र बुजे का माच्ची कॉम भयका अस्पदाल गाट मा गईको देख्यू। मेरा जेठान रा सालोग मेरो भाई पने डाक्टर भाई कोली उनियरू संगो छल पल पची मेरो अगोई मा डाक्टर को टीम बनाय रेवट्रा अस्पताल खोलने नेनाई गरियू। आमीले अस्पताल का लागी जगा हेरियू। अलिक कुनामा 7 रोपनी जग अस्पताल का लागी खरिद गरियू। बांकी 14 रोपनी जगा संचालक ले बेगतिका दुरूप मा खरिद गरियू। तेई पईशा आमी संग थियो, बांकी पईशा दिना बैंक घरू ने आमी संग आये, ठोलालाई चाइन सानालाई अइन बने जस्तू, नेपाल गो सम्पुन राज्य पणाली तेशली चले को भान उन्तियो, आमी ले तेश चेत्र मा अस्वताल कलागी भवन बनावन थाले आटाई मोटो रकमाम दानी गरिऊं, अस्वताल पूर्ण रूपले तो एर भवाई पजी, अस्वताल कलागी चाइने सामान खरित गरनी योजना अगाडी बढ़ाईं, बौंगा बौंगा सामान, विदेश बट लियाउन परनी भवाईकाली, बन्सार शूट का लागी नेपाल मा सरकारी अड़ा मा अड़ार हाकिम को इस्तर अन्सार को भेटी चड़ाय पजी, सवय काम समय मा पूरा होदो रहे चा, आमीले अनुबाव तो पनी प्राप्त करिऊं, आमीले हामरे अस्वताल का लागी भने धेरे मात्र मा मेशिनरी सामान बंसार सूट मा लियाए सामने बिरामी बाट पनी फकाय फकाय मोटो रकम अस्वती ब्याहिनी रहे चा, असपादल संचाल घृपु राष्ट्य इस्तर मा नेट्रोग खडाग गरे रा काम गरियों, यता बाट बिरामी उतापठायो कमिशन खायो, उता बाट औरकु मा पठायो कमिशन खायो, अस्पताल मा के घटना घटी हाली बनी मिलाउना सक्ने अन्षत मां मस्वयम पूएं। आमी तीनी हरोलाई भारत का भिविनन स्वार मा पूरे हो थियूँ। इशबई काम मा हामी लाई बेला मा समस्य तथा दमके आउने भायकाले गुंडः हारु को स्वयकपने हामी ली राखते हूँ। अलेली गर्दे अस्पताल को माध्यम्बाट आमीले धेयरे मांचे को म्रिगोला प्रत्यारुपन गर्नी काम गर्णी। मन मा डौर आये पनी पईशा को अगाडी सबई काम जायज हुदा रहे चन। मन मा भएतराज के अई हुदाई न थियो। म धेयरे अस्पताल को शेर होल्डर पासेर नावा व्यवस्तित बने को थियो। म ज़ता हेयरे पनी पईशा मात्रा देखती। आम्रा अस्पताल मा धेरे डाक्टर अरू अब्यास मात्रा गर्ण पनी आऊंती उन्हेर लाए खासे पहिछा पनी दिनु न परनी कुने पनी आप्रेशन गर्णो अगाडी विरामी का मांचे को सवमती लेप्चे समेत लगायर लेन्तियों देरे बिरामी सिकारू डाक्टर अरू अब्यास गर्दा मौर्थे पनी मेडिकल कानून ले मेडिकल व्योशाई हरू लाई सुरचित्ने गर्णो थियो मांचे मरी आल्दा पनी खासे समश्य परदए न थियो अस्पताल हरु मां हाम्रा अगाडी मांचे अरु मरी रहाद आपनी खास्साइ फरक भावना उत्पन्ना होदाई न थियो आम्रा लागी युटा केस मात्र हुन्तियो विरामी का आपनतमा परने चोट को आमी अनुमाना ही गरदाई न थियो आम्रो दीन चर्या एसरे लामो समय बहित्यो काईडे काई कुने कुने अस्पताल मा बिरामी को चाप कौमी होदा आमी खर्चर तेहीं भाइका औरु बिरामी लाइ थोपर चुंँँँँँँँँँदा जाने परती फाइदा ही फाइदा मात्र हुनी मेरो व्यवसाई केरियर को अंतीम समय मा कोरोना रोग को प्रकोबायो यो महामारी चाइना बाटा प्रारंब भएरा संसार बर फईलियो अमेरिका, इटली, कोरिया जस्ता भिकसित मुलुक बनी कोरोना बाटा नरामरो संहा पिरो लिनपोगी संसार बर का मुलुक मा दंजन को ठूलो छेती भईयो जता तते भायर अत्रास मा अत्राइतियो रोग प्रारंब भएको मुलुक चीन मा तेसला नियंत्रन गरना आउसदे उपचार का साथे लोगडाउन को समित अभ्यास भईयो लोगडाउन को परिस्थित संह देरे मांचे परिस्थित बनी तेसको अनुभुती समित गरी बाईरल प्रभिर्ती को रोग नियंत्रन करना लोगडाउन बहुत उपएगी देखियो यो रोग को विशयला लेरा चीन रा अमेरिका को शीत युद्ध जस्त इस्तिती देखियो संचार भरबाट चीन ती राउला उठाएको इस्तिती पनी संचार माध्यमाई अंत्रास्थ उडान मा नियंत्रन गरियो देरे का ब्रह्मन योजन हरू रत्त भई कती ब्यवसाई हरू ब्यवसाई तोस्नावस भई पची आत्मा अत्या समेद गरिको खबर आउंत्यो विरोबाट भईले को समचार ले बीशो मानव समदा इस्तब्ध हुन्ती अलिक पची भारत र नेपाल मा पनी रोक को प्रभेश भईयो यता पनी हाकार हुना थालियो संसा सरकार ले लोगडाउन को खबर भाईर निकालियो नेपाल पनी भई त्रास्र संकट को भूमरी मा फश्यो सरकार मा हुने हरूली कुरणा को प्रकुप देखाईरा ब्रह्मलूट मत्चामने काम गरे को जनता मा आवास्त भईयो तरब बोलने को संकट को तरबार सीर माती समयले ने उठाई पची बिक्रम संब्ध देजार बहतर को भुकमपाउंदा मुलूप जसरी भाई मा फशे को थियो तिस्वेगरी कुरणा कालम पनी भाय गरस्त बनियो नेपाली राजने तारू राष्ट मा संकटाऊंदा आपू बने माला माल होने इतियां स्रस्त बने गोछा बिक्रम संब्ध देजार बत बहतर साल को भुकमपाउंदा सरकार मा बोशने ले के सम्मा गरे तो तमाईली भन्न भन्दा पनी काश्मांडो का जनताला इस्षोदे पुक्ष कोरोना को समय मा पनी इस्तिति निक्के गारो भईरा आयो तर सरकार जिम्मेवारी भीहिन देखियो आमीले पनी यो समय ब्यवसाइक बातबरन का लागी उत्तम ठानियो रोगी बाडनो रोग बाडनो अस्पताल संचाल का लागी चार बाड आय जसते हो आमी अस्पताल संचाल घुर को एवटा कोट टीम ले एवटा गोप्पे बईठक राखियो संचार भायक रस्त भायक कई बिला नेपाल मा पनी कोरना रोगी हाथत तही बड़ी कोरना को प्रकुप दोई चरन गरे रहायो आमी ले शुरू के चरन मा अस्पताल के नेट्रोग बाट अजब भायला प्रत्सान गरियो पहिलो चरन में लापरवाई भायो आम मानिश ला तर्शायो एस पजिता मानिश पईशा को मतलब नरा के अस्पताल होई जिये रोगी का कुरुवा समेथ कुरुवा पसन नसकने अबस्ता भयो आमी सिधे अउस्दी पसल संगा मिलेर हो एती अउस्दी लागए भन्र फोन माँ विरामी का आफंतला वन्ने गर्थियों बिल बनाऊने सम्मा बनाईयो मान चे महले पनी अउस्दी पसल लिल पूरणा को अउस्दी में एक रुप्या पनी छूट दिये नू बिरामिला हेलिकप्टर बाटा गाटमंडो बाटा बाईर और को जिल्ला सम्म बायका अस्पताल मा रीफर गरिऊंग बेंटिलेटर को सुविता अस्पताल मा कौम नहीं बायका थी योटा अस्पताल मा बेंटिलेटर सुविता का आट दो सुटा बेट हों थी 20 लिटर सोयत को बेड पावन पनी, मंत्री सम्मा को पावर लगाउनू पर नी, अस्पताल मा दो सटा, बेंटी लिटर सोयत को बेड मा राउंडिंग मा डाक्टर बुलां जहूं, डाक्टर तर जाम बमटिसे सांवा नहीं होंति तर हामी विशेशक्य मंदर चिनाऊं राउंडिंग डाक्टर को फी पंद्र देखी 20,000 असुल गर थियूं। डाक्टर लाई एक जना रोगी बाटर लेको दिन थियूं। तो बेला नेपाल मा अक्सिजन सिलेंडर को आतंक अपनी मज जाले रणके को थियू। पेशा वित्र मों सोयमले अपराद गरीको छू। प्रपईशागा लागे महिले लापर भाई गरेराने शुरु में के रोगी मर्न छोडी देको थियू। महिले जस्ते लापर भाई गर्दा अरको अश्पताल मा विरामी नचीनेर मेराई छोरीको श्रिमान ज्वाईलाईने मारी दिये छन। के समय पचे विश्व भरिवाट कोरणा नियंत्रन हो दे गयू। विश्व का प्राई सबय मुलुक्तो आतंको को अवस्ता बाट सामन्य अवस्ता तिर आय। कोरणा पचे फेरी संसार में डेंगू को लहर आय। तो बेला सम्मा मा शक्रिय व्यवसाई काम बाट पचाडी होटे को थियू। अश्वताल को निर्तित पनी मैले छाडें। गार परिवार लाई समय दिना थालें। तेस बेला मात्र मलाई धेरे कुरा गलत गडिये चा वनेरा चेताय। मेरी छोरी का पनी बालवत्चाशन। तिन हरू म संग जुमिन चन। तेस बेला मलाई लाग्षा उनिहरू को बाबा को अत्यारा मा नहीं हूँ। आज काल मा अश्वताल गएरा पवित्र मन लेरा सेवागर्चु। तर बिगत को आपनो करमली मलाई भात्पति पोल्चु। मन मा पस्ततापको जलन च, देनमा शुक्क चाईना, रातमा निन्राज चाईना। म समाज को नजर मा इज्जदार, कानुन को नजर मा इम्मानदार देख्ये पनी, मेरो आफने मल्यांकन मा म अपराधी हूँ। मेरो अगारी धेरी डाक् потом शाथेरो अपरा धीने देख्शुू गर्द धेरी डाक्टर होडले राम्रर कामपने गरे का छन। राम्राको खोलोड़ेयर समाजलन चुसने डाक्टर पने पाइला, पाइला माचन। मलाय लाख्ण, नेपाली जन्तारु बने का विचार आरून, जये बने बनी शाने, जये गरे बनी होने, पैसा लुटो लुटो एरी रहने, एत्ती सम्म की आउस्दी को मिती सम्म नहीरी खापपई खाने. येस्ता मांचे बशेको नेपाल जस्तो ठाओमा स्वास्त्या शेच्च्या संचार लगयात के छेत्रमा लगानी गरना विदेशेरू आउना लालाई छन सरकार बनी राजसो बड़े उट्चा बनेरा अनुमति दिना तयार छो महिले महिनेको बाटो फरकेर हेरदा मन अब नरक मा जानचु बनने लागशा मा बाचुन जेल सांती चानचु पर आजगाल जती जती मला फुर्षा दोंचा उती उती मेरो आत्मा जलचा जलनको राप अपन नसके कोली गुरू महाजूर को सरन महायको छु मलाई के ये सांती क को लेपन गरी दिनू परियो जती सी अजुरले सबय आफनो गलते स्वीकार गरेरा आफुला सच्च्याउने प्राण गरनु भैको छु निश्चाई पनी अब मनमा सांती को बाली गरना सकिन्चा ग्राव सांती गरनु पर्षा तेसका लागी पलाना गते सुम्बार आउनो आत्मा पूर्जी निदै इसामान देरा आउनो हला औनी ग्राव सांती का लागी शुल करू एक लाख पचास हजार लाख तोपनी देरा आउनो हला डाक्टर आउस्गुरु प्यां बार चा डाक्टर विदावहर जान्चन बसंतेले निशास्चिन दै वाईपनी सब्द को म अन्र मस्तिस्कमा वैचारिक्र भावनात्मग वहिंखार चाल संगे निरंतर तरंग हरू उत्पन्न होंचन। अंक शोर जोतिशी हरिनारन ले विशेष ग्राव सांती गर्न का लागी सोंबार उपयक्त देखे का होंचन। अन्य पुजापाट गर्नी रुद्री पढ़नी जोतिशी को काम वने हरेक दिन चसुगर्चन। उनको फी काट्मडू का अन्य जोतिशी को बंदा महंगो पनी हुंच। उनको फी महंगो ने भाईपनी सेवा ग्राईतिया आउनू उनिप्रतिको विश्वास। उनको फी महंगो भाईता आपनी उनले देरेलाई निशुलक सेवा अपनी प्रदान गरेका हुंच। जोतिशी भाबाली विच्च विच्चमा केई खाने बानी हुंच। वसंतेली नदेखी कान पनी जोतिशे भाबाली केई काम गर्नी करेका हुंच। विविर्न मुलुक का मांचे अरुपनी उनलाई भेटना आई रहंच। शेवा ग्राई देकी बायका मांचे रुआओदा जोतिसी आमालाई मन परेको हुदेईन जोतिसी आमा आपना स्रीमान जोतिसी संग पनी संतुष्ट न देखी को जस्तो परिष्टिती बसंतेले मासुष्गार छा जोतिसी बाबा बसंते का मेदबाब मात्रे हैन रोजगार दाता रग्यान दाता पनी हुन आपना ही भुवाले जनी छारी देखाचन इसने अपनी उत्तिके प्रदान गरेकाचन तो गर का दनी जम्मा दोई जना ती दोई जनामा पनी पूर्ण मिलाब नवयको पूर्ण बहन द purchased list. बशंते तेहाई ज steel को जोरो बने रह बसता पनी कि इसत है श्थी अपन्я। ऊं औरो ये देखने गरी मनमुट्राब का कुरा उनिहद्वले बेक्ता गर द unbelиль भर्ष अहु शम्मा बशंते ले तेहाई जोरो बने रहाः बसता दोई को मन्य मन एक norबै को इसतिति पाइंग बैलेंच चा इज्जद चा सारा भक्तजन को विश्वास चा तर पनी जोतिसी बाबार आमा को कोण मेलन चाई ना जब सम्मा वसंते ले एकुरा बुजे को थे ना उँ खुशी थियो जब वसंते ले तू परिष्टिती को पहिचान गर्यो तब उसको खुशी पनी हरायो उतो घर को सदस्यनी बाय को महसुस गर्चा तो समस्या कि यो पहिचान गरी समधान गर्ने का लागी चिन्तीत बन्चा उसले विदेश्मा रहका जोती सी बैबा आमा का छोरा अरु संगा संपर्ग गरी बुज नखोच्चा उनिहरू विदेश्मा रहका आर बिये पनी उतेई गरेकाली सांस्कृतिक विचलन्मा परिगुर घर मा आउनन असक्नी अनी घर को आंतरिक अवस्ता था नवय को लुति सैंद्र मा विदेश्मा रहका जोती स्केंद्र मा अनयामीत कारिकं कारिकम चली रहèg को होंच नापली निहामीत रुप मा गरी रही को तिरपनी उनिहर को ध्यान के चिंचा कुरेई कुरामा वसंतेले खनाल अंकल संगा सोच अंकल आमरा जो तिसे आमारा बाबा को रामराई संगा मिलन छाई न तिसको क्ये कारण होना सक्षा अजर लाइके ये थाचा की खनाल बंचन तो घर को शोरो बय को छस छो बर्ष देखी ये घर मा बसे को छस जो तिसी अरिनारन को पीए बसे को छस आमा को मायबनी उत्ति कई पाय को छस अनि मलाई स्वत्चस मो ता आकल जुकलावनी मानचे पता केटा बसंते के निराश बंच उफेरी खनाल अंकल संग कुराव गाड़ी बढ़ाऊंच के थाब अई पताई दिनसन अंकल खनाल बंचन बाबु एर यो सोर हो यहां घर ठुला अठुला होंचन मानचे का मन बनी सान साना होंचन येवटे घर मा बसे का मानचे का पीजबनी भावनात्मक संबंध हो दैना अजा पती घर मा श्रीमान श्रीमात्य को भीच मा ठूलो दूरी होंचन येवटे खाट मा सुच्चन तर सपना हलाग अलग देख्चन तेरा मेद्बा एकदम मनकारी चन सोय गी चन आपने श्रीमात्य लाई प्राण भंदा प्यार ठांचन यो समाज को भलो चांचन तो लाई आउदी माया गर्चन तो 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 लिए प्रतक्षे अनुभति करेके अलाश तेरी मीतामा पनी एकदम असल शिन आपना श्रीमान को एकदम ख्याल राख्चन तो लाई पनी आफुलेने जन्माई को छोरो भंदा प्यार ठांचन रा माया गर्चन उनिहर को घर मा परिवार मा केई कमी कमजरी होने नदे बाबु मान चे उन केई भाय होला मन दुखे को बेला तो इले राध दिने काम गर आपना छोरा आरुका यादले पनी सताओंद हो काईले काईत बसंते फेरी बन्च परिवार असल हो मायालो छन तर उना आरुका आपस्मा मन प्रसन्न भईको देख दीन तेई भायर आजकाल मलाई समे चिन्त लाग्ष मलाई पनी केई विषय माचाई संकाले लंका जलाउनु पनी भायना बाबु अब तेरु काम तो घर मा सदै खोशी दिलाउनियो तोईले घर का और वेवार को संतुलन मिला है यत्तिका मांचे और को जुनिमा समेद भेर दैनाश एसरी केई बेर को गवगाप पची उनियरू त्यां बाटा शुटिन चन तेस कुराकानी बाटा बसंते को जिग्यां सा समाधान हो दैना उचिन्तीत पर दै जोतिस केंद्रमा फरकन चन मानु त्यां केई नवई जशरी नियमीत काम चली रहको चन दीन हरू ब इत्ते ही जानचन जोतिसी बावा केई बड़ी नई अडबडाओं दे गई काऊंचन आयमा को उदाशी पन देखदा बसंते लाई पनी केई गरों कशो गरों जस्तो होंचन एक दिन ए सरीनी समय बेतने क्रम मा जोतिस केंद्रा गारी प्णरी को भ्ष्यान आयरे रोकिन च lle तोलोर रहे को सुरक्चा कर्मी पनी अलमलींच hours किने प्रहणी आये वने रास्ते रहे चकीठ हुंच प्राइड ले जोती सी हरी नारं काहा उनुचा बनेर शोच्छन, जोती सी माती रहे को थापाये पची प्राइडी सरासर माती नहीं उक्वन्चन, त्या ओरी परी को बातवरण मा अनेक थरी हो अल्ला गाई गुई चलन थाल्च, तेत्ती खेरी बसंते पनी क्यां पसबाटा घर आये पोक्ष, त्यांको बस्तु इस्तिती भुजे पची उपनी निक्कै डराऊंच, उसका मन मा अनेक पुरा खेलचन, त्या अनेक थरी का भ्याई प्यरू शेवालीना आऊंती, ती मद्दे बसेले गटबट गरे होला, उसले घटना क्रम लाए, तेसरी हेलच, अनि त इसको समाधान क्ये होला भनी चिन्तित बन्च, जोद्धिसे आमा न्याउर मुख पारेरा बांचा कोठाको एककुर्शीमा बशे के होंचिन, बांचे दिदिले डाडस दिने कोशिस गरी रहे के होंचिन, बसंतेले आमाला इस्षच आमा याकीन प्रारी आयरा बाबालाय ल दूला मांचे लाइ प्रारी ले लगेरा मार दैनन, प्रारी ले कीन लाइकु तो एकिन भाईपाची आमरा मांचे लगायरा छुटाउनु पर्छा, अब इस आरा अभिवारा त्यरों टावका माहिको छा, तों परिपक्क युबा भाईको छास, परिष्टिति लाइ तों समालनु पर्छा, मेरो सदैवा तनलाय आशिरवाच्छा, तों मेरो छोरा होस, मा ढले बनी पनी तों ढलनु होदैने बाबु, बसंते आमा नजीक जान्छा, आमा को तुवे हाद समाउचर बन्चा, आमा मा बाबालाय जस्चरी भव्वेनी छुटायरे लियाँचु, आमा जोतिस केंद्रमा दिनाओ धेरे शेवागराई आउथी, तीनी अरुमा अपनिया नेक प्रकार को तरंग पैदा भईकोतियो, प्रारीकुमा गएर बसंते ले जोतिसी बाबाला भेडचा, आपनो चोरो सरागो बसंते संग कुरागर्दा उनको शीर जुके को होंचा, मलाय क पसेले फसाय बाबु बन्चन, बसंते के कस्तो अवस्ताचा बने रखुराकानी गरी सके बची, त्यांका प्रारी अरुशंग शोत्पुच गर्छा, जोतिसी बाबालाई लागुपदार्त कारबर गरेकु कशुर मा छान्मिन का लागी प्रायर ले नियंत्रन मा लेको रह बसंते यो हुनाई शक्ते न बनी त्यांका प्रारी अधिकारी हरुलाई भांचा, प्रायर ले उत्तर दिन्चन, अहले आमे अनुसंदान को चरण मा छों, वा निर्दोस भई छुटन होंचा, अनी कसुर अभ्योग प्रमाणित भई कानुन अनुसार्षजाय होने छ, एरे चिन्ता लिनुपरदैना, जे होंचा, ठीक होंचा, ताइरे गर्नोर्षज, उत्या बाट गर फरकेंचा, मन मा प्रस्ण का बाड़ी हरु बर्चा, याम का खारे जाइं उर्लन्चन, उसको मन ले बन्चा, यो सवै कसाई को सडेंत्र हो, उ छो बर्चा जोतिसी बाबा को सम आपुली संकलित करेको खबर आमालाई बताऊंचा, त्यां बाण्चे दिरीपनी भाईकाली आमाली बसंते लाई और को कोठामा लेर जान्चिन, र धेरे भेर घटना क्रम का बारे मा सोत्पुझ गर्चिन, बसंते ले पायका सुचना अरुसवाई आमालाई बताऊंचा, आमा चिंतीद बनचिन, मान्चेगो जिवन कुमाली को चक्र जस्तो हो यो गुमिर अंच, जिवन मा कईले घाम कईले छाया बनते, आज फेरी बसंते नया अनुभुति गर्णा कोई को छ, संदै इनचिने का मान्चे को अनेकन कानी को अनुभुति लिए को समझन छ, उसको दैनेकि मा गडबड भाईको होंच, तो घर को निद्रा पनी गायब भाईको च, सबै लाई कती खेरा उज्याल होंच, अनि बाबालाई बेटों भन्ने भाईको च, बोले बल्ट ब्यान बसंते खाना लेर जान्च, ब्यान आट वजे देखी, नौग वजे सम्मा आपनत बे गाड को प्रवंद गर्छ, सानु ज्याल जस्त वाटा कुराकानि गर्नी व्यवस्ता मिलाई के को होंच, उनले जोतिसी आमागो धेरे चिन्ता गर्छन, अरू टोल चिमेकिले के कसो बने तेस बारेम अपनी सोत्पुष गर्छन, मा क्याई दिन मा छूडचू होला, तेत्त गर्छा मालनु पर सहाई बन्दा पसंते का आकामा आशू टलप लाई का होंच, दुबईले हेकर का लाई ढाडास देका होंच, बसंते ले केस कसरी अगाडी बर्दाई चा बने रा अनुसंदान अधिकेतला बेटे रा जानकारी लेंच, जोतिसी बावालाई गंभीर प्र जित गरियेको त्यो, जोतिस्केंद्रको आड मा ठूल मात्रामा नियमीत लागुपदार्था कारवार गरिको आरोप लागेको बसंते ले जानकारी पाउंच, उन्हें आपुपनी लागुपदार्था को सेवन करता भईको प्रारी ले बताउंच, बसंते ला योकुरा पत आमाले बनीन बाबु उनको तेजा नरामरो बानी थियो, उन्हें लागुपदार्था का अंबली नहीं थि, तोहले खाय को थाप पाउंदे न थि, तर उन्हें हालका दीनमा खाने ता केके हो केके सुई पनी लगाउं थि, यो बानी उनले बनारस्मा बस दिना नेपाल जा आमाले चोविशे घंटा उनको चियो चर्चो गरेरा पनी पार न लागने के गरन बाबु छोरारु पनी सानई मा बाईरा पढ़न पठाईयो, बुडा तेसरी कुलत मा फस्ताई गए, उनको एस्तो बानी देखेरा मलाई मरुजनिक पनी भाईको थियो, या शेवा ग्राई बने रा आउने देरे लागुपतार्था का दुर्वेशनि पनी थी, उनले येंती सामन राके रा धेरे लाई सप्लाई पनी गरता रहे थन, मलाई समे देरे समय ता धाव है न, मले उनलाई तेसो नगरनों भन्ती, आपो सम्मालियर ता खान्ती, तर अरुलाई पनी दिने गरती, तो यो घर मा आई पचे अलिक सजग भैर खारवार गरती, मले तनलाई समीर योकुरा कहिले भन्ने शकी न, मलाई तो तो समीर पुलत मा फस्तस के भन्ने निके डोर थियू, उनलाई प्रएडले लागे को माई एक मनले ता ठीके गरे जस्तो पनी लाग्चा, तर समय बलवान हुन्च, बाबु तो आमिलाई छोडेर न जाहाई, वने रा धुरू धुरू रू न थालिन, वसंते आमा को आशुपुस दै भन्च, आमा तपाई महान हुन्च, एसरी रुएर आपुलाई कमजोर न बनाउनो, सबै ठेक हुन्च, बंदै पीर नलिनुस वने सान्त न दिन्च, जोतिसी नहीं तो घार मा नवय पची, जोतिस केन्रा सुन्चान्च, कर्मजारी पनी फोंगा उड़ेकु चेरा लेर बसे काछन, जोतिसी आमा लाई पर्णु सम्मा पीर परिको छ, अब क्यो वला बन्ने चिन्ता सबै लाई छ, आमा बाट थापकुरा थ आप आई पची वसंते लाई आपों गुप्ति को ठामा बसे रा, और उने कसे को कानी सुने जस्तो लाग्चा, वसंते लाई भिगत प्रतिपस्चा ताप हुंचा, उसका मन मा प्रश्ण रू आऊंचन, मैले किना बाबा का गतिविदीर आम्रो संग हेरी ना, किना घर का को गरीब केटो, मलाई बाबाले माय दिनु हो, खाने पढ़ने ब्यवस्ता मिलाउनु हो, ज्यान आर्जन गरने बात बरन दिनु हो, दुनिया मा तेस्तो मांचे पाइन न, वाँ मेरो आदर्स वनुंच्यू, एक आदर्स ब्यक्ति प्रति कुने प्रकार को प्रस्ण उड़त पाइले राखनु जस्ता कुरा, उसको मस्तिशकमा चल्चित्र जाई फन फनी गम्न थालियो, ये कुरा सम्झना पसंते लाई परिष्टिती तेस्ते थियो जस्तो पनी लाग्छा, तर मनले स्विकार गरन सकी रहे को हो दैन, आज उसको अगाडी परिष्टिती को नया पान पल्टिये को च, जुन खुला च, तर सवै परदा वित्र जस्ताई, बियान खाना लेर बाबाला भेटन जानु तेस्तो गरनु बेलोका खाना लेर फेरी बाबाला भेटन जानु अनि शाजमा अमला शान्तो ना तिनु वसंते को दैनिकी बन्च, ये शरी तीन महिना सम्मा उसको दैनिकी चलच, तेन महिना पची अदालत मा पेशी होंच, तेस पची जो तीसी बाबा प्रारी चोगी बाटा अदालत होंदाई जेल पुक्षन, वसंतेले पनी कानुन व्योसाई अरुशंगा नियमित संपर्ग बनाय को होंदा, सजाय के कस्ता आउच बनने एकिन हो पुर्पक्षे मा जेल मा रहादा पनी नियमित वेट गाट का लागी उगई रहांच, चोगी मा छंदा जोस्तो भात लानूत परदाईना, तर नियमित रूप मा फलपल लेरे जांच, बाबालाय उसका तरफबाट गर्णू पनी कुरामा केई कौमी होना दिनना, कोई लेक आमालाय पनी लेर जांच, उता विदेश मा रहे का छोर आरूले योग खबर्त सुन चंतर नेपाल आयरा केई गर्णा सकिंचा की बनेरा प्रयत्मे गर देनन, आमाले फोन संपर्ग गर्दा जे हुंचा कानून अनसार हुंचा नार्तिनु मात्र भंचन, और उताप संपर् परिवार भाई संग नियमेद संपर्ग मरई उनिहरू का समस्या को पनी ख्याल राक्षा, परिवार समाज वरू बीग्रियेको मा चिंतित पनी छा, देश भरका परिवार मा सहजता नभई को मा सामय गर्णा सकिंचा, तेत्ता पनी उसको ध्यानकेंदित भई राके के पर्मा एस्तो परिष्टिती छा, जीवन तनाव ग्रश्ता, उता उसको इसनाफ्तकोत्तर धको अंतीम परिख्या पनी आई भई कोंचा, बसंते लाई चारे तिरको तवाब्र तनाव चा, उस सम्दन चा, तनाव्र दवाबले नहीं मांचे लाई खारेरा योग्ये उत्रिण गर्णु पर्छा, एसका लागी मैले तयारी रामरु गर्णु पर्छा, मा सबई परिख्या उत्रिण गर्ने चु, ये सरी उसले आपुलाई मानसिक रूप मां तयार गर्छा, बसंते ले सबई कुराको व्यवस्तापन गर्दै जान्चा, आजगा दीन माउपू जट्ती खुरागरी पनी समय मिलाई दिन च, बसंते हस बंदै गंबीर बने रा सुन्ना तयार बन च, तेस पची जो तीजी बाबा मनना थाल चन, बाबु, मेरो जन्मा पांस्तर जिल्ला को योटा गाउमा भईको हो, मा जन्माने वित्तिके अती रोगी थिया आरे, औरुल गरनो भई छ, दामे जाकरी लगाउनो भई छ, केई गर्दा निको भई नच, मा सारे कमजोर अनि पिलन दारे थिये तेस बेला, भुबाली एक पटक धनकुटा मा जोतिसी को मा लेरा, चिना हेराउना जानु भई छ, ती जोतिसी नेपाल को पूर्वी पहाड मा नाम कमाय क जोतिसी रहे चन, ती जोतिसी ले मेरु चिना हेरे पची, बच्चा मातला जस्तो छाईना भई छन, तेस बची भुबाला निक कई पीर परी छ, भुबाली ततकाले तेसको समाधन की होला भई र, प्रष्ण गर्णु भई छ, जोतिसी ले एसके उमेर को केटा समा मित लगा किना कि वाले मलाई जोस्री पने बचाऊनु थियो, एसक्रम मावान निक कई दिन हराऊनु भई, खस्दाई जाना आर्तिक इस्तर कमजोर रहे को, र, तेरो बाबा पनी मेरे उमेर को देखे बची, वाले मित लगाउने प्रस्थाब राखनु भई छ, उल्यरू मित चाटक पे निको भाई छा, तेरा भुवा चाहिं बारम बार बिरामी हों थे आरी, तेस घटना पजी मेरो भुवा को मन मा, जोतिसी प्रतिको आस्ता एका एक चुली रह गए छा, एसको केई बर्स पची मलाई लेरा, तेही जोतिसी को मा जानु भाई छा रा भनु भाई छ मा पनी मेरो छोरालाई जोतिस विद्या पड़ाऊंचु, एसको भाईश्य कोस्ता राम्रो संगा हेर दिनु परिम, एसले जोतिस पड़ना सक्चा था, एस पची नेणै राम्रो गर्नु भाई छा, औनी जोतिस पड़ना सोजिला होस बनेरा, जोतिसी ले बनारस को एक आस् अधिये न, चलान पनी थे न, गुरु कुल पारा मा चलिको आस्रम नई नेपाल बाट जानेरु का लागी मुख्य गनतब्व्य बन्थे, मौईले बनारस मा राम्रो संगा पड़ना सकी न, म पाढ़ मा जन्मे को बालक बनारस को बात वरन मा टिक न पनी निक्काई गारो भ गुरु रश्यवक हरुको आफने पोशाक हुन्तियो, अनुशासन राचरन निक्के कडा हुन्तियो, सबै का लाम लाम दारी तथा कपाल हुन्ति, गुरु अरुले आमिले था नबाय का पनी के खाने कुरा खानतेर नईतिक आचरन पनी बेगला हुन्तियो, बेला बेला मा शेविका को सेवापनी प्राप्त गरती बनारस का सबयी गल्ली हरुमा नेपाली भासी जन समुदाय भेटिन थी अली अली गरते नेपाल तीरको न्यास्तों नी लागन छोड़ियो बर्शमा एक पटक भुबा पनी भेटना आऊनों होंती हो नेपाल का प्राई शबयी जिल्ल मामा पनी आयरा व्यवसाय मा समलगन होनु भाई को थियो वानली साडी पसल राखनु भाई को रव्यापार खुब चले को थियो एस बेला नेपाली मुलका व्यवसाय पनी रामरे चले को थियो माईले शास्त्री तव को पड़ाई गर्दा जो तीसी आमा समा भिये गरिको ह एक पुस्ता अगाडी देखी नहीं तिया पशे को परिवार्तियू। वहार को पाड़ गर भोश्बूति रहरी। मौ शास्री पड़े कई समयमा बनारस को गलत संगर्त्मा परी। लागू पदार्त स्यवन गर्न पुगें। मौ लेती सामन हरू एता होता बेचेर पनी पईशार आमराई कमाई। मौ बिग्रिये को देखेरा। मेरा ससरा बाले हामिला काटमंडो पठावने सुर्शार गर्नु भय। मौ आरूले काटमंडो आयरा गोरी घाटमा दुईरो पनी जग्गा हामरो लागी किनी दिनु भय। शुरूमा आमी नेपाल आयरा ते जग्गामा टोरो हालेर बसन थालिं। तो समयमा काटमंडो मा जग्गा को भावत्यती महंगो थे न। मौ आले बनारस बार्ट काटमंडो आउधा सास्रीत अको पड़ाई पूरा गरेको थे न। पूरा रुपले जोतिसी पड़ाई को ज्यान पनी थे न। मौ आले तेया को अखडामा गएरा नकली सर्टिपिकेट बनायरा काटमंडो आय जोतिस केंद्र ख़लिं। शुरुमा जोतिस केंद्र मा मांचे शिवा लिना हो दई न थे। महीले पस्पति छेत्र मा लुकी छीपी लागू पडाथा सप्लाई गर थे। पईशा र्याम्रो कमाई हुन्तियो तो पईशा ले काटमंडो को वसाई सहज बनाय। पछला दीन मां तो मां काटमंडो को नामी जोतिसी कहलाई मेरो एक छत्र राज भयू। मांचेले पत्याई पची कसे को कही लागदो रही नच्छौ। छोरा हरो लाई सानही मां विदेश पठाई। छोरा हरो अलिया लिगर देटाड़िये तो घर माई पची तो प्रतिमाय गर नथाली। लागू पदार्थ को व्यापारले मलाई आर्थिक संकट को वेलामा सोयग गरेको ले लुके रतो व्योसायलाई मिरंतरता तीं लागू पदार्थ का अंतराष्ट कारोबारी हरू मसंग जोडिये मैले पैसा धेरैने कमाई बर्दियामा चारो टक्र से फर्म खोले रा चालिस बिगा जमीन जोड़े को घू तो नौलाई समे थाचाईन मेरी श्रीमातिलाई चाई थाचा तर कईलै हर्म गईनन मैले धर्म को र परमपरा को आड़ मैं आपनो नाम कमाई तर वीत्र भीत्रे मां पस्ट से आपको जलन मां थी मेरो आत्माली मलाई धिकार्थियों, मेरो मन सांता पार्ण मोजस्ते प्रकेतिका सेवा ग्राई आओंदा, उन्यों को सबही कथा सुने रा, आनन न बांतें, तेशो गर्दा, मेरो मन सांता होने भाई को लिए तो काम गरतें, तो मेरो घर माई पुगिश, पांस्तर को पवित सोज बल्यों बनोस भनेरा तनलाई संकास्पत सेवा ग्राई को कथा सुनाये को हो, असल परिवेश पायन भने मांचे बिग्रंचा भनेरा तनलाई सबही चीज बाटा बचायरा राखें, तो परिपक्क भाईश, समाज, भोजिश, ऐले समयले मेरो थप परीचे तनलाई दि तर अमांचे को जातने भेड़ो जस्तो होंचा, केची चले पची तेते ओई रिंचन, बास्तविक्ता जे हो, तो भने कसाईले सुन्दैन, बाबु हेर, अईले सम्मत प्रहरीले मेरो लागुपतार्थाको मात्र अनुसंदान गरेको छा, वची सुन कांड़को दायरामा प मेरा केई गलती हरुमा ठेकेरा मलाय उनी हरुले तो जालो मा फसाय का हुन, अब मा कानुन को कपजामा परी चकें, मेरो कसुर मा जसरी प्रहरीले अनुसंदान गर दैचा, तेस बाटा मा उमकन ही शक्दीना, बाबु अब तमिले जोतिसी आमा को सेवा गर्णु पर्छा, रामरो हेर्चा गर्णु आई, बांचुन जेल पालनु, मरेपची फालनु, बसंते ज्यालको बाईर, जोतिसी अरिनारें ज्यालको वित्रबाट, कुरा गरी रहेको द्रिश्य और हरुली पनी मत चाली हेरी रहेका छन, जेल वित्रका नाय केरक पुरुआ, प्रहरीलाय रि एदक कुरा गर्णु छ, जरको नमान है बन्दै, बीच-बीच मा बसंते लाय बन्दै जान्चन, उनी बन्चन, तो परिपक्क बाईश, एवट्या कुरा बन्चु आई, बसंते बन्चन, जोतिसी बन्चन, बाबु, अब मा जेल वित्रनाय मर्चु अला, मा मरें भनी, तो माहिले गाउबाट्ट तेरा बाबारा भाईलाय बोलाय रह, तेही घर्म बश्नु, तेरा बाबाले सानई मा नभुजी कनन नई, त्याक बरेकाचन मेरो लागी, मेरी श्रिमती तेरी आमा होन, उनको विवाद तेरा बाबा संग गरे देनू, चार जना को परिवाद पोन हो तिमेरो चार जना मते कोई अलग भयो भनी, मेरो आत्माले सान्ती पाउने छाईन, तोहीले एसको परिवन्द मिलाउनु पर्छ, मलाय बचन दे बाबु, जो तेसी बाबा बाट आपनो कल्पना भन्दा बाहिरका कुराहरू बने को सुन्दा रून पुक्ष बस्चंती, त बल्यो बन, तोहां कमजोर बन्न पाउन दे नस, तोहलाई अज्जय के कुरा भन्नो चमाईली, गहर मां मेरो पुजा कवठा में उटा बाकस चावी लगायरा राखेको, मेरो मृत्तु पचे तो बाकस कोलनू, क्या जगा को लालपुर्जा अरुकागज पत्र, चिठी पत् छेमाई आचनागवर्णू, गल्ती होना सक्छा, मांचे बाटा, तर तो सुधारी हालनू परचा, सुधार्न सक्किये न बनी जिवन दोस्त होंचा, अईले मला हेर्ता ये सकरी बसंते लाई, जोती सिह अरी नारने धेरे कुरा भनी रहे, बसंते ले मुन्टो हल्लाओं दै सुनी रहो, बीदेश में रहे का छोरा हरू लाई समझे को सब वन्दीनों है बनी उनले पांस्तार मा रहे का मीत लाई पनी समझे, औनी अन्तिम्मा स्रीमाति लाई बशन्ते त्या बाट बीदा मागे रा घर गयो बाटो कतिखे रा काटिये चा उसले थानई पाय न उ घर पुगिवेची मात्र जसंग भयो तेस बेला जेल रा घर को दूरीनी नवाई को उसलाई महसूस भयो घर मागे रा बीए सम्मंदी कुरा बाय और उस सवय कुरा घर मा आमालाई सुनायो उने हार दयमन नटार बने जाई जे हुनुतियो ते भयो देन बित्यो रात बनी बित्यो वलीपल्ट वियान खवर आयो जो तिसी हरीनारन ले जेल को ट्वाइलेट मा राती ने शौट को पासो लगाय रा आत्म अत्या गरे चन उनी पूरपक्षे मा थे क पॉसर प्रमाणि धोना बांकी नहीं थियो उनले सजाय को पूरवानुमान गर्न भ्याय परिवारला अंतीम संदेश पठाडे रात्म हत्या गरे दाज संसकार गर्ण अगारी कानुनी प्रकिरिया पूरा गरे लास पस्पदी लगियो अंतीम संसकार मा किरिया पुत्रि बस संते आफ हैं बश्यों ये सरी जो तीशी अरिनारेन को जीवन समाप्त भयों अंक शोत्र अरिनारेन को कारण बाटा अवसंते असल्रा परिपक्क बनियो इस नातको तर्त हो को पड़ाई मां विशिष्ट स्रेणी मां पास भयो उसको पड़ाई को भी से नेपाली संस्क्रि जो तीशी अरिनारेन केंद्रमा बसे का बेला उसले आंतरिकर भाई ये ग्यान प्राप्त गरियो जीवन भुजियो संसार भुजियो आपनो कर्तब में भुजियो उ यो परिवार प्रत्ति को सबैवा रिंडी रहनी छो ये दी उ हरिनारेन को मा नाय पुगई को भई एसरी सबाई तिरवाट परिपक्क बनने अवसर नपाउन पनी सक्तियो उ एकाई एक बिगत समझन पुगियो आपना जीवन मा जोडियेका सबाई मानिसलाय समझियो र सबाई लाय मन माने धन्यवाद कियो गवरी घाट मा रहेको घर मा उनियर वशी रहिका थी अब घर मा सुरक् कर्मी राखनी व्यवस्ता हटाऊं चा बांकी परिवार का सदसे जसरी बस्टन समय वित्ते जानदा जोतिसी अंक शत्र हरी नारण को कारण बाट बसंती असल्र परिपक्क बनियो इसना अतकोत्तर तहको पड़ाई मां विशिस्ट श्रेई मां पास वयो उसको पड़ाई को भी से नेपाली संस्क्रेती थियो जोतिसी हरी नारण केंद्रमा बसे का बेला उसले आंतरिकर बाईय ज्यान प्राप्त घरिव जिवन बुझिव संसार बुझिव आपनू कर्थभ्भी बुझिव उ यो परिवार्प्रति को सदैबा रिंडी रहनी छो एदि उ हरी नारण क अब घर मा शुरक्चे कर्मी राखने खर्च मात्रे बढ़ाऊन हो वनी शुरक्चे कर्मी राखने वेवस्ता हटाऊ चन। बागी बरिवार का सदस्य जस्चरी बस्चन। समय वित्ताई जादा जोतीशी हरी नारण ले भने का सबय कुरा घर मा भन्ना नसके पची उसलाई वित्र वित्रे छट पटी होदाई जाँचा। कसलाई सुनाऊं कसलाई सुनाऊं भाहिरै का बेलामा फेरी खनाल अंकल समझांचा। खनाल अंकल समय मागे रवेट्चा। सबय कुरा राख्चा। खनाल अंकल बन्चन। ओहो अरिनारण दायरे गंबीर कुरा उठाई चन। मरने विलामा कसलाई देको बचन पुरागर्न सक्येन बनी मृता आत्माले पिरोल न सक्षा। दाबू, येशको सामझिक पाटो अत्यन गरेर समधान निकालन। परचा। तो चिंता नगर यो विशय माँ माँ लाख्षू। कनाल अंकल बसंते को जीवन माँ सारो गारो का सोयग विबने काऊंचन। कनाल अंकल ले तेरे सामझिक वेक्ति संग परामर्श गर्दा जोतिशी हरिनार्वन कोईचा। पुरा गर्णुनई परिवार को कल्याण हुँच बननी निसकार्श निकाल्शन। एक बर्ष बसंतेले गाउंबाट बाहिर बावालाई उस अंगई बोलाऊंचा। यवटे घारमा सबै जना बसन सामध वैपचे घारमा खुशियाली को पुनरा गवन हुँचा। बिवागर्णी मामिलामा शुरुमा आमा सामतिमा उग्न सवगविनन। पनाल अंकल्ली संसार का बिविनन वेक्तियर को जीवनमा भयका खटना अरु राख पै। ती कुरा अरुबाट प्रिरणा लिनुपर्चा र समाज को नजर्मा बन्ने बाटो राखना उधैन भन्ने उधारन दिन्छन। नेपाल का बरिष्ट कलाकार साय तेकार हरुली पनी जीवनको अंतिम छेनमा पून विवाग गरेको उधारन दिन्छन। जीवनको प्रोड अवस्ताको विवाली जीवनमा असल सातिक भावना जागरीद गर्चन। उल्ट योधाको उधारन देर प्रत्षान गर्चन तरा आपो नेपाल आउन भनी नशकने बता हुँचन। सबै को सल्ला मा वसंते का भावर आमा को विवा हुँच। वसंते का भावाले कुने प्रतिक्रियाने नदेखाई स्वमती देखा हुँचन। बर्शों सम्मा उजार बने को पाखा बारी मा जम जम पानी परेरा पाखा बारी भरी नास्वाति फले को सम्धन पुप्षन ये सरी अत्तनते असाज र अफ्टेरू परिस्तिति मा टूटे का दोई परिवार को मिलन हुँच शुरू का क्या दिन अफ्टरे मासुस भैपनी क्रमस बात बरन साज बन दई जान्च जो तिसी हरी नारनले भनिका कुरा मत्य पुझा कोठा को बाकस कोलना भ्याईय को हुँदैना परिवार का सदस्यरू मात्रक मिले रत्तो बाकस कोलने हिम्मत गर देना फेर ही तियां खनाल अंकल को आवसेक्ता महसुस हुँच उनियरूली खनाल अंकल ले बुलायर मात्र तो बाकस कोलने निणाई गर चन बाकस कोलना गलागी साई जुराउं संद्र खनाल अंकल को उपस्ति धिमा उनियरूली बाकस कोल चन बाकास, खोल्दा, तियौन जग्धा को लालपुर्जा कमपणी जर्ता का प्रमाट पत्र हरू केई चिथी पत्र हरू होंचण तियाँ भई का पूरजा मत्य परधिया को 40 भिगा को रधारी रूप नगर को 40 भिगा जग्धा को गरी 8 वटा कमपणी का नाममा त्येस बित्रे वट्रा विशेश प्रकार को आकर्षक माला हुंच। एरदा सामने तरके अलोगिक हुंच। उनियरली चिठी खोल्चनं, चिठी जोतीसी हरे नारणलाई सम्भदन गरी लेखियेको हुंच। तुञ्ग नात उपादेये नेपाली भाआचा रशंस्कृति को जगेर्णा मा लागे का एक बिद्वान हुन। उनले समाज जेंवाको छेत्रमा उल्लेखे कारिय गरेका अचएं। नेपाली भासा रश्नस्कृतिको आदीम थलो शिन्जामा तुंगन आतले काम गरेकाली उनको नाम रख्यर्थी देशाई भरी फई देखो छो उनले भासा सायके रश्नस्कृति तथा कूल परंपरा को धर्मों मा लागने जो कसाई लाई पनी मान सम्मान गर्णु पर्च बननी धारणा राख्त दसन शोई काम गर्णी र अभियान मा लागने लाई प्रेणा गर्णु पर्च बननी तुंगन आतली जोतिसी हरी नारहन लाई पनी असल समाज सेवी र जोतिसी का रूप मा सुने का हुन उनियरु वी चिठी पत्रको आतन प्रदान भैको हुन्च तरा प्रतक्से भेडगार चाई भैको हुन्दै न बाकस्पित्र भेटिये को चिठी सिंजा भ्याली जुम्लागा विद्वान तुंगना अथु पाद्याई नेवपानी ले अरि नारहन लाई उपार स्वैत पठ चाई न तरा धेले जनावाटर सुने को चु अजुरले पूर्विये दर्शन को पूर्ण ग्यान आर्जन गरी वनारस छोडेर पवित्र भावनागा साथ काटमांड उपसपती नात्षेत्रमाई नेपाली संस्क्रितीर नेपाली भासाको निरंतर शेवा गरदे आउन भैक को मा रीदय देखिने धन्यवाद भेक्त गरदाचु नेपाली वासाको उद्पती थलो सिंजा भैली हुँ यही पवित्र भूमिबाट हजुरलाई सम्जन दैचु मैले काटमडो आउने मांचे का हात्मा यो पत्र पठायको चु एसाई भीत्र योटा मालाच जुन माला कन अरिवा तपायको पवित्र भावना को कदर गरनी चु उई तपायको मित्र तुंग नाथु पाद्याय नेवपाने सिंजा भैली जुम्ला तो माथी भनीको वेवरा सिंजा भाट्र पठायको चित्ति मा वयकोर तेसके मुनी स्वई पाना मा जो तीसी हरिनारनले बसंते ला बारे मां सोथ खोज गरीं वहां एक सत्य प्रेमी निष्टा वान समाच से भी हुनों दो रहेचा शिंजा सब्वेतार कनका सुंदरी मंदीर को बारे मां मैले अध्यन करीं अईलेको विशाल नेपाल को जग यही बाट तयार भैको रहेचा आमीले बोली रहेको भासा तेही बाट विकसीद भैको रहेचा उँआले टारा बाट पवित्र भावना को साथ तो माला युटा प्रतिको रूप माँ पठावनु भैको रहेचा उँआको पवित्र मन भैकाली मेरो बायरे आबरंने सच्या रूप सम्झनु भैक खोला तरा मेरो आंतरिक मुल्यैंगन मा पोडेको च नम शुद्धा सतनाएलिन धेरेको गूपतिकुरा शुने को च यो शमाज राम्रडरी चिने को च नेपाल भुजेको च अब तनाएलिने तु, नेपाली वार्चा र नेपाली संस्क्रमществ को समरक्षन मा palavras लगाऊनू पर चे। नेपाली वासार संस्क्रिते सम्रचने वियान मा लागनू पर छा, नेपाली वासार संस्क्रिते वित्र आमरो मौलिक वैचान छा, तो शक्यो बने आमरो अस्तित्तो शकिन छा वसंते मावारत मा काणले भनिकाचन युद्ध मा जीत अर्जुन को हुनेच तरमयले परिष्थितिका कारण युद्ध दुर्वयधन को पक्षे बाट लड़नू परनेच मलाई परिष्थितिले यो मोड मा लियाएको सम्धियर मापी गरी देबावू अनि कनका सुन्दरी मंदीर पुग्न नसके कारण मंडू को चोकोट देबी मंदीर मा गएरा दर्शन गरी माला लगाऊन। अनि आपनो दायत्तो को बोध पनिगर्चा। तेश बची आमाले खनल संग केई थप सोईग माग्षिन। तेश बर्ध्या को जग्तरी रूपनगर को जग्तर क्रिशिफ हम्को कानोनी आवस्ता वहादिगारा अईलक अवस्ता का बारे मं अबसंते लाई ब्यवारी क्यान एकपटब दिलाय दीनुम अला बनिग्रचा बर्चा ब्यवस्ता गरी दिनुझे। कना diet लंगर ली कमपनी रटा को कागज हयर्चन 15 और्षवागड रटा गरीको कागज पत्र हो अगरुच पत्र होँचन कमपनी रजिस्टार को कारी ले कार ले कौरकार ले महलपत कारी ले काउपल के घ्री नविकारन गरिको हो दाईन जग्गा हेर न जाने बहानामा नेपाल को भूगल का बारीमा के थब जानकारी खनालं करले बसंतेला प्रदान गर्छन। उन्हेरू पूर्बर पस्टिम दुबई तीर खुमेरा काटमंडो आय पची आमाली बसंतेला श्योचिन। तेरा बाबा लेकिये के गरेरा जोडेको तो संपती सरकारले पचे आपनो क्याई नियम बनायरा अधिकरन करचा गरुष। तोन लोब नगर हमिलार पुग ने आमरो आपनो संपती चा। तनलाई पूर्बा पस्यम नेपाल को जानकारी ओस बनेरा काटमंडो बाईर का भुबाग देखायको मात्र हुँ। प्रतिकात्म गुरुप मा तराय का ठाउं तेस्ते होंचन, पाड का प्राय सवे ठाउं औरुपांस्तर जस्ते होंचन, निमाली भाग चाय मपनी घुमेको छैन, जो तिसी हरिनारेन बाबालाई आएको चिठी सिंजा माटा आएको छानी, तो निमाली छेत्र हु। इमाल पाड तराय को मिश्रन बाट नेपाल ले पूर्ण तपाय को छा, इमाल देखी तराय सम्मा नेपाली संस्क्रितीर नेपाली भास आगो महत्त पुण भुमिका छा, नेपाली भास आर नेपाली संस्क्रितीको जग मां सिंग नेपाल फक्रियेको छा, र विष्व मां नेपाल परीचीच्छ। नेपालको इतियांसर संस्क्रितिको गईयरो अध्यन गरेकाई छश। एशको आफने गोउरब्पोन विरासत्च। आमी सवै नेपाली बल्यों नेपाली पहिचान सही जमास्नु परच। आजगा दिनमा नेपाल माती चारे इतिर बाट आक्रमन भैको छा, सरव एर्द आक्रमन देखें दैना, तर बासा माती आक्रमन छा, संस्कृति माती आक्रमन छा, राजनेती माती आक्रमन छा, राज्यका सवै छेत्रमा आक्रमन छा, कतै बिदेशियर बाट आक्रमन छा, कतै न देश को न्याय पाली कार वैस्त अपिक्या का विक्ती हरुने बिक्रित बंदई गई काチャन। आज और छ्यत्रमा विक्रिती च राज्य को मातिलो निकाये देखी, तललो निकाये सम्मा पोरी आहलमा डुबे काचन। बाबु, तॉ शक्षम चस, तॉ शुद्द चस र तॉ युवा चस। तॉ जस्ता धेरे युवा मिले रए यो देश को सुत्ती करण गहरणु पर चस। तोईले जसरी हामरो उजार भैको घरला बचाईश, आमा को शुरक्षा करेश, मो बंदा ठोली तेरी आमा हुन, तेरी आमा नेपाली माटो हुन, मेरी आमा पनी माटो नहीं भैकी छन, अनि सबै का आमा हरू, अनि हामी सबै माटो नहीं हुन चों, माटो भन्नु देशो, माट मातो माती सिंग आ रियेको गाना भावा से शंश्क्रेति हुननेपाली मातो. नेपाली संस्क्रेती र whatsi Unreal heißt अनिक आपाली माती र ... नेपाली संस्क्रेति र नेपाली भाशा को ठूल छारी मा नेपाल वी टररम화, रोलत मोजस्चर्ण गजय संग मेले केई मागीन बाबु तर आज मलाई बचंते बचंते जुरुक का उटछ विस्ता आरे दुबै हाथ का मुठी कस्च अनि दुबै हाथ माती उठाओ दे लग्छ आखा बंदगर्चर चिच्च्याओं छ ओ आमा अब आमी युवार उठने चाओं नेपाल आमा जिन्द धन्यवाद या अरुली एतिनजेल परदा वित्र उपनेश स्रवन गर्दिन वो या अरुलाई यो उपनेश कस्तो लाग्छ उचित लागेमा साथी भायर को बीचमा सेर गर्दिनो वला फेरी पनी हजरणु सपईमा रिदय देखिनी नमन कर्काओव स्रेखिनी नमन